आज हम लोग शुरू कर रहे हैं अपना काफी ज़्यादा इंट्रस्टिंग टॉपिक है टीडीएस टेक्स डिडाप्टेड एड्ट सोर्स और अगर टाइप मिलेगा तो हम TCS भी करेंगे अधर्वाइस हम TCS अपनी निक्स्ट लेक्चर में भी कर लेंगे ठीक है क्योंकि मैं प्रिवियस एग्जामिनेशन में आए हैं या आर्टीप हैं एम्टीपी के कुशिन्स जिससे कि आपको TDS के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज हो सके बिकस जनरली स्टूडेंट को ना काफी डर लगता है पता नहीं क्यों इस चाप्टर से काफी डर लगता है बट आई टेल यू हाँ मैं यह मानता हूं कि इसमें बहुत सारे सेक्शन्स होते हैं और सारे सेक्शन्स के नंबर याद रखना भी थोड़ा पॉसिबल नहीं होता बट फिर भी हम लोग देखते हैं अगर हम एनलाइस करें पास्ट इयर इग्जामिनेशन्स पेपर बगरा को तो हम देखते हैं कि कुछ सेक्शन्स ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिस पर फ्रिक्वेंटली कुशन्स आते ही रहता है तो वो तो हमरे प कि इस क्लास करने के बाद आपका TDS में जितने भी डाउट होंगे जितने भी कोई प्रॉब्लम्स होंगी वो सारी सारी बिल्कुल ठीक हो जाएंगी और आप कॉन्विडेंटली इस चाप्टर को अच्छे से रिवाईज भी कर पाएंगे आगे और अपने एक्जाम में भी अपना कुश्चन को अच्छे से डील भी कर पाएंगे ठीक है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले चाप्टर 11 थोड़ा सा डेटेल करहूंगा मैं इस चाप्टर में ठीक है क्योंकि मुझे काफी सुटेंस के रिक्विस्ट भी आई थी TDS के लिए क्योंकि TDS एक थोड़ा जब हम डिड़ाक्ट करते हैं उसके बाद डिड़ाक्टर कौन होता है डिड़ाक्टी कौन होता है डिड़ाक्टर की क्या क्या responsibility रहती है तो इसके बारे में थोड़ा ज़ाग लेते हैं तबसे पहले तो अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर दो लोग लिए हैं यह इंकम आ रही है और यह कैसे वेक्ति है जो इसको इंकम पे कर रहा है तो इस परसन इस पेयर यह इंकम पे करता है तो बहुत अलग लगतर है कि इंकम के ओपर TDS लगता है तो लेट्ट से मैं स्टाट कर रहा हूँ से जालरी से इनके कुछ नाम रख देते तो यह जो इंप्लॉई है इनका हम नाम रख देते हैं मिस्टर bears अब ले इंका नाम रख देते हैं मिस्टर क्ग तो मिस्टर गुपता इनको salary पे करते हैं हर पर, salary पे करते हैं, और we know that there is a section, section 192, हम इसके बारे में discuss करेंगे, बड़ आपको पता हुआ एक section है 192, जो कहता है कि जब कभी भी employer, तो ये employer है, जब कभी भी employer salary पे करेगा, तो उसकी जिम्मेदारी होती है, कि उसका TDS deduct करें, ठीक है तो यहाँ पर Mr. गुपता जब इनको salary पे करेंगे, तो इनका TDS deduct करेंगे, कितना deduct करेंगे, कैसे deduct करेंगे, मैं अभी बाते करूँगा, जब section 192 बताँगा, बट सबसे पहले कुछ basic terms के बारे में हम लोग समझ रहे हैं, तो ये कौन है, अच्छा income किसकी हो रही है, पहले ये हैं assessing, correct, कौन सी income हो रही है भी, for example, इसमे salary की income हो रहे है, तो क्या करेंगे, Mr. गुपता जब इनको पैसे pay करेंगे, salary के, तो इनका TDS deduct करेंगे, तो हम इसको TDS की language में कहते हैं, TDS deductor, इनको बुला जाएगा, Mr. गुपता को, ये है source, source का मतलब क्या होता है, जहां से हमें पैसे मिलते हैं, जहां से हमें पैसे मिलते हैं, that is called source, तो Mr. गुपता हो गए TDS deductor, ठीक है, और अमित हो गए TDS deduct, जिसका TDS deduct हुआ, जिसको हमने पैसे pay किये, और थोड़ा सा TDS deduct करने के बाद पे किये, that person is called TDS deduct, ठीक है, ये दो words clear होग deductor और deductee कौन होता है, दूसरी बात होती है, source मतलब जो हमें पैसे pay करता है, वो source है, जहां से मुझे पैसे मिल रहे हैं, जिसे for example, आप मेरी Google Drive, Pen Drive, वगेरे class लेते हैं, तो मेरे लिए source of income क्या है, आप है, students मेरे लिए source of income हो जाते हैं, right, for example, अगर कोई बेखती है, उसको rent म वो हो जाएगा TDS deductor, right, तो Mr. Gupta की responsibility होती है, कि जब कभी भी इनको पैसे pay करें, इनका TDS deduct करें, और फिर सिरफ deduct नहीं करना, हमें deposit भी कराना है, government, तो इनकी second responsibility आती है, जो TDS इन्होंने deduct किया है, क्योंकि ये सारी बाते हैं मुझे आगे sections में discuss करनी है, तो इसलिए मैं वो terms पहले से clear कर देता हूँ, ठीक है, तो इनकी जिम्मेदारी होती है, जो TDS इन्होंने deduct किया है, उसको जाकर central government को, मतलब income tax department को deposit भी करा दिया जाए, फिर इनकी deposit करने की सिम्मेदारी होती है, फिर इन्होंने अपने बहुत सारे employees का, देखे ये तो example हुगा कि Mr. Gupta ने Amit का TDS deduct किया, हो सकते है ना Mr. Gupta के और भी बहुत सारे employees होंगे, उन्होंने सब लोगों का TDS deduct किया होगा, तो इसका मतलब वो बाद में जब TDS deposit करा देंगे, फिर बाद में एक अपनी return फाइल करते हैं, तो normal return होती है, जिसको हम कहते है return of income, हर विक्ति जिसकी income आ रही है, उसको अ या source ने, जितना भी TDS deduct किया है, फिर उसकी third responsibility होती है, third मेंने क्यों बोला, first responsibility क्या होई, TDS deduct करना, second responsibility क्या होई, TDS deposit कराना, third responsibility होती है अपनी TDS के return फाइल करना, जितने लोगों का भी इन्होंने TDS deduct किया होगा, quarter wise, कुछ returns होती है, जो quarter wise जाती है, हर quarter के बाद return जाती है, उ इन सब की बाते हैं हम लोग करेंगे, तो TDS return फाइल करना, generally quarterly release, quarterly return जाती है, ठीक है TDS return हमें deposit करने पड़ती है, fourth आता है फिर TDS certificate issue करना, because अमित बोलिंगे सर मुझे तो salary for example 50,000 रुपीज मिलनी थी, आपने इसमें से for example 4000 का TDS deduct कर लिया, और आपने मुझे स्रे 46,000 क्यों नहीं दिये, तो हम बोलेंगे, बोस हमने आपका TDS deduct कर लिया था, वो बोलेंगे, मुझे evidence आई है ना, ठीक है I need evidence, तो अमित को एक evidence आई है, तो अमित बोलेगा, सर आपने मेरा TDS deduct कर लिया, मुझे मेरे पास evidence तो होना चाहिए ना, कि आपने मेरा tax deduct किया है, तो इसक reform 16A होता है, और कुछ special TDS certificates अभी होता है, 16B, 16C, 16D, इन सबकी बाते में आज के division lecture में आपके साथ discuss कर लिया, ठीक है, तो यह basic बाते कुछ समझ में आ गही है, तो सबसे पहले यह source होता है, source में व्यक्ति मतलब वो जो हमें पैसे pay कर रहा है, तो यहाँ पर मैंने example लिया, य यह landlord है, इनकी income आती है, rental income, तो यह कौन हो जाते है, उस case में tenant है, तो Mr. Gupta tenant है, यह rent pay कर रहा है, for example मैं ऐसा ले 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 था, कि Mr. Amit की, ठीक है, मैं सारे sections से भी mix कर रहा हूँ, for example Mr. Amit की commission की income आती है, तो हम लोग जानते है कि commission की income के ओपर भी कुछ sections होते है, 194, insurance commission है, lottery commission है, other commission है, कुछ हमारे पास sections है, ऐसे, तो अगर Amit की commission की income आती है, किसकी income हो रही है, Amit की कौन सी commission की income, असे सी कौन है Amit, तो जो इनको commission pay करता है, उनकी जिम्मेदारी होती है, TDS deduct करने की, यानि कि यह basic concepts लो सबके लिए save रहेंगे, जो deductor है, right, यानि कि चार responsibility आगी, कौन कौन सी, TDS deduct करना, सबसे पहले TDS deduct करना, ठीक है, second है TDS deposit करना, third है TDS की return file करना, और fourth होता है TDS certificate, यह चार responsibility होती है, deductor की, और एक important बात है, deductor जब कभी भी TDS deduct करेगा, उसके पास एक TAN number होना चाहिए, TDS deduction account number, इसको हम बोलते है, TDS deduction account number, उनके पास एक TAN number होना ज़रू, एक तो तह है PAN, permanent account number, हो तो सब के पास होता है, ठीक है, हो तो हमारा normally जब हम income tax returns वगएरा अपनी file करते हैं, कुछ भी transactions करते हैं, हम लोग return of income के chapter में देखे हैं, कि PAN कहां कहां पर काम आता है, बट यह है यह PAN नहीं है, यह है TAN number, TAN number होता है, जो TDS deduct करता है, यानि कि deductor के पास अपना TAN number अलग से उसको लेना पड़ता है, ठीक है, हाँ कुछ sections आते हैं, जहां पर हम लोग देखेंगे, वहाँ पर TAN number की भी requirement नहीं होती है, कुछ दो दीन sections हैं हमारे पास, जहां पर TAN number की भी requirement नहीं होती है, deductor को, पर generally TAN की requirement होती है, तो I believe यह कुछ basic बात है, आपको clear हो गी होगी, ठीक है, बताएगा TAN क्या होता है, सिंपल है, जो deductor होगा, जब कभी भी किसी का TDS deduct करेगा, तो उसको TAN number की requirement होती है, ठीक है, ओके, अब कुछ और बाते भी discuss कर लेता हूँ, माल इत करेगा, the answer is yes, the answer could be no, अमित क्या यह कह सकता है, सर मेरा तो text deduct हो गया, तो मुझे अपना text deduct deposit नहीं कराना, जितना भी फिर पूरे year का बनेगा, तो ऐसा नहीं है, हम अमित को भी अपनी return file करनी पड़ेगी, अमित को भी हो सकता है, कि Mr. गुपता से इसकी कुछ income आती हो, हो सक करते हो कि अमित अपनी return file करते हो, तो मैं इनकी return मना लेता हो, let's say अमित की return, ठीक है, यह क्या चीज़ है, यह अमित की ROI है, अमित की return of income, तो for example अपनी return में अमित यह बोलता है, कि सर मेरी salary income भी आती है, जो भी amount कि आती है, यह बोलते है कि मुझे अपनी house property की income भी आती है, और let's say इनकी कुछ income from other sources की भी income आती है, और इनकी यहाँ पर कुछ income आते है, और इसके ओपर let's say tax बना with sales वगेर हमने सब को जोड़ कर, ठीक है, माल लेते हैं, उसके ओपर tax बना 70,000 rupees का, ठीक है, this is called tax liability, इसको बोला जाता है, tax liability, this is called tax liability, right, तो tax liability क्या होती है, अपनी पूर 50,000 rupees deposit नहीं कराने, ठीक है, the answer is, यह देखा जाएगा कि उनका TDS कितना deduct हुआ है, उतना minus करने के बाद, उतना minus करने के बाद, जो बाकी का remaining amount है, तो वो अमित को deposit कराना पड़ेगा, तो let's say कि इनका जो TDS deduct हुआ था, for example, मैं यह मान लेता हूँ कि इनका जो TDS deduct हुआ था, पूरे साल में, वो 50,000 rupees हुआ था, चीक है, तो इसमें से यह minus करते हैं, TDS, कि सर मेरे 50,000 rupees already मेरे TDS के deposit हो चुप हो चुप है, और इनके पास evidence भी होगा, या funds evidence होगा, TDS certificate होगा, किसन सर मेरा देखे, TDS deduct हो चुप है, तो 50,000 rupees तो already government के पास जा चुप है, तो मैं बाकी का remaining amount deposit करा देता हूँ, तो हम लोग क्या minus करते हैं, TDS minus करते हैं, फिर हम आगे पढ़ेंगे TCS भी, अगर हमारा कुछ collect हो जाता है, वो भी minus करते हैं, फिर हम पढ़ेंगे advanced text, अगर हमारा क कुछ advanced text चला गया, हम वो भी minus करते हैं, और बाकी का remaining amount जो हमारा remaining रह जाता है, वो हम deposit करा देते हैं, तो जितना में text liability आती है, उसमें से हम तीन चीज़ें minus करते हैं, जितना हमारा TDS deduct हो गया, जितना हमारा TCS collect हो गया, वो हम TCS में बाते करेंगे, और third होता है, अगर हमने advanced text भी deposit करा दिये हैं, ठीक है, और हम जब अपनी return file करते हैं, और उस महाँ पर अपना text जमा करा देते हैं, और वो due date से पहले जमा करा दिये, उसको हम self assessment text बोलते हैं, वो में थोड़ी दिर में आपके साथ discuss करते हैं, तो इतनी बात समझ में आगी, कि जितनी भी हमारी text liability आत text payable, इसको हम गोलते हैं, text payable है हमारा, हाँ, कभी-कभी ऐसा हो जाता है, कि for example हमारा TDS, TCS, Advanced Tax जादा चला गया, तो ये for example हमारा 80,000 रुपीज already government के पास चले गए थे, तो उस case में हमें refund मिल जाता है, correct, तो उसको क्या बोलेंगे text payable या text refundable, that is called text refundable, simple बात होगी, ठीक है, और ये बाते न, ये जो मैंने बाते बताई न, इसके लिए एक section भी है, section इतना important नहीं है, number याद करना, in fact, बस इतना बता होना चाहिए, जितना हमारा text liability आती है, उसमें से हमारा, जितना भी during the year, TDS, TCS, या advanced text चला जा चुका है, वो minus हो जाता है, इसको एक section है, section 190, ठीक है कि अगर आप देखेंगे न, अपनी book में, I believe सबके पास book होगी, या आपने अराम से download कर ली होगी, website से available है, PDF format में, download कर लीजेगा, देखो section 190 क्या कहता है, section 190 ये कहता है, कि जितना भी हमारा TDS, TCS, या advanced text deduct हो गया, या हमने deposit करा, advanced text हम लोग खुद deposit कराते है, advanced text के chapter में हम ल TDS, TCS, advanced text और ये आजाता है, आपका text paper, ठीक है, आपका text paper आजाता है, clear है, simple हो गया, section 190 clear, अब देखें, अब हम लोग पढ़ने बारे हम कुछ TDS के sections पढ़ेंगे, जो हमारे syllabus में है, हम लोग section पढ़ेंगे, section 192 हो गया, 193 हो गया, interest on securities, ठीक है, 194 dividend हो गया, 194 interest other than securities, इस तरह की से हम कुछ sections पढ़ेंगे, जो बहुत असान है, ठीक है, I believe, I am assuring you, कि ये बहुत जदा असान है, और आपको इस lecture के बाद ये साथ sections अच्छे से आएंगे, तो हमें, अच्छा, तो हमें कुछ sections है, जहाँ पर हमारा TDS deduct होता है, हम ये कहते हैं कि ऐसी payment के उपर TDS के provisions है, मैं दुआर रिपीट करना हूँ, for example, salary हमें मिली, तो section 192 के provisions है, अगर for example, हमें interest मिला, तो हमारे पास sections है, 193 भी है, 194 A भी है, उसके provisions है, for example, हमें कुछ commission मिली, 194 H एक section आएगा, वो बताएगा, हमें कुछ professional services के पैसे मिले, 194 J कुछ section है, ऐसे कुछ sections आएगे, तो यानि कि हमें जो payments मिलती है, उसके उपर TDS के provisions है, अगर मैं आपसे ये पूछूँ, कि सर हमें बहुत सारी payments मिल सकती है, हमें बहुत सारी payments मिल सकती है, ठीक है, during the year, क्या ह पर payment के उपर कोई न कोई TDS का section है, answer is no, कुछ specific payments है, कुछ 10-12 payments है, जिसके उपर TDS के provisions लगते हैं, और जो बाकी की चीज़े बच गई है, बाकी चीज़े हमारे income तो है, बट उसके उपर कोई TDS के provisions नहीं बने हुए, तो अगर TDS के provisions नहीं बने हुए, तो इसका मतलब उसक Mr. Gupta ने इनको कुछ payment किया है, ठीक है, किसी भी तरह की payment करी है, बट उसके उपर TDS के provisions नहीं थे, उसके उपर किसी भी section में TDS cut नहीं नहीं है, ठीक है, TDS deduct नहीं होना है, तो Mr. Gupta फिर इनको पूरी की पूरी payment करेंगे, let's say Mr. Gupta इनको 1 lakh rupees की payment कर रहे है, 1 lakh rupees Mr. Amit की income है, तो ये तो Mr. Gupta तो कोई TDS deduct नहीं करेंगा और पूरी 1 lakh rupees की payment कर देंगे, अब Amit को, क्या इसके उपर text नहीं देना, देना होगा बॉस, तो कौन देगा इसके उपर text, Amit क्या बोलेगा कि Sir, Mr. Gupta ने इसके उपर TDS को नहीं deduct किया, अरे इसके उपर TDS के provisions नहीं थे, इसलिए deduct नहीं किया, तो Amit फिर इसका जो जितना भी text होगा, वो खुद deposit कराएंगे, तो Amit इसका text फिर खुद deposit कराएंगे, यानि कि जो assessi होता है, वो अपने text का direct payment करेगा, अगर उसको कोई ऐसी payment मिलती है, जिसके उपर TDS के provisions ही नहीं है, तो बहुत assessi उसका खुद payment करे, simple बात ठीक है, या फिर मैं तो in fact एक step और अगे जा रहा हूँ, मैं आपसे ये कहता हूँ, कि for example Mr. गुपता ने इनको salary pay की है, अब हम लोग जानते हैं, इसके उपर तो TDS आना चाहिए, 192 में इसके उपर TDS आना चाहिए, let's say, मैं बहुत extreme case ले लेता हूँ, कि Mr. गुपता ने इ TDS deduct करना चाहिए था, आपने salary की payment की है, तो इसके उपर जो TDS के provisions हैं, आपने क्यों नहीं करा, तो ठीक है Mr. गुपता के उपर penalties वगरा लग जाएंगी उस चीज़ की, but इनको जो पैसे मिले, वो पूरे पैसे मिलें, without deducting TDS, देखो अब जो इनको पैसे मिल रहे हैं, उसके उपर TDS के भी provisions थे, बट फिर भी इनोंने, इनका TDS deduct नहीं हुआ, तो क्या आप Amit ये कह सकते हैं, सर मैं तो इसके उपर टेक्स नहीं देने वाला, क्यों, क्योंकि सर गुपताची की जिम्मेदारी थी, कि वो TDS deduct क्यों नहीं करा, सर आप उनको जाके पकड़िये, मैं नही इसके उपर टेक्स दूँगा, मुझे तो पूरा पैसा मिल गया, मैं तो और आम से घूमने चला चापका इस पैसे, तो ऐसा ये असेसी नहीं बोल सकता, तो इस तरह के सिनारियो में, Amit को अपना टेक्स खुद डेपॉसित करना पड़ता है, ठीक है, और आपने देखो बा होते हैं, फर्स्ट बोलता है, कि अगर असेसी को कोई ऐसी इंकम मिली है, जिसके उपर TDS के प्रोविजन्स ही नहीं होते, जिसके उपर TDS के प्रोविजन्स नहीं होते, तो उसका टेक्स असेसी खुद पे करेगा, और दूसरी बात, ऐसी इंकम मिली है, जिसके उपर TDS के तो हैं, but deduct नहीं हो पाया TDS, तो भी हम Assessi से, Assessi ये नहीं बोल सकता कि, ऐसे नहीं बोल सकता कि, मैं अपनी responsibility मेरी नहीं है सर, उसको जाके फकड़िये, नहीं हम Assessi से खुद ये पैसे हम ले लेगे, तो ये बात ये section 191 बोलता है, तो ये बोलता direct payment of Assessi, Assessi is liable to pay the taxes directly to the income tax department in the following two cases, कौन कौन से cases, if there is no TDS provisions on any income, किसी भी income के उपर अगर कोई TDS के provisions नहीं है, तो फिर Assessi खुद इसका tax pay करें, और दूसरी बात आप लोग जानते हैं, क्या होती है, दूसरी बात क्या लिख़्े होगी है आपर, ठीके इसको बिना पड़े बताए, क्या लिख़्ा होग सर, ऐसी payment, जिसके उपर TDS के provisions आने तो चाहिए थे, बट TDS deduct नहीं हो पाया, किसी भी reason से, उसका भी Assessi को खुद payment करनी पड़ेगी, तो यहाँ पर ये बात लिख़्े होई है, if there were TDS implications, उसके उपर TDS implications थी, but deduct, deductor fails to deduct, deductor ने ये पैसा deduct नहीं किया, तो भी Assessi को ये tax पूरी नहीं करी, तो क्या उसके उपर भी कुछ provisions है, हाँ जी, उसके उपर भी provisions है, उसको बना दिया जाता है, Assessi in default, तो हमारे case में जो Mr. गुपता जी है न, इनको हम बना देंगे, Assessi in default, इनको एक सुन्दर सा नाम दे देंगे, क्योंकि इन्हों ने भी अपनी जिम्मे पूरी नहीं करते हैं, तो इनको बना दिया जाता है, Assessi in default, इनके उपर कुछ interest होगेरा, ठीक है, वह हम लोग देखेंगे, यह बता समझ में आगी है, तो हमने एक section किया 190, और दूसरा section किया 191, 190 क्या होता है, कि सर जितनी भी हमारी tax liability होती है, उसमें से TDS, TCS, Advanced Tax, वगेर ठीक है, Assessi को भी direct payment करनी पड़ेगी, अब यहां से अब हमारे TDS के section शुरू होते हैं, तो सबसे पहले हम लोग बाते करेंगे, TDS on salary, क्या बाते करता है, section 192 बाते, एक एक करके मैं बाते करूँगा, तो जैसे कि अभी हम 192 पढ़ेंगे TDS on salary, फिर हम 193 पढ़ेंगे, TDS on interest on securities, इस तरह से मैं एक एक करके सारे section आपके साथ discuss करूँगा, और जहां पर कुछ मुझे जादर important sections लगेंगे, उसकी बाते थोड़े साथ जादर detail में कर लेंगे, और उसके कुछ questions भी कर कर लेंगे, आपके पास question back होगा, वो भी website पर available है, download section में, आप जाकर वहां पर भी download कर लीजेगा, ठीक है, जब मैं discuss करूँ, आपके पास already downloaded, अगर होगा तो ठीक है, बदन download कर लेना, मैं चाहूँगा कि आप download कर लीजेगा, क्योंकि मैंने उसमें सोड़े सा rectification भी की है, अगर आपके पास पहले से downloaded है, तो एक पर आप re-download कर लीजेए उसको, ठीक है, ओक TDS on salary, TDS on salary ये बोलता है कि अब यहाँ पर source कौन होगा, source हमें कौन होगा, employer, हमें employer पैसे पे गर रहा है, तो इस case में हमारा employer पैसे पे गर रहा है, अब ये employer कौन हो सकता है, कुछ important बात हैं जो हमें section 192 में बता होने चाहिए, ये employer हमारा TDS deduct करेगा, जब कभी भी हो हमें salary पे करेगा, अब ये employer एक company भी हो सकता है, ये employer एक partnership firm भी हो सकती है, ये employer एक AOP, BY भी हो सकता है, ये employer एक individual या हुए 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 में नहीं देगे, section 192 में बोला हुआ है, all types of employer, आप किसी भी तरह की employer हों, आपको TDS deduct करना पड़ेगा, right, कब करना पड़ेगा, जब कभी भी आप इनको payment करेंगे, at the time of payment, जब कभी भी आप salary का payment करेंगे, तब आपको TDS deduct करना पड़ेगा, ठीक है, ये बाते मैं क्यों कर रह करना पड़ेगा, इस section के लिए हमारे पास जरूरी नहीं है, इस section simple बोला, कि जब कभी भी आप salary का payment करेंगे, जब कभी भी आप salary का payment करें, तो TDS deduct करना पड़ेगा, ठीक है, किस rate से करना है, अब देखो जब हम आगी की sections पड़ेगे ना, 193, 194, 194, A वगएरा, ठीक है, 194, B, यह सारे section से bum पड़ेंगे, तो वहाँ पर कुछ ना कुछ rates मिलेंगे हमें, TDS के, generally rate कभी 10% मिलेगा, कि 10% से TDS deduct होना चाहिए, कुछ में जिसे 194C पड़ेंगे, तो वहाँ पर 1% भी है, 2% भी है, याद आ रहा है, खोड़ा खोड़ा आपने पहले से बढ़ा हुआ होगा, ठीके, वहाँ पर 1% और 2% भी है, कुछ rates, casual income के ओपर 30% के tax rates है, यानि कि हर section ना हमें कुछ ना कुछ rates ज़रूर बता देता है, कि हमारा TDS किस rate से deduct होना है, बट यह रा 192 ना बड़ा special type of TDS का section है, यह हमें कोई rate नहीं बताता है, यह बोलता है कि बहुत जितनी उसकी salary है, उसके हिसाब से आप उसका tax deduct कर पीचेगा हर महीने, हर महीने जब कभी भी आप payment करेंगे, आप देखो, मुझे बताओ, ठीके, लॉचिकली सोचो, याद करन है आपको, अब प्लीज मुझे बताइए, क्या हम पूरे साल में एक ही बार salary का payment करते हैं, या हर महीने करते हैं, जब भी हमें हर महीने मिलती है, every month, तो यानि कि आपको every month, employer की, employer कौन है, source, employer है source हमारा, इस source की जिम्मेदारी रहेगी, कि हर मन्थ जब भी हमें वो पैसे पे average rate of tax से, average rate of tax से, TDS deduct कर लेचेगा, ठीक है, average rate of tax, अब average rate of tax कैसे निकालेंगे, बहुत असान है, आपको निकाल के बता दूँगा, दूसरी important बात जो आपको धेहर में रखनी है, जब हम आगे के sections पढ़ेंगे, 192 के बाद जो हम sections पढ़ेंगे, वहाँ पर हमें TDS के कुछ rates मिलेंगे, ठीक है, जैसे मैंने भी discuss किया, कहीं पर 10%, कहीं पर 5%, कहीं पर 1 और 2%, इस तरह के rates मिलेंगे, जब कभी भी हम TDS deduct करते हैं, किसी भी resident का, ठीक है, किसी भी resident का, ठीक है, resident मतलब कौन, जिसका हम TDS deduct कर रहे हैं, जो deductee है, जिसकी income हो रही है, non-residents का हमारे syllabus में नहीं हैं, तो without CES, फिर हम जब TDS deduct करते हैं, हम CES को ignore कर देते हैं, ठीक है, TDS deduct करते हैं, यानि कि जो deductor है, वो without CES deduct कर लेता है, जैसे कि अगर 10% हमें TDS deduct करना है, तो अगर हम 1,00,000 रुपीज की payment कर रहे हैं, तो सिंपल 10% यानि कि 10,000 रुपे TDS के deduct हो जाते हैं, without CES, CES हम include नह रखते हैं, और logic आप समझते होंगे, although non-residents अभी हमारे से levels में नहीं है, TDS के लिए, वट फिर भी, आप समझ गए होंगे, क्योंकि non-residents का अगर हम सिर्फ text, rate of tax ही deduct करेंगे, CES नहीं करेंगे, तो CES deposit करने के लिए तो इंडिया हाएगा नि, ठीक है, तो जब हम non-residents के provisions पढ़ेंगे अपने next level पर, तो वहाँ पर यह लिखा हुआ है, जब कभी भी आप TDS deduct करें, including CES करें, including CES, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्योंकि obviously वो non-residents, foreigner है, वो भार बैठा हुए, वो इंडिया में अपना CES deposit करने के लिए तो आया करेंगे, यहाँ पर हम तो CES इस से ले मैं यह नहीं करेंगे, मैं यह नहीं करेंगे, यह अपनी return फाइल करेंगा, तो अपनी text liability निकालेगा, तो including CES सब कुछ निकालेगा, मैं यह बोल रहा हूँ कि जब TDS deduct होता है, किसी भी resident का, resident कौन है, जिसका TDS deduct हो रहा है, जिसको पैसे मिल रहे है, अगर वो एक resident है, यहा जैसे मैं थोड़ी दिर पहले कहा था, salary special section है, यहाँ पर जब हम text deduct करेंगे, including CES लेते हैं, salary में हम लोग including CES लेते हैं, अब यह समझ दीचेगा, तो दो चीज़े मैंने section 192 में आपको clear कर दी है, सबसे पहले, deductor कौन होगा, sir employer, कैसा employer, कैसा भी employer हो, sir individual हो चलेगा, तो यहाँ पर कर सकता है, दूसरी बात किस समय करते हैं, at the time of payment of salary, जैसे वो payment कर रहा हो, जब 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 जब, जैसे हर महीने करता है, हर महीने TES deduct करेगा, तीसरी important चीज़ है, कितना deduct देगा, average rate of tax से, तो average rate of tax से पहले हमें यह देखना पड़ेगा, कि Amit का पूरे साल में कि इतना टेक्स बनता है, तो practically, क्या होता है, जो employer होता है, उस सबसे पहले अपने employees से साल के शुरू में ही पूछ लेता है, साल के शुरू में हमारे पास सबी employees, जैसे जो भी बड़ी organizations होती है, तो वहाँ पर एक mail आ जाती है, accounts department की तरफ से वहाँ पर एक mail आ जाती है, सबी employees क कि आप बता दीजिए, कि आप कौनसी text regime follow करना चाहते है, क्या आप अपनी old text regime follow करना चाहते है, या फिर अपनी new text regime, new को क्या बोलते है, default, क्या आप default text regime follow करना चाहते है, old, old को क्या बोलते है, optional, ठीक, अब हम new और old ज्यादा यूज़ नहीं करते है, हम use करते है, या तो default text regime या optional text regime और परतलब हम कमझते है default का मतलब new और optional का मतलब old text के लिए हाँ जी तो मैं क्या बोल रहा था कि साल के शुरू में ही ना जैसी कोई भी previous यह शुरू होता है तो first month कौन से होता है हमारा April तो April में हमारे पास एक email आ जाती है या फिर में default text regime को लेना चाहता हूं अब बहुत सारे employees हैं कुछ लोग तो जवाब ही नहीं देते सीधा mail आई delete कर दिया हो कहते है हम नहीं देगा जवाब ही हम नहीं करते कुछ भी तो अगर कोई नहीं करता है अब मुझे बताए कि यह क्या TDS deduct नहीं करेंगे फिर उसका करें फिर क्या माने जाएगा employer मान देगा कि boss अगर यह जवाब ही नहीं दे रहा है email का तो हम इसको default text regime से TDS deduct करना शुरू करते है क्योंकि default तो महीं नहीं है na default का मतलब कि क्या होता है अगर कुछ भी चूज नहीं करा तो by default आपको यह दे दिया जाएगा तो इसको याद करने मत बैठ चाना बस एक मिनिट के लिए logic लगा लोग अगना कि कोई भी अगर यह नहीं बता था employee कि boss में कौन सी text regime फॉलो गरूँगा तो by default हम कौन सी देंगे by default कौन सी देंगे default scheme देंगे ठीक है अब क्या हुगा अब मान लेते हैं कि अमित ने बोला कि सर मैं तो अपनी optional text regime क्या होती है सर 0 से लेकर 2.5 लाग तक निल लगता है हम अच्छे से जानते हैं 2.5 लाग से लेकर 5 लाग तक हमारा 5 परसेंट लगेगा और फिर 5 लाग से लेकर 10 लाग तक हमारा 20 परसेंट आएगा और 10 लाग अबर हमारा 30 परसेंट आजएगा यह हमारी optional text regime होती है ठीक है पुरानी text तो मान लगते हैं कि employee ने बोला कि मैं optional text regime लेना चाहता हूँ ठीक है तो employer क्या देखेगा तो employer यह देखेगा कि इनका पूरे साल में कितना text बनेगा ठीक है तो साल के शुरू में ही वो calculate कर लेता है calculate कर लेता है कि साल के शुरू में कि मैं इसको कितनी salary बगरा pay करता हूँ तो अगर मैंने इसको salary pay की है, for example, पूरे साल में जो इनकी salary जाती है, let's say total करका आजाती है 10,00,000 रुपीज, ठीक है, यहाँ पर मैंने पूरी salary compute कर लिए, कैसे compute करेंगे, basic salary, DA, सब कुछ मिलाकर, ठीक है, उसके बाद standard reduction वगरा, सब कुछ देने के बाद, उनकी total salary आजाती है 10 रुपीज की, तो इसका मतलब 10,00,000, यहाँ पर मैंने standard reduction वगरा सब कुछ देने के बाद, वो देखता है कि total salary जा रही है, वो कितनी taxable होगी, तो पता चलता है 10,00,000 रुपीज taxable होगी है, हम इसको साल की शुरू में ये भी पूछ लेते हैं कि क्या आप कही पर investment वगरा कर कि किस तरीके से tax deduct होता है, ठीक है, तो although हम regular classes में सारे वो cases करते हैं कि हमें during the year salary बढ़ गी तो क्या होगा, ठीक है, हम employee हमारा छोड़ गया, तो उस case में क्या होगा, but इतना detail में अभी हम इस lecture में नहीं जाएंगे, ठीक है, इसमें में normal बाते करूँगा, उपर से, क्योंकि examination अगर exam में क्योंकि इस तरीक questions कभी आए भी नहीं, अगर आते हैं तो फिर में वो भी discuss कर लेता है, बट आए नहीं है, तो अभी फिलाल हम इतना ही से हम अपना काम चल सकता है, भी हमारा, तो employer यह देखते हैं कि salary total कितनी income है, तो पता चला 10 लांग रूबीस की income है, अब 10 ल इनके साब से text निकालता हूँ, तो वो text आएगा शुरू के 2.5 लाग पर nail आएगा, next 2.5 लाग पर 12500 आता है, next 5 लाग पर 1 लाग आता है, तो अगर आप आप निकालेंगे, वो आप रामस निकाल सकते हैं, तो इनका जो text आएगा, वो आएगा, 1 लाग 12500 का, ठीक है, यह optional text रिचीन के साब, default लेता हूँ, default के साब से आप निकाल देता, 0 से 3, 3, 2, 6 वाला, plus employer क्या करेगा, इनका cess भी देखेगा, इनका cess भी आड़ करेगा, at rate of 4%, ठीक है, तो 1 लाग 12500, इसके उपर 4% निकाला, 4500, टोटल कर दिया, 1,17,000 आजए, ठीक है, इतना text इनका बनेगा, पूरे साल का, तो क्या करेगा, जब जब इनको salary बगए करेगा, TDS डेट करना शुरू करतेगा, कैसे करेगा, यह तो पूरे साल का TDS है, तो इसको divided by 12 कर लीचे, ठीक, इसको divided by 12 कर लीचे, ठीक, इसको divided by 12 कर कर लीचे, divided by 12, तो यह हो जाता है, 9750, तो हर मन्त जब कभी भी अमित को salary पे करेगे, हमारी case में यहाँ पर, जबी भी यह मिस्टर गुपता, इनको हहाँ पर salary पे करेंगे, तो 1,17,000 का मारा text आया था, divided by 12, 9750 का TDS डेट होता रहेगा, एप्रेल में इतना होगा, एप्रेल का कितना हो जाएगा, total मिला कर, 9750, इनको हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से हम लोग average rate लेते हैं, तो प्लीज बताइए, कोई आप से पूछे गए हैं यहाँ पर, कि TDS on salary का rate क्या होता है, तो कोई specific rate नहीं होता, जितनी depend करता है कि employee की salary कितनी है, उसके हिसाप सोट का tax deduct हो rent free accommodation मिल जाता है, या फिर motor car की facility मिल जाती है, तो क्या उसके उपर भी TDS जाएगा, the answer is yes, क्योंकि वो भी तो salary है, मुझे बताओ, यह आपने rent free accommodation, motor car facility वगएरा कहाँ पर पढ़ा था, तो इसके उपर भी boss 192 का TDS ही जाएगा, सर उसके उपर कितना TDS होगा, simple है, अब क्या क निकालेंगे, तो basic salary लीचे, DA लीचे, HR ये वगएरा, जो भी मिलता है, वो सब चीजे लीचे, साथ-साथ में, वो percusate भी लीचे, अकर वो rent free accommodation है, तो rent free accommodation भी include कीजे, motor car facility तो भी include कीजे, total इनकी gross salary निकालिए, फिर reduction देने के बाद, फिर इनकी salary income निकालिए, तो जो भी इन पर मैं थोड़ा सा or detail में जाना चाहूँगा, क्योंकि इसके उपर एक MCQ आ सकता है आपका, कि कभी-कभी न वो आपसे examiner पूछ लेगा, कि text on non-monitory percusate calculate कीजे, वो कितना होता है, तो चलिए इसको हम discuss कर लेते हैं, यहाँ पर मैं discuss कर लेते हैं, लेट से एक employee है, इनको for example, कुछ basic salary मिलती है, पूरे साल की मैं मान लेता हूँ, let's say 12 lakh rupees मिलता है, इनको कुछ other allowances वगेरा मिलते हैं, कि मैं आपको सर्फ वो समझाने के लिए, कि text on non-monitory percusate कैसे निकालते हैं, तो उसको लिए, मैं बाकि सारे allowances वगेरा नहीं ले रहा हूँ, और असका percusate की value आप निकालना जानते हैं, आपने salary chapter में अच्छे से ये बाते की थी, तो let's say मैंने उस percusate की value निकाल दी, 3 lakh rupees की, तो इनकी total हमारी salary होगी 15, 17 lakh, तो ये इनकी gross salary, gross salary वी जाती है 17 lakh, ये या रहे हैंने total, gross salary में से फिर कम से कम आप standard deduction तो दे ही देंगे, 50,000 rupees का, ठीक है, और अगर ये new tax regime follow कर रहे हैं, तो standard deduction ही मिलती है, और अगर optional follow कर रहे हैं, तो वो तीन deductions हमारे तीनों मिल सकती है, standard deduction भी, entertainment allowance की deduction भी, और tax on employment, whatever, भी मिल सकती है, ठीक है, as the case में भी, तो लेट से आप a standard deduction होता generally, तो हमारे पास 16 lakh, 50,000 rupees की income आगे है, सबसे पहले क्या कीजिए, इस income के उपर tax निकालती है, ठीक है, वो पूछ लिजए employee से, कि वो new लेना चाहता है, ये option लेना चाहता है, तो let's say वो कहते है, option लेना चाहता है, तो 16,50,000 के उपर आप optional tax regime से tax निकाल दीचेगा, मैं ये आपको क्यों समझा रहा हूँ, please ध्यान दीचेगा, मैं आपको इसकी विजए समझा रहा हूँ कि कभी-कभी ने examiner ये पूछ रहता है आपसे, कि इसके उपर कितना tax आएगा, इसके उपर कितना tax आएगा, तो आप क्या कीजिए, सबसे पहले जो भी वो follow कर रहा है, जो भी regime follow कर रहा हूँ, उसके according tax निकाल दीचे, तो let's say मैं assume कर लेता हूँ, ये optional scheme follow कर रहा है, तो आपको पता है, शुरू के 2.5 lakh पर तो, शुरू के 2.5 lakh पर आएगा, निल, next 2.5 lakh पर आएगा, 5%, next 5 lakh के उपर आएगा, 20 और फिर 10,00,000 से अबब कितना जाथ है, 6.5 lakh पर ये तो सब को टेक्स लिकाना तो अच्छे सा आता होगा न, ठीक है, अब ये मैं बोलना कि सब टेक्स लिकाना सिखा दीचे, ठीक है वो ता पको अच्छे सा आता होगा, निल, 12,500, 5 lakh पर 20% 1 lakh, ठीक है समझ में आ रहा है, अ इसको लाइक कर दीचे जल्दी से, 1,95,000, ओके, 3,00,7,500 का टेक्स आ गया, ठीक है, इसके उपर सैस्पी, तो यहाँ पर टेक्स आ गया, इनका, इसके उपर चलोए सैस्पी यहाँ पर याड कर देदां, तो इस सालरी में आपको पता है सैस्प के साथ जाता है, तो प्लस 4% से साथ दीचेगा, 12,300 अगर हम टोटल करेंगे तो आज जाता है हमारा, 3,19,800 देख लेजेगा, काल्कुलेशन में ठीक है या नहीं है, अगर ठीक नहीं है तो आप ठीक कर लेजेगा, पर मुझे लगता है ठीक किया है, ठीक है, मैं रीचेक नहीं कर रहा हूँ, तो यह हमा कर रहा है, तो कितना हर महीने डिड़क्ट करेंगा, सर, सिंपल है, डिवालेट बैट 12 करके इसका डिड़क्ट हो जाएगा, जो भी अपूट आएगा, हर महीने इतना डिड़क्ट होगा, जैसे मैं बोल रहा था कि कभी कभी इंप्लॉयर, एक्जामिनर आपका यह कुछ ल 800 का टेक्स है, वो हमारी 16,00,50,000 की सालरी के ऊपर है, तो 3,00,000 की सालरी के ऊपर कितना होगा, वो बता दीचेगा, तो बस इतना सा आपको करना होगा, वहाँ पर, एजी है ना मिलकुर, इतना टेक्स आ गया, तो बस इतना पूछ सकता है कभी कभी इंग्जामिनर आप से, इस 3,00,000 के ऊपर कितना टेक्स बनेगा, तो प्लीज मुझे बताइए क्या स्टेप्स हुआ है हमारे, सिंपल हुआ सर, पहले तो आपको सालरी मिल रही है, इंक्लूडिंग दाट पर क्य पूचे गाल नीचेगा, ठीक है, जितना भी अमांट आइगा, उसके ऊपर टेक्स निकाल दीजेगा, ऐस पर ऑप्शनल स्कीम या इस पर डिफॉल्ट स्कीम, जैसे भी एग्जामिनर आप से पूचे, उतना टेक्स निकाल दीजेगा, अब ये जो टेक्स है, वो इस 16,50 प सिक्स्टीन लाग 50,000 अगर हमारी तीन लाग की इंकम है तो कितना डेक्स बनेगा बिलकुल बच्चों की तरह युनिटरी मेथड ठीक है निगाल सकते हैं ना चलिए चाहिए क्लियर हो गया इससे ज्यादा सालरी में पूछे नहीं जाएगा इससे ज्यादा तो पूछे नहीं जाता है तो अच्छी बात है कुछ नहीं बोलता है इमेल डिलीट कर देता है हमारी तो अगर वो इंटिमेट नहीं करता है डिफॉल्ट टेक्स रिजीम लेंगे है ठीक है और मैंने आप साफ साफ लिखा हुआ है 192 डिड़क्ट करते समय क्या चीज़ का ध्यान रखना है आपको से भी इंक्लूड करके डिड़क्ट करते हैं यह था टेक्स और नॉन्वालिटरी परके जड़क्ट यह मैं आपको बता चुका हूं कि किस तरीके से हम लोग करते हैं डूवल इंप्लॉयमेंट डूवल इंप्लॉयमेंट अगर होता है कि for example अगर आप दो जगह पर काम कर रहे हो इंप्लॉयर नबर वान है वो कितना टीडियस रिड़क्ट करेगा आपका सर्फ पांच लाग के उपर वो टेक्स निकालेगा तो रिबेट वग्यरा के बाद तो टेक्स नेल आ जाएगा ठीक है और सेकिंड वाला इंप्लॉयर जब आपको पांच लाग की इंकम पे करेगा तो रिबेट पर पगेरा निकालने के बाद भी टेक्स नेल आ जाएगा इसका मतलब तो आपका टेक्स रिड़क्टी नहीं हो पाएगा तो अगर पर एक्जामपल कोई वेक्ट ये डुवल इंप्लॉयमेंट कर रहा है तो उसको क्या करना चाहिए उसको अपने किसी एक एंप्लॉयर को स बता थेगा की ये करता हुआ था है पर एंप्लॉयर को करता हूं पांचबले उसको क्य और सो ये बता ती uni प्यरिकבר को ये बता देगा और हम ये कहीं मेरे और पर अरब चाल रही है और वहां से मेरी इंपांच लाग काथा है तो यह first employer क्या करेगा जितना वो खुद salary pay कर रहे है प्लस जितनी वो दूसरी income उसको बता रहे है salary वगेर है कि वो भी include करने के बाद वो उसका text deduct कर सकता है फिर second employer नहीं करेगा पुरा पुरा text deduct कर सकता है फिर first employer की responsibility बन जाते है अगर आपने intimate कर दिया ठीक है practically लोग करते नहीं है वो अलंग भात है ठीक है वो गलत कर रहे है वाद है घलत हो गजा है फाली चीज तो हम बाद में सीखेंगे अब दा हम plain law पट रहे है ठीक है तो कुछ वह हम बाद में सीख जाएंगे अपने अभी मैं नहीं सिखाऊंगा ठीक है तो अभी आपको expert बनाने की खुश कर रहा हूँ सर कि हम अपनी salary से अलावा दूसरी अगर assessing for example house property की income भी आ रही है और employer को सारी income compute करने के बाद ही TDS deduct करेगा और क्या सारी है section 192 ही रहेगा हाँ जी क्योंकि कौन सिंपल सी बात है deduct कौन कर रहा है TDS आपके employer deduct कर रहा है तो section 192 ही रहेगा सर अगर हमारी दूसरे head से losses भी आ जाए तो कि हम वो losses भी बता सकते हैं for example अगर किसी की salary income आ रही है और example 5 lakh rupees की और उसका कहीं और दूसरे head से losses आ गए 5 lakh rupees की और example वो कहते हैं सर मेरी लॉसस भी आते हैं तो सर मेरी income तो 0 हो जाती है तो क्या TDS deduct नहीं होगा नहीं अगर आप losses बताएंगे तो employer मना कर देगा सर मैं losses तो consider नहीं करूँगा मैं सरफ income consider कर सकता हूँ मैं losses consider नहीं करूँगा बट इसकी exception है अगर आप उसको house property के loss बताएं और यहां पर एक छोटी सी amendment हो रहा ही है सबसे पहले तो पहले मैं पुरानी बाते बता देता हूँ फिर इसमें amendment add कर दोगा अगर आप उसको अपने house property के losses बताएं तो फिर वो losses consider कर सकता है सिर्फ house property के losses consider कर सकता है अब amendment यह है कि अगर आप optional text regime यानि कि पुरानी वाली text regime फॉलू कर रहे हैं तभी आप अपने house property के losses उसको बता सकते हैं क्योंकि आपको पता है आप new text regime में क्या हो गया है कि house property के losses दूसरे head से set off नहीं हो सकते हैं अगर आप default text regime फॉलू कर रहे हैं clear हो गया तो अगर आप default text regime फॉलू कर रहे हैं तो आप अपने house property के losses किसी दूसरे head से set off करी नहीं सकते हैं तो अगर आप अपने लॉटसल पता हैं यह बता सकते हैं कि आप बता तो सकते हैं बट सिर्फ ऑप्शनल्ट स्कीम में आप न्यू टेक्स रजीम में नहीं बता सकते हैं क्योंकि वो सेट ओफ ही नहीं होताएंगे यह बता है अग्जाम के लिए बहुत इंपोर्ट नहीं है इसलिए यह लिखा गया है यह लिखा यह है कि जब भी इंप्लॉयर आपका TDS डेट करता है, जिससे साल के शुरू में वह आपसे, वह चीज़े मंगा लेता है, आपसे, इंटिमेशन मंगा लेता है, कि आप कौनसी टेक्स रिजीम फॉलो गरना चाहते हैं, आपको एमेल जाती है, कि आप चाक्टर 6, A की भी कोई डिदक्शन वगर कर रहे हैं, और आपका जो रेंट है, वह बन लाक रुपीस से जाता है, तो आपके इंप्लॉयर जो आपका लैंडलॉड है, उसका पैन नंबर बगएरा भी फरनिश कीजे, अगर आप LTC की एक्जंशन लेंगे या नहीं लेंगे, वह आपको बताना पड़ता है, जिससे कि वह आपका साल के शुरू में अपके एक एक एस्टिमेटेड वेजस पर टेक्स डिर्ट कर सकें, ठीक है, और एंड में अगर आप ये सारी उसका एक इंटीम, फिर आपको ना, एंड में भी एक इमेल आती है, जब साल के शुरू में जो आपने बहुत अच्छे से बताया थ है था कि भहिया मैं तो इतनी इंटसं लोंगा, इतना रेंट बेएक आ Cao, फिर उसका एट इसे इन में एविदेज बागता है, थीक है, मुझ में बता दे ना, ठीक, ये पता हो नहीं चाहिए हां हमें बाते, तो चया होता है जो लोग एविदेज बाते हैं, उन्होंने साल क 50,000 की investment करूंगा तो हमने उनका TDS accordingly नहीं deduct किया होगा बट वो अगर साल के end में evidence अगर दे देते हैं तो अच्छी बात, अगर evidence नहीं देते हैं तो फिर हम उनका text दुबारा से री-calculate करते हैं और जितना भी difference of TDS होता है फिर हम वो लास्ट वाले months में ठीके February वगेरा में यह mail आ जाती है तो February और March के महिने अभी दो महिने बचे होते हैं तो बाकी का आपका जितना भी text ज्यादा बनेगा फिर जितना भी आपका text दुबारा से revise करते हैं हम लोग जितना भी TDS deduct हो चुका है और जितना रहे गया है फिर हम उतना amount फिर जादा आपका TDS deduct हो जाता है February और March के महिने में ठीक है अभी इतने ही रखते हैं जिए एक्जाम के लिए नहीं पूझ है जाते हैं ओके next section आता है section 193 यह बस एक second दीचेगा section 193 होता है interest on securities का in fact मैं ना दो interest आपके साथ एक साथ discuss कर लेता हूँ दो sections है मारे पास interest से related एक तो 193 होता है और दूसरा 194 A होता है देखिए अगर आपको जो interest मिल रहा है इंट्रस्ट या तो उसने कुछ securities खरीदी हुई है इसलिए इंट्रस्ट मिलता है securities से आप समझते हैं debentures हैं bonds हैं इसके उपर हमें interest मिल रहे है इस इस शीक्यूरीटीज में क्या आता है debentures आते हैं बांड्स आते हैं securities शेर्स की भी होता है बड़ से बात है हम यहां पर नहीं कर सकते क्यों क्योंकि shares जो मिलता है वह तो dividend होते है ना या फिर आपको दूसरी तरीके से इंट्रस्ट कैसे आ सकता है जहां से आपको फिर भी वहां से इंट्रस्ट आता है, तो सिंपल है, हमने अपने बैंक में पैसे डिपॉसिट कराए होंगे, तो हमें हमारा जो बैंक है, for example, मेरा बैंक, let's say, ICICI bank है, तो मेरे कुछ पैसे हमाँ पर पढ़े रहते हैं, तो वहां से मुझे इंट्रस्ट मिलता रहता है, तो क्या उस bank ने मुझे securities issue करी है, तो answer is no, फिर भी मेरे interest की income हुरी है, saving bank account का interest है, या फिर अगर मैंने कोई FDs कराई हुई है, तो वहां से FDs से जो interest आएगा, that is again my other than securities वाल है, TDS का, तो जो मुझे ऐसा interest पे करता है, for example, मेरे पास कोई securities है, let's say debentures, तो please मुझे बताइए, अगर मैंने किसी ना किसी company के तो debentures खरीदे होंगे, या bonds करीदे होंगे, मैंने, किसी ना किसी company के रखे, जो लोग bonds issue करते है, तो वो कौन होगा, कोई issuer होगा securities का, let's say किस company ने, let's say for example, मैंने infosys, care debentures करे दे होगा है, तो जो infosys है, वो मुझे interest pay करेगी, तो वो मेरा TDS deduct करेगी, under section, तो अमारे section का number है, यहाँ पर section 193, right, और जो मेरा, जैसे मैंने बताया कि मेरा जो ICIC bank है, वो मेरा, जो saving bank account में पैसे फड़े होते है, उसके उपर interest आता है, या फिर FD कराई हुए है, उसके उपर interest आता है, तो जो मेरा bank है, वो मेरा TDS deduct करेगा, under section 194A, तो यह दोनों ही section interest से related है, दोनों ही section interest से related है, securities के उपर interest 193, other than securities के उपर 194A, बीच में 194 section होता है, वो dividend है, तो dividend की बात है, अभी हम इसके बाद कर लेंगे, तो अभी हम बाते interest की कर है, ठीक है, TDS का rate क्या रहता है, दोनों section almost common है, TDS का rate रहता है, दोनों में ही 10%, 10% का TDS का rate रहता है, यानि कि जो मुझे ये interest pay कर रहा है, source कौन हुआ, सर यहाँ पर आपका source हुआ, infosys, यानि कि जो भी company या जो भी issuer है, जिसने मुझे securities करी हुए है, वो मेरा source हो गया, है, वो मुझे पैसे पही कर रहा है, debentures के उपर interest आ रहे है, let's say for example, 50,000 रुपीज का, तो मुझे वो पूरे 50,000 रुपीज पही नहीं करेगा, वो मुझे कितने पैसे पही करेगा, 10% का TDS का deduct कर लेगा, अभी हमने salary में क्या पढ़ा था, वहाँ पर कोई rate नहीं होता है, व गपना क्या, बात है रहे हुआ, रहे हैं, तो आपको मुझे का अधा रहे है, अगर वो पैसे पाइसे रहे हो रहे हैं, अगर वो नौन सेने पहले हैं, तो we have another section जो अभी हमारे course में नहीं है, वो हमारे final level होगा, ठीक है? तो हैं पर resident को पैसे मिल रहे है, तो जैसे मैंने कह कि मुझे debenture का interest मिलेगा तो infosys मेरा 10% का TDS deduct कर लेगा और वो मुझे 45,000 रुपीज net amount देगा इसी तरही से अगर मेरा for example bank में saving bank account से मेरा interest आ रहें let's say saving bank account से मेरा 60,000 रुपीज का interest आ रहें या FD का interest आ रहें तो तो वो bank क्या करेगा लेट से मेरा ICICI bank क्या करेगा वो 10% का TDS deduct करेगा और मुझे 6,000 का TDS deduct करके deposit कर देगा government को और मुझे वो पे करेगा 54,000 इसको बोलते है net amount जो मुझे net amount पे लेगा अच्छे एक बात मैं और discuss कर लेता हूँ आपके साथ इसका example एक ने Infosys का Infosys मुझे debenture pay कर रहा था वो 50,000 था बट उसने 10% का TDS deduct करने के बाद मुझे 45,000 amount net pay किया तो right now I am getting 45,000 का net amount इसको बोलते है net amount और 50,000 क्या था इसको बोलते है gross before TDS भी बोल सकते है after TDS भी बोल सकते है इस तरीके से gross को before TDS और net को after TDS question ही आता है कि मेरी income कितने भी साथ 45,000 आपको मेले 45,000 इसका में ता answer is no मेरी जो income होती है वो मेरी income हुई है पूरी 50,000 देखे मैं जब अपने income from other sources जब मैं अपनी return बनाऊंगा या फिर अगर मेरे पास total income का question आ जाएगा और वहाँ पर यह answer जो आपका first question होता है जो profit and loss account दिया होगा उसके credit side में लिखा होगा और ब्राकेट में लिखा होगा चुपके से लिख देंगे वो net amount बस इतना लिख देंगे net amount और net amount कितना मेला 45,000 अब हमें पता है अगर हम अपना total income का question कर रहे है सबसे पहले क्या वो PGVP की income है और answer is no वो तो IFOS की income है तो वहां से 45,000 को पहले तो हटा दीचे ठीक है PGVP की income मत बनाईए उसको उसको वहां से हटा दीचे कितना जितना भी हमारे profit and loss account में credit था 45,000 उसको वहां से हटा दीचे less कर दीचे फिर उसको लेके जाए अपने IFOS की income है हमेशा gross amount को ही आप अपने income बनाएंगे यानि कि जो net amount मिला उसमें वापस TDS add back करेंगे gross amount पर जाएंगे और वो आप अपनी income बनाएंगे हमेशा gross amount को अपनी income बनाएंगे सर हमें तो मेले 45 था हो जनी अरे कोई बात नहीं अभी आप अपनी income बनाएंगे शो कीचे अपने gross total income निकाल दीचे टोटल इंकम निकाल दीचे text liability निकाल दीचे इसके उपर 5000 को include करके और भी बाकी दूसरी income होगी text liability अपनी निकाल दीचे फिर जब आपकी text liability आजेएगी आपको पता है इस text liability जो भी आपकी text liability आई है उसमें से minus कर दीजेए ना TDS हाँ मैं यह नहीं गया रहा है कि अपना पूरा को पूरा text liability आपको deposit करानी है अभी हमने थोड़ी देर पहले एक section बढ़ा था section 190 कि जितनी भी मेरी text liability आती है उसमें से जो भी हमारा TDS deduct हो गया TCS collect हो गया या फिर मेरे पास TDS certificate भी है और मेरा उन लोगों ने 5000 का TDS deduct किया था ठीक है तो क्या important बात आपको समझवा है यहाँ पर हमेशा जो अपनी income बनाईएगा वो gross amount पर बनाईएगा before TDS ठीक हमेशा अपनी income before TDS बनाईएगा कुछ लोग इसको ऐसा भी बोलते है कि TDS deducted is my income TDS deducted is my income is it true or of alls it is true वो मेरे income होती है ठीक हमेशा income का पार्ट बनाएगे देखो अब मुझे मिले 45,000 पर जितना मेरा TDS 5000 का डेडाक्त होगा था न मैं उसको भी अपनी income का पार्ट बनाऊगा तो दोनों को मैंने add किया तो अगर ऐसा कुछ कोई पूछता है आप से कि TDS deducted कि आपकी income होत तो जो हमेरा 45,000 मिले वो net मिला बड़ हमें before TDS करना पड़ता है तो पहले उसको आप अपनी income बनाईए उसके बाद अपनी tax liability निकालने के बाद तो आप जानते है कि TDS, TCS वगएर माइनस करने होते है ठीक है clear हो गया तो TDS deducted कि आपकी income होती है answer is yes वो हमारी income होती है एक section आएगा 194N cash withdrawal का उसके बारे मताँगा उसको थोड़ी exception है but TDS deducted is my income फ़र प्लीज याद रखेगा हमेशा अपनी income जो बनानी है वो किस पर बनानी है net amount पर after TDS या before TDS, before TDS ठीक है जैसे फिर आप for example आप कॉन मने का करोड़बती में गए ठीक है आप game show में गए किसी और वहा बता है जो organizer है जो source है कौन पैसे दे रहा है सर अमेता बच्चन अमेता बच्चन तो उपर स्क्रीन पर दिखाता है और साइन करके पैसे organizer दे रहा है उसका जिससे कि Sony Entertainment Television तो Sony Entertainment Television जब हमें वो पैसे देगा तो आप 10 लाग जीत गए हैं तो वो 10 लाग नहीं देगा तो अब हम फोड़ दियर में section करने वाले है 30% का TDS रिडार्ट हो जाता है उस पर तो आपको 7 लाग रुपीज देगा तो प्रीज बताइए अब आपकी income क्या हुई 7 लाग रुपीज नेट अमाउंट या ग्रॉस अमाउंट 10 लाग ग्रॉस अमाउंट 10 लाग तो वहाँ पर जब ऐसे जीता है ठीके जो विनर है जब अपनी रिटन फाइल करेगा वो बोलेगा कि सर मेरी IFOS की income हुई है casual income हुई है वो बोलेगा 10 लाग की income हुई है ठीके 10 लाग की income हुई है 10 लाग के उपर सबसे पहले वह अपनी text library निकालेगा text library निकालेगा access भी add करेगा क्योंकि अब तो अपनी return file कर रहा है क्या वो TDS deduct कर रहा है या फिर वह अपनी return file कर रहा है तो 10 लाग के ओपर 30% text आजएगा 3 लाग प्लस access भी आजएगा 3 लाग 12 थाओजन I believe हो जाएगा इस में से अब वो बोलेगा कि इस 3 लाग 12 थाओजन में से already मेरा जो son entertainment television था उसने 30% TDS deduct कर रहा था कितना कर रहा था 3 लाग रुपीज डिटाट किये थे तो 3 लाग रुपीज इस में माइनस कर दीजएगा 12,000 अब assessi को खुद deposit कराने पास है बहुत practically इसको समझ पा रहे हो यानि कि मान लेता है कि आपका दोस्त के वीजी में गया और वो 10 पर आपने अच्छे से वो खेला और दस लाग रुपे जीत के लेचे तो आप घर पर कितना ले जाएंगे 7 लाग रुपीज क्योंकि वो सोनी एंटेटेन्मेंट वाले आपका 30% का ठीडियस डिटाट कर लेंगे 7 लाँ रुपीज लेके जाएंगे ठीक है आपके पेरेंट रिटर्न फाइल करेंगे तो वहाँ पर आप अपनी इंकम शो करेंगे 10 लाग रुपीज ग्रॉस अमाउंट ठीक है उस 10 लाग रुपीज के उपर अपना टेक्स लाइटी भी निकालिएगा ठीक है हम लोग जानते किस तरीके से टेक्स लाइटी निकलती है फिर हम देखते है क्या 1-1-2-A है, 1-1-1-A है, कैजूल इंकम है, अधर इंकम है तो आपकी मिलेगी पर एक्जामबल अभी आपकी किसी और सोर्स से इंकम नहीं आती है, कैजूल इंकम आगे 10 लाग, 10 लाग के उपर टेक्स निकाल दीजे, 3 लाग प्लस सेस्ट बी आट कीजे, सेस्ट आट देंगे, वो TDS Certificate का होता है, मैं थोड़े दीर में बताऊंगा, तो बाकी के जो 12,000 रुपीज है, क्योंकि आपकी टेक्स लाइबिटी जो आई थी, जो आई थी, आपकी टेक्स लाइबिटी आई थी, वो आई थी, 3,12,000 रुपीज ही, इसमें से TDS के पैसे 3,00,000 रुप आपकी जो इंकम आपको examiner देगा, आपकी question paper में लिखी होगी, वो लिखा हूँ net amount, तो प्लीज उसको gross amount पे कर लेजएगा, ठीक है, तो सर क्या हो हमें TDS का rate भी देगा examiner नहीं थी, क्योंकि उसको पता है कि बॉस, वो PGV वे question पूछ रहा है, total income question पूछ रहा है, और उसको आपको PNL account दिया, यह आपका question number 1 के बारे में बाता ही दा रहा हूँ है, जो काफी important है, जो आता है, तो 1 में क्या होगा, question number 1 में, तो अकसर ही आप adjustment देखते हैं, कि वहाँ पर आपके PNL account में यह लिखा होगा by debenture interest, ठीक है, 45,000, और bracket में अगर लिखा होए net, अगर gross अगर लिखा होए net, तो आप समझ जाएंगे कि debenture interest के ओपर तो 10% EDS कटा होगा, यानि कि यह जो मुझे पैसे मिले होगे, यह 90% होगे, clear होगे 90% होगे, तो आप क्या कीजिए, इसको gross amount पे ले चाहिए, सरी जो 45,000 होगा, यह 90% होगा, divided by 90 into 100 करके ले जाएगा, तो आपक यह section पर, okay, तो हमें interest मिलता है, तो अगर वो securities के ओपर मिल रहा है, 193, अगर वो other than securities मिल रहा है, 194A, important बाद है, 10% का TDS करेट याद रखना है, क्योंकि यह section zone important है, इसके उपर आप अपने past examination में देखिए, तो questions देख भीच आएंगे, आपको, चलो मैं थोड़ी दिर में करा होगा भी आपको, इसी के बाद करा, उसके बाद, आपका TDS कब deduct होता है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, at the time of payment, जब भी आपको वो interest का पैसे मिलेंगे, और at the time of credit, whichever is earlier, whichever is earlier, अब at the time of payment तो हम लोग समझते हैं, कि जैसी वो हमें पैसे मिले, TDS deduct होना है, but अगर आपका account, for example जो भी यह source आपको पैसे पे कर रहा है, तो वो अपनी books of accounts बनाता होगा, जैसे उसने अपनी books of accounts में यह entry pass की, वो तभी TDS deduct कर लेगा, ठीक है, तो at the time of payment, at the time of credit का मतना होता है, जैसी वो जो source है, जो आपको पैसे पे कर रहा है, मुझे बताए, इन्फोस जब debenture interest पे करती होगी है, debenture interest की entry, book करती होगी अपनी किताबों में, तो एक entry करती होगी, debenture interest debit, वो अपना खर्चा डिक्ता आती होगी, debenture interest debit, to debenture holder, ठीक है, तो यानि कि जैसे उसने to debenture holder किया, यानि कि आपका account credit हो गया, तो इसको simple terms में क्या समझते है, जैसे ही, जो पेर है, जो source है जो आपको पैसे pay कर रहा है, जैसी वो अपनी book में entry करता है, उसको बोलता है at the time of credit, ठीक है, यानि कि हो सकता है कि उसने book में entry आपकी 10 दिन पहले कर लिए और payment आपको 10 दिन बाद हो रही है, तो प्लीज बताए, यह TDS कम deduct होगा, सच जैसी books में credit होगा, क्योंकि whichever is uglier date, credit value ह ठीक है, ठीक है, at the time of payment और credit, whichever is uglier, यह बाद याद रखेंगे कि काफी जगा पर रही है, दोनुई section में लिखा हुए at the time of payment और at the time of credit, whichever is uglier, और credit for example, कुछ लोग क्या करते होंगे, वो दिखाते होंगे कि सर मैं ना एक काम करता हूँ, टेक्स से TDS से बचने के लिए के नाम से नहीं करते होंगे credit, तो law ने बोल दिया कि 보, आप अपनी किताब में जब entry करें, किसी भी नाम से करें, diventure, interest, payable के नाम से करें, debenture, holder के नाम से करें, even अगर suspense account का भी здесь वहाँ पर लिखेंगे, boss आप अपनी किताब में जब entry करें किसी भी नाम से करें debenture, interest, payable के नाम से करें interest, payable के नाम से करें debenture holder के नाम से करें even अगर suspense account का भी नाम credit हाँ पर लिखेंगे तो भी हम माननेंगे कि आपका account credit को कि आपने books में एंट्री कर दी ठीक है तो ये credit किसी भी नाम से हो सकता है ये बात important है तो ये कहता है 193 और 194 A दो चीज़े और रहे हैं एक तो threshold limit क्या होती है इसकी और दूसरी मुझे एक और important बाते बतानी है मुझे दो section आपके साथ discuss करने हैं जो काफी important है एक होता है section 197 197 क्योंकि आगे काफी आएगा और दूसरा होता है section 197 A ये actually relief के sections है ये दोनों होना कुछ benefits दे रहे हैं assessi को जिसका TDS deduct हो रहा है उसकुछ benefits दे रहे हैं एक तो होता है 197 और दूसरा होता है 197 A 197 थोड़ा powerful section है पावफुल section है 197 A के मुकाबले ये मैं powerful क्यों बोल रहा हूँ अभी दो-दीन मिर्ट में आपको बात समझ में आचेंगी ये पढ़ होते हैं relief के section से अब imagine कीजे कि मान लेते हैं कि Mr. A को या Mrs. A है कोई imagine करिए Mrs. A है और she is the only member now lived in her family इनके husband वगएर expired हो चुके इनको debenture interest मिलता है let's say इन्होंने किसी company के debentures करी दे हुए infosys ही मान लेते है infosys के इन्होंने debentures करी दे हुए है और इनको interest मिलता है 2 lakh rupees का इन्होंने काफी debentures करी दे हुए था और 2 lakh rupees के interest मिल रहा है infosys क्या करेगा इनका 10% का TDS deduct कर लेगा 10% का TDS deduct करेगा कितना 20,000 रुपीज का TDS deduct कर लेगा ठीक है और इनको pay कर देगा 180,000 रूपीज ठीक है हम यही जानते हैं कौन से section होगा सर 193 इस इंट्रस अधर इन सेक्षिरिटी से इंट्रस ओन सेक्यूरिटी से इंट्रस ओन सेक्यूरिटी से अब मिसे से कह यह मानना है कि उनका 20,000 का TDS deduct हो गया अब मान लेते हैं कोई और हेट से इंकम आती ही नहीं है किसी और हेट से इंकम आती ही नहीं है तो 2,000,000 के उपर सर हम जानते हैं सर 2,000,000 तो basic consumption limit से भी कम है इसके उपर तो कोई tax ही नहीं बनता इसके उपर टेक्स ही नहीं बनता बट इनका TDS deduct हो गया तो अगर TDS deduct हो गया तो अब क्या होगा अब इनको अपनी return file करनी पड़ेगी ठीक है वो अपनी इंकम दिखाएंग और 20,000 का ये refund claim करेंगे TDS refundable 20,000 पर कब मिलेगा इनको अपनी return file करनी पड़ेगी और फिर अपने refund का वेट करना पड़ेगा तो इनके उपर थोड़ा सा hardship हो गई इनका text बनता भी नहीं था फिर भी TDS deduct हो गया फिर इनको TDS वापस मिलना है मिल जाएगा no doubt पर इनको return file करनी हमारे लिए आपके लिए थो थोड़ा असान हो जाएगा क्या हम लोग काम ही ही होता है बट प्लीज एक layman के लिए समझ दिए उसके लिए काफी मुश्किल है वो एक चालर्ड एकांटन के पास चाहेगा CA बोलेगा कि sir आपकी simple return है simple return कि मैं 5000 रुपे लूगा ये चलो सस्ता भी लगाए तो 2000 रुपे लेगा तो एक तो उनको जाना पड़ेगा ठीक उनको महाँ पर जाना पड़ेगा उनको 2000 रुपे सच करने पड़ेगे फिर अपना refund का वेट करना पड़ेगा तो उनके लूपर hardship हो जाएगी तो हमारे पास एक section है 197 एक relief देता है इसलिए मैंने कहा प्रोपीस मिली हमारी लेट से अगर यह ऑप्शनल टेक्स रिजीम लेते हैं तो 2.5 लाग बेसिक एक्जंशन लिमिट से भी कम है प्लस आपका जो टेक्स बनता है वो जीरो बनता है निल आपका जो टेक्स बनता है वो जीरो बनता है बिल्कुल निल तो आप एक section 197 एकर relief ल तो यहाँ पर assessi क्या करेगा यह जो missis दे हैं वो क्या करेंगे वो यहाँ पर एक form submit करेंगे वहाँ पर infosys में एक form submit करेंगे स्रिफ अपने infosys को जो deductor होता है उसको एक intimation देनी पड़ती है कि boss मेरी income ना basic exemption limit से भी कम है और मेरी जो text liability बनती है वो भी nil बनती है sir मैं आप कर रही हूं कि मेरे मैं कर रहा हूं या कर रही हूं जीच भी मिसह बुल रही हूं कर रही हूं तो मैं आपसी request करता हूं वह यह कहता है कि अगर आपकी इंकम बेसे लिमिट से भी कम है आपका टेक्स निल बनता है तो डिर्टर को एक फॉर्म समिट कर दीजे वह आपका टीजिए रिडाक्ट नहीं करेगा उस केस में ठीक है और जो सीनियर से रिडिजन होते हैं उनके लिए फॉर्म हो जाता है फॉ पर उनके टेक्स टाइब इनल आ रही हो ऐसा कैसे हो गया बेसे इंकम हो सकता है रिबेट हो जाए या फिर हो सकता है कुछ आप्टर सिख्से की डिडेक्शन लेते हो तो बहुत सारे केसे हो सकते हैं ऐसे तो अगर जो सीनियर से नहीं होते 59 यह यह नीचे वाले उनके लिए देंगे रेसिडेंट सीनियर से इनके लिए स्रिफ एक ही रिक्वार्मेंट है कि आपका टेक्स लाइब देन देना आ चाहे तो 197 ए में स्रिफ हमें डिरेक्ट डेट्टर के पास ठाब ठीक है यह होता है 197 अब दूसरा सेक्शन आता है हमारे पास 197 अब मैं इस सेक्शन की बा आते नहीं मान रहा है let's say work है कि for example 190 मिसेज एकी इंकम आती है मिसेज एकी इंट्रस्ट मिल रहा है डिबेंचर इंट्रस्ट का और मालेतों की इनकी एच सीनियर से डिजन नहीं है 59 येर से 59 येर से सीनियर से डिजन नहीं है मुझे बता ही कितना इनका टेक्स बनेगा से टेक्स तो अभी भी निल बनेगा let's say कोई और इंकम नहीं है इनकी फोर लाक रुपीज का इनकी डिबेंचर इंट्रस्ट आ रहा है और इनफोसिस क्या किया रहा है 40,000 का TDS deduct होगा 40,000 कैसे है होगा 10% हम जाते हैं तो इनको 4,000,000 में 10% का TDS deduct हो रहा है 40,000 और इनको 360,000 मिल रहा है this is net amount gross amount of 4,000,000 बट आपको पता है अब यह senior citizen भी नहीं है क्या यह 15G form दे पाएंगी दा आंसर इस नो 15G form दे नहीं पाएंगे क्योंकि हमारी first condition यहां पर प्रेक हो रही है अब इनको 197 का benefit मिल जाएगा अब क्या करेंगे यह यह हां पर मिसेज यह क्या करेंगी मिसेज यह सबसे पहले income tax officer को contact करेंगी इनकम tax officer जो भी उनका assessing officer है उनको यह बोलेंगे उनके application देंगे कि sir मेरी जो income है वो ज्यादा नहीं है और उसके उपर tax मेरा बनता नहीं है ठीक है मैं Infosys को बोल सकूँ Infosys को बोल सकूँ कि वो मेरा TDS deduct ना करें यह होता है 197 इसलिए मैंने बोलता strong section है क्यों क्योंकि यहां पर आपको अप्रूवल मिल जाता है अगर आपका थोड़ा बहुर टेक्स बन रहा है तो आपको lower rate of TDS लग जाता है अभी lower rate of TDS क्या होता है एक तो होता है 197 में इंदल आमांट जैसे कि मेरे वाले case में 4 लाक वाले case में इंका टेक्स बनता ही नहीं था रिबेट वगरा के चक्तर में निकल जाता हूँ तो TDS डिएक नहीं होगा बट कभी-कभी lower rate भी हो जाता है तो lower rate के लिए हम 197 में जा सकते है lower rate के example में ले लेता हूँ लेट से अब इनको मिसिस ए हैं और यह optional text regime follow कर रहे है optional text regime follow कर रहे है ठीक है 0 से 2.5 लाग वाली 2.5 से 5 लाग वाली और इनको debenture interest मिल रहा है रुपी 6 लाग debenture interest 6 लाग मिला है ठीक है मुझे बताए यह rebate मिलेगा कि नहीं से पुरानी scheme में तो 5 लाग के उपर rebate नहीं मिलता है नहीं इसकी में 7 लाग है वह amount ठीक है तो अभी मैं optional text regime ले रहा हूं यानि की पुरान वादा तो 5 लाग का rebate है वह नहीं मिलेगा क्या इनकी income पहले मुझे बताइए क्या का TDS कर रहा हो कितना 60,000 रुपीज का TDS वो deduct कर रहा होगा और बाकी के बचे 6 लाग माइनस 60 थाओजन 5 लाग 40 थाओजन इनको पे कर रहा होगा बट मिस्स देगा मानना है कि चलो TDS कर लो पर 10% से मत करो लोवर रेट से करो पर इनफोसस कहेगा नहीं मैं दो 10% से करूँगा क्योंकि हमारे उपर दो प्रोविजन सा जाते हैं 10% का TDS deduct होना है इनफोसस कहेगा अगर आप लोवर रेट से अपना TDS deduct कराना चाहते हैं ससी तो प्लीज मुझे एयो से application ले आई है अब क्या होगा क्योंकि मिस्स देगा क्या कहना था अब जब एक काम करो मेरे लिए 6 लाग के उपर टेक्स निकाल के बदा दीजे कितना होता है से 6 लाग के उपर जो टेक्स होता है वो शुरू के 2.5 लाग पर तो निल रूखे 2.5 लाग पर तो निल निक्स 2.5 लाग अभी मैं पुराणी वाले रिजीम ले रहा हूं अप्शनल ठीक है निक्स 2.5 लाग पर 5 परसेंट यानि कि हो गया 12,500 समझ मेहा रहा है बाते ठीक है और निक्स्ट कितना हो गया 1.5 लाग बचा ना 6 लाग था 1.5 लाग के उपर 20% 20,000 रूपीज यानि कि इनका जो टेक्स बनता है वो 32,500 बनता है ठीक है 32,500 बनता है और कितना हम TDS रिट्ट करने वाले थे 60,000 रूपीज तो मिसेज देगा कि TDS रिट्ट कर लो पर कम करो 32,500 करो सर मेरे इतनी टेक्स बनता है तो इस केस में इनफोसस तो मना कर देगा फिर क्या इनके पास ऑप्शन है यह 197 में जा सकते हैं असेसिंग ओफसर को बोलेंगे सर मुझे ना वो इनफोसस वाले ना मेरा 60,000 10% के रेट से रिट्ट कर रहे हैं TDS मैं चाहते हैं ठीके असेसी 197 ठीक है strong section क्यों है अब आप मुझे बताएं strong section क्यों है क्योंकि यहाँ पर हमें extra किस से अपरूवल मिल जाता है income tax department से इसलिए हमारे लिए strong section जा आप कोई मना नहीं कर सकता आपको 197 में हम कब जा सकते हैं ठीक है 197 में अगर हमारा जो basic अगर असेसी senior citizen नहीं है तो दो requirement उसक basic exemption limit से ज्यादा की ना हो दूसरा उसका tax liability निल आ रही हो बट अगर senior citizen है उनके लिए basic exemption limit वाली limit वाली condition नहीं है सिर्फ tax liability निल आ रही हो यानि कि 197 यह में हम तभी जा सकते हैं अगर हमारी कुल मिला की common बात क्या है tax liability 0 आ रही हो but 197 में हम दोनों cases में जा सकते हैं अगर हमारी expert tax liability आ रही है टी-डी-इस की बट कम rate से आ रही है तो भी हम जा सकते हैं ठीक है तो कुछ sections है जहां पर हमें दोनों sections का benefit मिल जाता हैं और यह चुछ दूनों section की में बात एं गर रहा था अच्छा time of deduction समझ गए पहले मैं वापस आ जाता हूँ section 193 पर कौन सा page चल रही है हमारा चल रहा है page number 11.4 ठीक है सब लोग मेरे साथ है ना TDS Reductor TDS Reductor कौन होगा 193 में जो issuer securities का जैसे वो company debentures वगरा issue करें तो हमें securities पर interest मिल सकता है central government, state government की securities हो सकती है तो फिर government जिसने securities issue करें वो TDS deduct करेंगे debentures जिसने issue करें, companies ने issue करें या other type of securities हो सकती है TDS deduct कौन होगा resident investor जो भी resident है अगर वो non resident को interest मिल रहा हो तो वो इस section में नहीं आता वो 195 section होता है वो हमारे syllabus में नहीं है rate of TDS 10% है important बात है time of reduction and the time of payment or credit whichever is early है credit भी समझके जैसी वो अपनी किताबों में entry करते है books में entry करते है lower rate of TDS 197 या 197 ए applicable है या यह दो नहीं section यहाँ पर applicable है और यह बात है यहाँ पर सारी लिखी होई है जो resident senior citizen होता है वो form 15 H furnish करते है जो senior citizen नहीं होते है वो form 15 G furnish करते है कि किसी case में 193 यह कहता है कि किसी case में TDS deduct नहीं होगा कौन-कौन से cases है जहाँ पर TDS deduct नहीं होता है तो कुछ exceptions दी गई है कि इस तरह का अगर आपको interest मिलता है तो TDS deduct नहीं होता किस के उपर होता है जैसे यहाँ पर first दिये होगे national development bonds अगर आपको national development bonds यह government of India issue करती है अगर आपको इस तरह के bonds के उपर interest मिल रहा है तो इसके उपर TDS deduct नहीं होता ठीक है थोड़ी important बात है इसको आप back of the mind याद रखेगा कि किस किस चीज के उपर हमारा TDS deduct नहीं होता है अगर आपके बास national savings certificates होता है NSCs होता है जो post office वगेरा से आप खरीदते है तो अगर आपको यहाँ से interest मिलता है ठीक है post office से NSCs आपने खरीदी है तो अगर NSCs के उपर आपको interest मिल रहा है तो उसके उपर TDS deduct नहीं होता है अब जो bonds होते हैं आपने देखा होगा 54 EC में 54 EC एक section था capital gain में जहाँ पर हम NHAI के या RECL के अगर कुछ नोटिफाइड बॉंड्स करते हैं तो उस तरह के जो bonds होते हैं तो कुछ नोटिफाइड बॉंड्स कर सकते हैं तो आपको पतास लाग की जो maximum exemption होती थी 54 EC में वो मिल जाती थी तो उस तरह के जो bonds होते हैं तो कुछ notified bonds है by government like power finance cooperation के या फिर Indian railway finance cooperation के ऐसे bonds के उपर जब आपको interest मिलता है तो TDS deduct नहीं होगा ठीक है कुछ जो securities होती है central government की या state government की जो securities होती है उसके उपर भी TDS deduct नहीं होगा बट हाँ अगर आपको इस तरह के taxable bonds ठीक है नाम से ऐसे समझ चाहिएगा अगर लिखाओ taxable bonds हैं और उसका interest 10,000 रुपीज से एकसीड कर रहा है तो उसके उपर TDS deduct होता है तो generally government security के उपर TDS deduct नहीं होगा बट हाँ अगर पो taxable bonds हो taxable bonds के नाम से याद रखिएगा taxable bonds हो threshold limit है आपे 10,000 से ज़्यादा है तो आपको TDS deduct अगर इस तरह के taxable bonds के उपर interest मिल रहा है तो TDS deduct होगा provided जो interest मिल रहा हो पूरे साल में 10,000 से ज़्यादा है फिर हम पूरे amount के उपर TDS deduct करेंगे नहीं फिर पूरे amount के उपर करते है तो फिर आप 11,000 का पूरे उपर 10% लगाएगा ऐसा नहीं कि in excess of 10,000 नहीं फिर पूरे के उपर 10% आप interest लगा अगर वह आपको डिवेंचर के उपर interest दे रही है और इसकी threshold limit 5000 से ज्यादा की नहीं है ठीक है 5000 से ज्यादा की नहीं है और account पे चेक के तुरू मिल रहा है तब TDS deduct नहीं होगा पर अगर 5000 से ज्यादा है तो TDS deduct होगा ठीक है एक बात दुबारत से national development bonds जब मैं आपको मिलेंगे TDS deduct नहीं होगा दूसरी बात है national savings certificate के उपर TDS deduct नहीं होगा कुछ bonds notified है जो 54 EC में notified है bonds उसके उपर TDS deduct नहीं होगा central government या state government की securities के उपर TDS deduct नहीं होगा बढ़ हाँ अगर वो taxable bonds है taxable bonds है और total amount 10,000 rupees से ज़्यादा का आपको अगर मिलता है फ़र पूरे amount के उपर TDS deduct होगा ठीक है debentures के उपर अगर resident individual rate of good debenture interest मिलता है 5000 से ज़्यादा के इंटरस नहीं मिलता है पूरे साल में 5000 से ज़्यादा के इंटरस नहीं मिलता है और वह account पे चेक के थ्रू हो रहा हो तब TDS deduct नहीं होगा पर अगर 5000 रुपे से ज़्यादा है तो TDS deduct फिर पूरे amount के उपर होगा ठीक जैसे कि United insurance हो गई, National insurance हो गई, Oriental insurance हो गई, यह कुछ subsidiaries है आप LIC याद रखेगा ठीक है LIC और insurance companies इस तरह याद रखेगा तो फ्लीज मुझे पताएगे गर LIC ने किसी company के debentures खरीदे होगा लेट से आप Infosys ने आपने debentures किसको issue करे हुए इंवेस्टर कौन है LIC तो जब LIC को या फिर GIC या इसकी subsidiaries को interest पे करेगा तो भी TDS deduct नहीं करेगा ठीक है यह लोग कौन है इन लोगोंने securities issue की है या यह ऐसा investors है यह investors है लिखाव है securities issue 2, securities issue 2, securities issue 2 यानि कि for example Reliance एक company है Reliance ने अपनी securities issue की हुई है LIC, GIC को तो जज़ना भी interest पे कर रहे है TDS deduct मत किच है ठीक ह इसके बारे में एक मिनिट के बाद मैं आवारी दो मिनिट के बाद पहले मैं 194 A भी कतम कर देता हूँ यह भी interest का होता है but this is interest other than securities, interest other than securities का होगा ठीक है यह अगर generally banks वगेरा TDS deduct करता है पर जिसको भी अगर आपने पैसे दी जिसको भी आपने अगर पैसे दिये है अगर उसन अगर को security issue नहीं करी है तो वो आपको 194 A में TDS deduct करेगा ठीक है या फिर हो सकता है कि आपने किसी partnership firm को loan दिया हो अगर आपने partnership firm को loan दिया है तो अगर आपको पैसे पैसे पे करेगा नहीं करेगा तो individual और हुए बोला गया है कि अगर ऐसे individual का लास्ट येर का turnover लास्ट येर का turnover वन करोड से ज्यादा का है अगर वह profession कर रहा है तो 50 लाग से ज्यादा का है तब ही TDS deduct होता है यह बात है बहुत important है क्योंकि यह बात है बहुत repeat होगी प्लीज दुबारा से repeat कर रहा है इसको समझ यह अगर यह जो आपका TDS deductor है TDS deductor मतलब source जो आपको पैसे पे कर रहा है यह आपको पैसे पे कर रहा है आपको पैसे मिल रहा है TDS deduct कर रहा है यह source तो जन्रली यह source है ठीक है government यह चाहती है जो source है यह कोई organized entity होनी चाहिए क्योंकि यह तरीके से government के agent बने को एक तरीके से agree है ना क्योंकि for example let's say अगर यह TDS deduct करेंगे थोड़े थोड़े टाइम के लिए दसतर इनके पास रहेगा फिर बाद में यह government को deposit कराएंगे इंकमटेस department में deposit करा देंगे पैसे तो एक तरीके से यह government का agent की तरह काम कर रहे है तो government चाहती है कि यह जो deductor हो यह organized entity हो ठोड़ी बड़ी entity हो companies हो partnership firm हो इस तरह की रहते हैं तो यह लोग चाहते हैं कि जो TDS deductor हो वो individual और हुए अच्छा घास है तो अगर इनका turnover last year का हमेशा यह देखा जाता है कि turnover last year का कितना था है इनका तो for example अगर कोई individual है जो source है for example यह Mr. A है individual है और यह previous year 23-24 में T.D. interest पे कर रहे है तीक है अब प्रीविज यह 23-24 में अब देखो बहुत logical है बात है यह अब प्रीविज यह 23-24 में कभी भी यह interest पे कर रहे है for example यह साल के शुरु में ही कर रहे है प्लीज मुझे बताइएगा अगर यह first month में ही let's say मैं कोई भी date ले लेता हूँ 16th April 23 को यह किसी को interest pay कर रहे है let's say 50,000 रुपीज का interest pay कर रहे है ठीक है प्लीज मुझे बताइए क्या यह TDS अभी हमसे पूछने आते हैं ठीक है मान लेते हैं हम इनके चारण एकांटेट है और यह हमसे पूछने आते होन करते हैं कि सर मैं TDS deduct करूं या नहीं करूं मैं इंट्रस्ट भी कर रहा हूं मैं एक इंडिविज्यू ठीक है मैं TDS deduct क करें या ना करें डिपेंड करता है लास्ट यर के टरन ओवर पर और यहां पर आपको एक्जामिनर कंफ्यूज कर नहीं पूछ करेगा और प्लीज बता दो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होगेगा यहां ठीक है तो लास्ट यह देखेगा प्रीविएस कैसे कंफ्यूज करता है मैं बता दो हम अभी इनका लास्ट यहर का प्रीविएस यह 22-23 का अगर यह लास्ट यहर का इनका टरन ओवर कितना है तो एक करोड से जादा या फिर अगर यह प्रोफेशन कर रहे है तो 50 लाक रुपीज से गर जादा होता है इससे एकसीड करता है इक्जेक्ट इत कि अगे आपका लास्ट यहर का टर्न ओवर क्योंकि इस साल को अभिस ली शुरू हुआ हमgus करना شुरू हम कूरे death payment करते रहेंगे तो अभी तो इस साल यह पूरा ऑफर नहीं हुआ तो इसका तो इसका थो मलास्時間 कर दें बोलेखा कि आससीड कर रा एक्षैसन आहीं 101 लाग यानि एक करोड से चाहता और जो current year का turnover है वो बोल देगा 99 लाग है अब students इसमें confused हो जाते हैं साथ TDS deduct हो गया है नहीं होगा अरे boss आपको current year का turnover नहीं देखना current year का turnover आपको नहीं देखना TDS deduct करते समय आपको last year का turnover देखना है ठीक है last year current year का turnover कम भी है उससे कोई फरक नहीं पड़ता that is completely irrelevant आर यूँवल कि देखेगा अगर last year का turnover हमारा इस limit से अगर हम business कर रहे हैं तो वन करोड से जादा है प्रोफेशन कर रहे हैं तो पचास टाक से जादा है तो इंडीजल रेचेफ टीडियस तभी डिड़ाट कर सकते हैं जर उनके last year का turnover उस limit को exceed करता है ठीक है समझ में आगया तो इंडीजल रेचेफ के बारे में क्योंकि यह बात है बहुत जग अपर रहेंगी इसलिए अभी हम नहीं हां से इसको clear कर लिया अगर यह किसी को interest pay कर रहे हैं to any resident जो receiver है 10 पसंट का TDS जाएगा जानते हैं रेट ऑफ टीए 10 परसंट होगा थेशोड लिमिट है अगर देखिए हमारा कोई saving bank account saving bank account या FDA तो हमारा saving bank account या FD कहां पर होंगे या तो किसी bank के पास होगा ठीक है बैंक के पास होगा cooperative bank के पास होगा ठीक है post office में होगा ऐसे होते हैं ठीक है कुछ लोग cooperative bank में अपना account कुलवा लेते हैं cooperative bank मोला है मैंने ठीक है या फिर post office में अपना account कुलवा लेते हैं तो अगर आपको यह bank pay कर रहा है तो 40,000 रुपीज तक अगर वो bank आपको pay कर रहा है 40 let's say 1,000 रुपीज फिर इस 41,000 के ओपर पूरा टीडियस रेडाक्ट होगा 10% का ठीक है 4100 रुपीज तो 40,000 threshold limit रहेगी कब अगर यह हमें interest pay कर रहा है कोई bank कोई post office third है कोई cooperative bank ठीक है 40,000 रुपीज रहेगी बट हाँ अगर receiver एक resident senior citizen रहे तो 50, 50,000 के रिमिट रहे है आप section TTP भी जानते थे ना वहाँ पर resident senior citizen रिमिट यहां पर दे रहे है ठीक है ठीक है रिलेट कर पा रहे है उससे आप जानते हैं CBS banking होगी है core banking system होगी centralized banking होगी है अगर आपके PNB में आपके दो अलग अलग branches है तो दोनों को combine करेगे PNB क्या करेगा अपने सारे branches को include करके देगा 40,000 limit या 50,000 limit अब examiner आपसे क्या पूछता है कि आपका SBI में account है यहां से आपको मिलते है 25,000 रुपीज का interest आपका PNB में account है यहां से आपको मिलते है 35,000 रुपीज का interest तो क्या अब इन दोनों को add करेंगे नहीं सरी तो अलग-अलग bank है तो SBI को नहीं पता होगा PNB कितना पेगर SBI को अपनी branches का पता होगा PNB को अपनी branches का पता होगा तो अगर अलग-अलग banks है उनको आप accumulate नहीं कर सकते हैं उसको आप club मत खीज़ेगा ठीक है Core banking system का मतलब बतला centralized banking बट एक ही banking ना तो SBI की जितनी branches है PNB की जितनी branches है वो अपनी-पनी branches का club कर सकते हैं Interbank club नहीं होगा तो जब यह limit लगाईएगा तो यह अपने ही bank की एक ही bank की जितनी वी branches है उसको add करके लगाईएगा ठीक है लोन आपके उसने partnership हमने को security issue नहीं करी बस loan लिया उसने जब वो आपको interest pay करेगी तो वो limit लगाईगी 5000 ठीक है Lower rate of TDS applicable है कि हमने पढ़ लिया 197 और 197 यह का फायदा आप ले सकते है no TDS in the following cases इसको important लिजेगा यह बहुत इसमें से भी कुछ पॉंच बता दूंगा वो ज़्यादा ठीक है कुछ cases में interest TDS deduct नहीं होता कग अगर एक partnership firm अपने partners को interest pay करते हैं कि आपको पता है कि partnership firms में हम देखते हैं कि partnership firm अपने partners को interest on capital पे गरती है ठीक है उस case में TDS नहीं लगेगा तो interest by a firm to its partner मैंने अभी जो example लिया था वो मैंने क्या खा था वो आप आउट्साइडर है आपने किसी partnership firm को loan दिया क्या आप महां के partner say the answer is no तो जब वो partnership firm आपको किसी outsider को interest pay कर रही है तो TDS लगा देगी पांससाइडर की limit हो तो उस case में 40,000, 50,000 अरे वो bank cooperative bank boost office के लिए है ठीक है समझ रहे है सब लोग ओके partnership firm अगर अपने ही partners को अगर वो interest pay करती है तो TDS के section नहीं लगेगा बहुत important है ठीक है तो यह इस first point को जाज़ी important बाद है deposits notified by central government अगर central government deposit को notify कर देती है कि इसके उपर TDS deduct नहीं होगा जैसे कि इस बार इस बार की statutory update में आ रहा है वो सकते आपके पास जो नोट्स हो ना वहाँ पर ना लिखा हुए तो प्लीज वहाँ पर यह लिख दीचेगा no TDS on महीला सम्मान सेविंग सेटिफिकेट 2023 यह दो साल के लिए एक मोदी जी ने स्कीम चलाई है महीला सम्मान सेविंग सेटिफिकेट की इसके उपर वैसे तो इंटरस इतना बने गए निए दो लाख माक्सिम इसमें डेपॉलिट कर सकते हैं 7.5% के इंटरस्ट है और कर दी कि इसके उपर TDS deduct नहीं होगा ठीक है तो महीला सम्मान सेविंग सेटिफिकेट यह वर्ड याद रख लेगा ठीक है इसके उपर TDS deduct नहीं होगा दूसरा अगर इंटरस्ट पेड़ वाया अगर यह अपने मेंबर को इंटरस्ट पेड़ कर रहे हैं तो भी TDS deduct नहीं करेंगी I am not saying about cooperative banks I am saying about cooperative societies तो cooperative societies जब अपने members को पैसे पे करेंगी तो भी tedious draft नहीं करेंगी पर इसकी condition यह है कि यह बहुत बड़ी cooperative society नहीं होनी चाहिए इनका turnover लास्ट येर का था वो does not exceed 5 crore, 5 crore से यादा का नहीं होना चाहिए amount of interest is not more than 40,000 या 50,000 जो interest pay कर रहे हैं वो 40,000 या 50,000 से ज़्यादा का नहीं हो यानि कि वहीं उनके उपर limit लग रहे है ठीक है, बड़ अगर इनका turnover last year का turnover अगर इनका ज़्यादा था अगर लास्ट येर का turnover ज़्यादा था तो फिर ये TDS deduct करेंगी ठीक है, फिर ये TDS deduct करेंगी तीस्वी बात आ जाती है यहाँ पर interest paid under income tax याँ अब क्या होता है कभी-कभी for example हमें जब income tax का refund मिलता है कभी-कभी हमारे TDS के पैसे ज़्यादा चले गए advanced tax के ज़्यादा पैसे ले गए TCS के ज़्यादा पैसे चले गए तो हमें वह से refund बितता है और उस refund के उपर हमें income tax department interest भी देता है ठीक है, अब आप जानते हैं जब income tax अब देख मुझे बताओ PGVP याद करो, थोड़ा रिलेट करो उसको income tax एक पर ना इसको चेक कर लीजएगा छलो मैं यहाँ पर लिख दूँगा यह 5 करोड यह 50 करोड में खुद कन्फ्यूज हो गए हैं पर तो थोड़ा साथ इसको चेक कर लीजएगे इस लिमिट को मैंने 5 करोड मैंना इसको comment box में डाल दूँगा कि यह 5 करोड है यह 50 करोड ठीक है इस पर मैं थोड़ा आपको याद करा रहा था कि अगर आपको कोई income tax है income tax आपने pay करा है that is not allowed as an expense section 40 small a में लिखा था income tax आपका कोई expense नहीं मना जाता है इसी तरीके से अब income tax refund होता है तो आपके exam में क्या होग मिलता है आपको यहाँ पर penal account में credit side में मिलता है income tax refund income tax refund for example आपको 50,000 rupees का refund मिला और assesses का अपने penal account में ले गया credit side में यह income भी नहीं मना जाती क्योंकि income tax जब pay किया था वो expense नहीं मना गया था अब जब income tax refund हमें वापस मिलता है तो भी यह income नहीं मने जाती प्लीज इसको यहाँ से हटा दीचेगा अगर आपके penal account में credit है जब अपनी PGVP income निकाल दीचेगा इसको यहाँ से हटा दीचेगा और फिर कॉन से head में लेके जाएगा बहुस किसी भी head में मत लेके जाना क्यों क्योंकि हमारी income ही नहीं होती income tax refund हमारी income नहीं होती है यहाँ पर लिख रहता है एक और दीचेगा यह हमारी income होती है इसको प्लीज यहां से हटा दीचेगा पीजीबीप में आपका पीनलकाट में credit है इसको यहां से हटा दीचेगा और कहां पर लिएका इसको आयव ओस तो नहीं हो रहें income tax refund, जो income tax refund जो आपका पैसा आपको वापस मिल रहा है वो income नहीं होती बट जो extra पैसा मिल रहा है वो income होती है, simple बात है तो income tax, interest on income tax refund interest on income tax refund आपकी income होती है, और यह IFOS की income बनती है, और जब भी यह income tax department हमें यह पैसे pay करता है तो इसके ऊपर कोई भी TDS deduct नहीं होगा ये बाते यहाँ पर लिखे हुई है Interest Paid Under Income Tax Act जो Income Tax Act में जो Interest Pay होता है जिसी की Interest on Income Tax Refund TDS deduct मत करिएगा TDS deduct बिलकुल भी मत करिएगा clear हो रहे हैं खें काफी important है इसलिए मैं तोड़ इस पर time लगा रहा हूँ अभी मैं थोड़ी दिर में इसके questions पर रही जा रहा हूँ जो आपके पास exams में पूझे जा चुके है और लास्ट बात देखेगा Interest Paid to Bank Corporative Bank, Financial Institution LIC और Insurance Company अगर आप Interest Paid Buy लिखा है या 2 लिखा है 2 अब मुझे बिताइए मैंने किसी बैंक से लोन लिया, मैंने किसी बैंक से लोन लिया अब मैं उनको Interest Pay करना हूँ लेट से मैं पूरे साल में Interest Pay करना हूँ उनको 1 लाग रुपीस का अब section 190 और यह कहता है कि इंटरस्ट पे करोगे, Securities के उपर नहीं अधर दन Securities तो TDS डिड़क्ट करोगे तो मैं उनके उपर TDS डिड़क्ट करना सुचाता हूँ तो इन्होंने यहाँ पर मना कर दिया है जब कभी भी आप Interest Pay करते हो किसी बैंक को, कॉपरेटिव बैंक को Financial Institution को, LIC को या Insurance Company को TDS डिड़क्ट मत करना तो अगर आप कोई भी पैसा जब पे करते हो बैंक को, ठीक है It could be in the form of interest, it could be in the form of service fees अगरा processing fees होती है, loan fees होती है For example, मैंने loan लिया वो हमारे उपर, loan के उपर कोई extra processing fees लगा रहा है तो मैं अधर service fees उनको पैसा पे कर रहा हूँ इसके उपर भी TDS deduct नहीं होगा काफी ज़्यादे important point है यह आप से exam में पूछे जा चुका है ठीक है, तो अगर आप interest पे कर रहा हूँ किसको, bank को, cooperative bank को financial institution को, LIC को, insurance companies को TDS deduct नहीं होगा ठीक है चलो, अपना कुछ में question कराता हूँ अब निक सेक्षन आच्छा एक डिविडिन के सेक्षन भी है अब आप क्या करिएगा website पर आजएगा अगर आपने download कर लिया है ठीक है, अगर पहले का download है था तो मैं चाहूँगा कि आप दुबारा से एक बाव उसको download कर लिएगा, क्यूशन bank में तो आप आजएगा question bank पर ठीक है, download कर लिजएगा question bank, आपके download section में इसको मिल जाएगा आपको question bank, वहाँ पर आईएगा और सबसे पहले अब यह देखुँँ जो questions आते हैं आप इसे November 20 में कुछ question आया तो यह अलग-अलग sections के होते हैं तो generally अभी जो हमने sections discuss करें मैं उससे related questions कराना चाहूंगा तो सबसे पहले आजएगेगा आप question number 2 पर question number 2 पर आजएगे चीक है मैंने note करें है कि कौन बाल की question है साथ-साथ में हम discuss कर जाएगे question number 2 इस तरह के questions आपको मिल जाते हैं तो यह January 2021 में आया था ठीक है COVID के time पे लेट हुए था exam examine TDS TCS implications in case of following transactions briefly explaining provisions involved assuming that all the pays are resident assume करना है all the pays space कोन होता है जो receiver है who is resident है state the rate आपको rate बताना है कि rate से TDS का deduct होगा and the amount to be deducted rate भी बताना है amount भी calculate करना है कि कितना amount TDS का deduct होना है in case TDS TDS is required to be deducted या collected ठीक है अगर TDS collected के मतलब TCS के बारे में बात ही हो रही है बड़ evil question TDS कही है तो सबसे पहले हमें बताना है कि TDS लगेगा या नहीं लगेगा ठीक है लगेगा नहीं लगेगा लगेगा तो किस rate से लगेगा ठीक है और फिर amount भी बताना है कितना TDS का deduct होगा तो first point इस तरह की questions आपको यह बिल्कुल similar pattern चलता है TDS के questions के इस तरह की questions आपको भी पूछे जाते है तो यह exam का question है आपके तो लिखा हुए on first on first on first May 2023 ब्रजेश made three fixed deposit यहाँवा fixed deposit करा है ठीक है इंडिकेट हो गया यह section 194 A की तरफ ले जा रहा है ठीक है तो ब्रजेश ने FD कराई थी bank में ठीक है of nine months each of three lakh each तो तीन तीन लाख की तीन FD थी three lakh की एक FD तीन लाख की दूसरी FD तीन लाख की तीसरी FD और वो भी कितनी nine months के लिए कराई carrying interest of nine percent nine percent के interest था तो अकर आप three lakh के उपर nine percent 27,000 पूरे साल का पर हमें nine months का निकालने हैं क्यों क्योंकि nine months की FD लिखा हुए और यहां से भी 20,250 ठीक है अब हमें पता है जब बैंक से पैसे मिलते हैं तो हमें लिमिट लगानी है 40,000 रुपीज की यह अगर यह senior citizen है तो 50,000 रुपीज 15,000 रुपे की लिमिट लगानी है हमें ठीक है और वो भी अगर एक ही बैंक है अगर उसके अलग-अलग branches भी है तो हमें add करके देखना है अगर वो एक ही बैंक है तो हम एड कर देंगे और वो लिमिट ओविसली इस 20,20,20,60,000 से जादे ही जा रहा है यह तो बहुँ जादा जा रहा है तो इसको पर TDS इस डेड़क हो जाएगा ठीक है अगर यह अलग-अलग banks में branches अगर अलग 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 ए सेम बैंक की फर तो add होगा बट यह bank ही अलग अलग है SPI है, PNB है, ICICI है फिर TDS नहीं आएगा बट अगर यह एक ही bank है ठीक है अगर ब्रांचे अलग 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 है बट सेम बैंक है तो तो add करेंगा ठीक है फिर add करके फिर इसके उपर 10% निकाल दीचेगा अगर यह एक है तो 60,750 आजाएगा और इसका 10% बता दीचेगा 6075 का TDS रिडाक्त होगा पर देख लेते हैं भी कोशन क्या कह रहे है विद मुंबई ब्रांच, डेली ब्रांच और चंदिगर ब्रांच तीनों अलग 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 ब्रांच इस थी, किसकी थी, of CBZ bank, CBZ bank अलग अलग करना है या इंक्लूट करना है अब तुसरा टोटल करना हुगा है इसका, तो bank which has adopted CBZ, अब CBZ करा हुए तो सारी ब्रांच इसका आड कर देंगे, तो हमें पता है, पर FD mature हो रही है, 31st January 2024 को, जैसी आपको यहाँ पर पैसे मिलेंगे, या at the time of credit, जब भी बैंक कर करना ही पड़ेगा, ठीक है 10% और फिर आपको पता है कि CBZ प्रांच इसका बैकिंग सिस्टम है, तो तीनों को add करके देखना पड़ेगा, देखे क्या करेंगे फिरा, तो फिर आप add करेंगे, तो आपका टोटल जो interest बना था, वो 60,750 बना था, अभी हमने डिसकस किया, और क तो यहां पर आप 60,750 के ऊपर, आप 10% के TDS लगा दीजिए का 6075, यह वन खटा दीजिए, वन नहीं है, ठीक है, यह ऐसे होगा, ठीक है, 6075 के TDS रेड़ाटर, ओके, इसका second part देखते है, Mr. Marwa, age 80 years, 80 years के है, ठीक है, और question में अगर यह भी नहीं दिया हुआ कि resident है, non-resident है, तो हमेशा क्या मानते है, resident है, holds 8% saving taxable bonds, taxable bonds का नाम आपके TDS आए गए, यहां तो, ठीक है, और आपको पता है, 10,000 से जादा का, अगर आमांट आ रहा है, 10,000 से जादा का, आमांट आ रहा है, तो TDS रहा है, यहोंने 2,00, रुपीज, दुबारत देक पर पढ़ bonds, on 28th February 2024 को इनको interest मिला है, अब देखेगा, अब इनको जो interest मिल रहा है, पहले मुझे बताईए, यहां पर section bonds से लगेगा, 193 लगेगा, यह यह तो interest on bonds मिल रहा है, ना, securities है, यह तो 193 section लगेगा, ठीक है, तो section के number भी ना याद रहे न, पता है ना, आपको, कि 10% का TDS rate आए जाएगा, तो 2 लाग के उपर 8%, ठीक है, 16,000 हो जाएगा, और 3 लाग के उपर 7.75% निकाल दीचेगा, ठीक है, यह amount हो जाएगा, और total amount के उपर 10% लगा दीचेगा, क्योंकि हमें पता है, यह तो यहां पर कैसे करेंगे, second पे 2 लाग के उपर 8% taxable saving bonds थे, 3 लाग के उपर 7. 7.75% थे, तो इसको total करने के बाद आपके पास मिल रहा है, 39,250, 10% EDUS deduct हो जाएगा, section का number याद रहे तो और अच्छी बात है, section का number अगर याद ना रहे, जो की probability है, शायद ना रहे, कोई बात नहीं, institute को पता है यार, कोई बात नहीं, कितने साथे sections है, आप याद नहीं कर सक करते हैं, ठीक है, फिर भी अगर याद रहे तो अच्छी बात है, बट अगर नहीं याद रहे, तो 10% वाली बात है, तो इतना लिखके हैंगे ना, आपको अच्छे से number मिलेगे, पूरे number में बेचाएंगे, आपको, okay, third point पर आईएगा, two का third order कर लेते है, AG Private Limited took a loan of 50 lakh from Haridas, अब देखो, इन्होंने, AG Private Limited है, कम्पनी है, इन्होंने loan लिया है, 50 lakh से, कोई security issue नहीं करी, simple loan लिया है, it credited interest of 79,000 payable to Haridas during the previous year, 1920 and Mrs. AG Private Limited done over, इसको ना, previous year, क्योंकि इस्षय साल का था था ना, 2021 का, तो इसको ना, अपने हिसाफ से बना लेते हैं, ये 2020, 324 में है, ठीक है, हाँ जी, और इनका last year का turnover, 60 lakh, ठीक है, last year का turnover 60 lakh, और इस साल का turnover 46 lakh, सर, एक करोड से काम है सर, एक करोड से ज्यादा cut turnover तो नहीं है, आरे, आपको देखना नहीं है, वो एक करोड का और 50 lakh का turnover किसके लिए देखते हैं हम, इंडिविजिल और एच्वेफ के लिए, यहाँ पर पैसा कौन पे कर रहा है, यहाँ पर पैसा पे कर रहा है, एजी private limited, यह तो company है, तो company के लिए तो last year का turnover देखते रही है, कोई भी company अगर आपको interest pay कर रही है, firm pay कर रही है, फिर तो TDS के provisions लगी जाएंगे, और वो भी क्या limit रहती है यहाँ पर, पहले मुझे बताओ, यह interest on securities है, other than securities है, other than securities है, तो 194 A रहेगा, कोई securities की दो बाते और A में limit होती है, अगर हमें bank, cooperative bank या post office पैसे देते हैं, तो 40,000 की या 50,000 की limit होती है, senior citizen or area के लिए, ठीके, other cases में 5,000 का, तो यहाँ पर जो आपको interest मिल रहे है, वो 79,000 रुपीस का मिल रहे है, ठीके, 5,000 वाई limit है, उससे ज्यादा मिल रहे है, TDS लग जाएगा, 10% के हिस उसके trap में मत फसिएगा, बोल दीजेगा, रजट सर से पढ़के आए, पता है, आपके सब कुछ, ठीक है, अगे, हाँ जी, तो 79,000 के उपर 10% EDZ कर लिएगा, कर येगा, 5000 से उपर, ठीक है, और question कर ले, fourth वाला पार्ट कोई और section है, वो में बाद में पता है, 194 DA, third का second part पर आएगा, third का second part, question number three, ये page आपका 11.2 है, ठीक है, third का second part, Indian bank sanction and disburs a loan of 12 crore to be limited, अब एक Indian bank है, उसने loan pay करा, उसने loan दिया, किसको be limited, अब interest कौन पेई करेगा, be limited, अब मुझे बताओ, be limited, Indian bank को interest देगा, अब मैंने आगे का नहीं पढ़ा है, बट सिर्फ इसनी line पढ़के, मुझे थोड़ा सबस्वाद समझने आ रहा है, कि यहाँ पर be limited interest pay करेगा, Indian bank को, तो क्या tedious deduct करेगा, ता answer is no, क्योंकि अभी हमने exception पढ़ी थी, अगर हम पैसा pay करते हैं, अगर हम पैसा pay कर समझनों, आपका आदे से ज्यादा काम तो हो गया, ठीक है, जल्दवाजी में, बहुत ज्यादा जल्दी मत करिएगा, कि कोशन को आदा अधूरा पढ़ रहे हैं, ठीक है, कई बार क्या होता है, फिर उसके हमें और extra time देना पढ़ता है, हमने कोशन नंग से बढ़ा नहीं प्रोसेसिंग दे लोन अप्लिकेशन, नहीं जी नहीं, हम TDS इसके उपर लगाएंगे ये नहीं, क्योंकि हम ये पैसा किसको पे करें बैंक को, जब भी हम अपने बैंक को, कॉपरेटिव बैंक को अगरा को पैसा पे करते हैं, तो TDS करेंगे, हम नहीं करेंगे, like on interest, या फि question number 7-1 पर, 7-1 पर आईएगा, थोड़ा सा time लग रहा है हमारा इस chapter पर यह हमारा अच्छे से हो जाएगा chapter, 7-1 पर आईएगा, ठीकि मैं questions के साथ में directly discuss कर सकता था बट मैं चाहता हूँ कि आपको maximum benefit हो जाए, ठीकि कोई problem ना है, आपको इस class के बाद ना, सारे questions भी हम साथ- कोई tension ही ना रहा है, TDS, TCS हम चाहिए next lecture में कर लेंगे, आज हम TDS करेंगे, okay, question number 7 पर आजेगे, 7-1, briefly discuss the provision of TDS, हमें TDS के बाद हम बताने, ठीकिक है, यह कौन सा question है, यह है, आपके mock test paper number 2 का, May 2022 का है, तो मैंने सारे questions भी हम discuss कर हो, जो MTP, RTPs और आपके past years में आए हुए, इ Mr. Kamlesh, a resident individual, age 65 years, ठीक है, senior citizen, has maintained two FDs in two different branches of ABC, तो वैसे ही question है, simple, ठीक है, अब देखो, इसी bank की दो अलगलग branches ने, आप इसको add कर सकते हैं, तो यह आप कर सकते हैं, ठीक है, डूपलीकेस हो जाएकर में दुवार बताऊंगा, तो आप देख लेना, अगर total amount कित से जाता आना एक ही bank की अलगलग branches, ठीक है, तो यह question कुछ 193 और 194 एक है थे, अब हम आगे बढ़ते हैं, यह sections important रहेगा, please अपनी important की न लिस्ट बनाते रहेगेगेगा, इंपोर्टन की न लिस्ट बनाते रहेगेगेगा, तो यह जो section है न स्पेशली, section, section आपका, 194 यह एक important section है आपका, ठीक है, 193 और जाद ही important, 194 एक है, ठीक है, इसको जादा ध्याब देता है, अब हम पढ़ते है, dividend वाला section, छोटा सा section है dividend का, 194, TDS on dividend, जब कभी भी, simple section है, 10% का TDS, खरेट लागेगा, resident shareholder, non resident shareholder को मिलेगा, तो वो 195, section जाता है, वो हमारे से levels में नहीं है, अभी, final level जब एक क्या, dividend रुपनी कों करेगा, companies, ठीक है, जो अमारी इन क्पनी दो हमें dividend pay करेंगी, तो TDS 10% का TDS direct करेंगी, तो foreign company का TDS, क्या foreign company तो TDS direct नहीं करेंगी, ना, इंडियन क्पनी करेंगी, तो इन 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 गमीज, जब आफे लेकरेंगी, और अगर ये dividend का amount 5000, तो से लिए आपको एक्टिर्बूट नहीं मिलता है पर एक तरीके से असे असे डिस्रीबूट होते है उस समय भी टीडिया स्टीडूक्ट होता है इसलिए आप टाइम दिस्रीबूशन लिखा हुए अगर इसी से बिलकुल रिलेटेड मिलता है एक सेक्षन है है 194 के हम 194 के आगे बढ़ेंगे बिल्कुल सेक्षन है और वहां पर बाते करते हैं अगर मुचल फंड से डिविडियंड मिलता हूं इंकम बोलते हैं कुछ लोग डिविडियंड भी बोलते हैं उसको तो बिल्कुल सेम कंसर्ट मिलेंगे 10 परसन का रेट मिलेगा पांच सार के मिलेगे 194 के में जब 194 के अभी थोड़े देर बात आऊंगा तो बता दूंगा देखो बिल्कुल सेम है और वो मुचल फंड से जो इंट्रस्ट मेला है ठीक है यह हो गए डिसकस अब आ जाते हैं जो क्याजूल इंकम वगएरा होती है उसके ओपर टीजिस का रेट्स क्या हो काया आप एक काम कीजिए आपना इस वीडियो को यहां पर पोस करके 10-12-15 मिनट का ब्रेक ले लीजिए उसके बाद रेजूम करके आ चाहिएगा तो आप 10-15 मिनट का ब्रेक लीजिएगा फिर आगिएगा अब ये जो सेक्शन से हैं 194B और एक निया सेक्शन आ है और डबल बी डबल भी पुराना सेक्शन था ये तीनों ही सेक्शन में कॉमन बात ये है कि में लिए casual income से related sections होते हैं और यहां पर 30% का TDS का rate लगेगा तो 194B होता है winning from lottery, crossword, puzzle, game show, betting और gambling से अगर आपको income मिलती है तो जो भी organizer है जो आपको income पे करेगा वो 30% का TDS का deduct करने वाला जैसे आप KBC से for example जीते थे पैसे 10 लाग तो 30% 3 लाग रुपीज TDS deduct करने वाले और यहां पर lower rate का भी कोई इसमें यहां पर facility नहीं रहती है क्योंकि आपको पता ही casual income बगेरा पर, windfall gains बगेरा पर कोई इस तरह की deductions भी नहीं मिलती है तो आप यहसे नहीं कह सकते हैं कि मेरा TDS deduct मत कीचे है फिर आप AO से जाकर application के लिए demand नहीं कर सकते हैं तो इन तीनों sections में ऐसा कुछ भी नहीं होता सीधा 30% का TDS आपका deduct हो जाता है पहले सोनी entertainment television जितना भी पैसा पे करेंगा 30% का TDS लगा देगा important बात यह है कि अगर वो आपको price जो मिल रहा है वो in kind मिल रहा है या फिर partly in cash partly in kind मिल रहा है तो let's say अगर आपने कोई lottery जीती और वहाँ से आपको ए car मिल गई तो for example वो car 20 lakh rupees की car है वो आपने जीती तो इसका TDS कैसे deduct होगा अब ऐसे तो नहीं है ना कि car के tires उठा कर deduct रख लेगा कि tires को हम रख लेते हैं वो हम government को deposit करा देंगे बाकी का other car जो उसका उपर का body है वो आप ले चलिए तो ऐसे तो नहीं हो सकता तो उस case में क्या करते है जैसे कि for example आपने वो car जीती तो आपसे बोला जाएगा कि 20 लाग रुपीज की car है इसके ओपर 30% का TDS जमा होना है 6 लाग रुपीज क्योंकि इन kind में तो हम TDS डिटक नहीं कर सकते फिर जो winner है उससे बोला जाते है कि आप ना हमें proof लागते दीजिए कि पहले आप इसका text जमा कराएगे फिर हम आपको ये car release करेंगे तो क्या होगा जिसे अगर ये आपकी family में किसी ने car जीती है आप ही ने जीती तो हम आपसे ये बोलेंगे कि आप उपना एक काम कीजिए 6 लाग रुपे deposit करा देजिए और उसका जो जब आप deposit कराएगे जो bank का चलान होगा वो हमें ऐसा proof दिखा दीजिए कि आपने पैसे deposit करा दीजिए ह हम तभी है ये कार आपको release करेंगे तो यहां पर यह लिखता हुए कि अगर winning in kind है या पार्ट लीन काइन पार्ट लीन cash है तो हम total amount के उपर TTS जाना चाहिए था बट हम TTS deduct नहीं कर पाते है क्योंकि kind में चीज़े जा रही है तो हम we assure कि इसका पहले टेक्स जमा हो गया है हम हम सारी formalities पूरी करेंगे evidence लेंगे आपसे किस कर टेक्स जमाह आपने करा दिया तब ही हम आपको यह कार release करेंगे है ठीक है और तीसरी important बात है कि यहां पर जो threshold limit रहती है वो 10,000 रहती है 194 B में भी और 194 BB अच्छा डबल भी क्या होता है वो simple section है बिलकु similar sections है 194 BB होता है कि अ at the time of payment जब भी आपको payment मिलती है आप the time of credit नहीं है at the time of payment ही आपको EDS deduct हो जाएगा आपका और वो 197, 197,197,197 की कोई facility नहीं मिलेगी बिलकुल same ditto बिलकुल same concept है अब आपका question यह आ जाएगा सर अगर एगी concept है तो एगी section कर दीज़े ना फालतु में हमारे उपर डबल डबल बोच बनाए हुए 194B और यह डबल भी तो पहले ही क्या होता था actually पहले ही हाँ पर लिमिट 5000 की रहती थी उसमें 10,000 की थी इसलिए वो अलग-अलग sections थे पर बाद में इसको भी change कर दिया 10,000 ले आए but sections अभी भी अलग-अलग है ठीक है अब मैं बातें करूंगा आपसे जो बारतें भी है तो जो लोग online gaming से पैसे कमाते हैं उसके उपर भी TDS लग जाएगा 30% का TDS rate रहेगा यहाँ पर दो important बात हैं कि TDS डिड़क्टर कब करेगा तो जो भी वो एप को organize कर रहा है जो भी वो एप ने organize कर रहा है फॉर एक्जापल dream 11 वो game show वाले लोग है वो लोग आपके TDS डिड़क्ट करेंगे दो डाहिं पर जब जब आप यहां से पैसा विड्रॉ करेंगे तब आपके पैसे डिड़क्ट किये जाएंगे या फिर end of the year भी अगर आप ऐसा विड्रॉ नहीं करते हैं बाट end of the year हम देखते हैं कि आपकी कुछ net winning होती है अब यह net winning का concept क् मिलेगा 30% TDS करेगा और net winning, यह net winning का concept क्या होता है, simple concept है net winning का, for example आपने dream 11 app अपने phone में download करेंगे, ठीक है ऐसा करना मत ठीक है, it's a sort of gambling, but सिर्फ मैं example दे रहा हूँ, कि लोग जो इस तरह कैसे करते हैं, तो अगर for example उसने dream 11 app download करेंगे और उसने अपना wallet में पैसे पहले load कर करने पड़ते हैं, तभी आप वो game खेलेंगे, इस तरह एक तरह की gambling है, तो आपने 10,000 rupees का पैसा deposit कर दिया, अब हो सकता है कि पूरे year end तग आप ऐसा करते रहे, आपने सिर्फ एक ही बार पैसे 10,000 rupees deposit किये थे, आपने इससे कोई पैसे withdraw नहीं करें, आप game खेल रहे हैं, यतने वैसे हार रहे हैं, और for example end of the year, end of the year आपके पास इस wallet में 1,00,000 rupees हो जाते हैं, ठीक आपने सिर्फ एक ही बार deposit किया था, एक ही बार 10,000 rupees किये थे, और end of the year आपके पास 1,00,000 rupees हो जाते हैं, तो आपकी net winning कितनी होती है, 90,000 rupees, तो end of the year, dream 11 वाले लोग हैं, वो आपका TDS कर लेंगे, 90,000 rupees के उपर, 90,000 rupees के उपर, सीधा-सीधा 30% लगा देंगे, 90,000 उसा net winning, net winning कैसे हो, कैसे पता चलिए हमें, जो भी closing balance था, उसमें से minus deposit कर देंगे, तो आपका पैसा था, तो आपने extra पैसे जितने earn करें, आपके wallet में कितने पैसे हैं, 1,00,000 तो आपने 10,000 आपक तो 90,000 rupees आपकी net winning हो जागी है, अब अगले साल कैसे होगा, अब इस साल लग गया, अगले साल आपके जब opening balance देखेंगे, तो 1,00,000 rupees आपके opening balance में देखेगा, ठीक है, पहले last year का में दुबार लगी जाता हूँ, last year आपने 10,000 से शुरुआत की थी, और आपके year end पर आते ठीक है, तो 90,000 आपकी net winning की, कैसे निकाला, closing balance माइनस जितना भी आपने deposit हिया, अब यहाँ पर क्या होगा, 1,00,000 rupees यह आपको opening balance था, इसके उपर तो already TDS वगेरे जा चुक है, अब आपने इस साल भी कुछ पैसे withdraw नहीं कर रहे है, मालने आपने कुछ पैसे withdraw नहीं करा, अस तो लेट से उसके year end पर, year end पर उसके 3,00,000 rupees हो जाते हैं, तो अब net winning कितनी होगी, कैसे निकालेगा, निकालेगे कि आपने closing balance माइनस जितना भी opening balance था, वो करिएगा, ठीक है, आपकर चलिए हो सकता है, मैं इसमें एवे जूम कर लेता हूँ, कि आपने 1,00,000 rupees को opening balance था, और इसका मतला आपकी net winning कितनी थी, closing balance, minus opening balance, minus जितना भी आपने deposit कर रहा है, वो minus कर देंगे, इसके उपर 30% का DTS आ जाएगा, ठीक है, दूसरी बात, अगर जब-जब आप withdraw करेंगे, तब भी आपका पैसा, ठीक होता है, ठीक है, जब-जब withdraw करेंगे, आप देखो, इसका मैं देता हूँ आपको, let's say, किसी भी असे थी रहें, first time अपना, मैं मान देता हूँ, ये previous year है, 2023-24 है, इसका opening balance का मानेंगे, opening balance होगा, first April, 2023 को opening balance nil था, क्यों, क्योंकि उसके पास कोई app, smartphone में नहीं थी, उसको पता चलता है, कहीं पर जूनिया जुलाय में, कि यार, dream 11 जैसी को कोई app है, उसको इस तरह की कोई app download कर लेता है, ठीक है, तो let's say on 15th of September 2023 को, वो पहली बार ये app download करता है, और उसको पता चलता है, इस तरही के से भी हम लोग game खेल सकते हैं, और वहाँ पर ये अपने wallet में पैसे load करता है, 20,000 पीस, 20,000 पीस उसने load किये, अब उसने during this year, पैसे इसमें से जीते, कुछ हारे, कुछ जीते, कुछ हारे, let's say on 1st of February 2023 को, ये अपना balance देखता है कि उसने कुछ कुल मिलाकर उसके wallet में पैसे हो चुके है, 90,000, उसके 90,000 रुपीस wallet में हो चुके हैं, तो वो क्या करता है, उस 90,000 रुपीस में से, 90,000 इसमें wallet में थे, बट यहा करते हैं, 90,000, 70,000 की winning हो चुके है, बट अभी क्या करता है, वो कहता है, मैं अभी और खेलूँगा, बट यहाँ पर वो withdraw कर लेता है, 1st February को withdraw कर लेता है, let's say 50,000 रुपीस वो withdraw कर लेता है, 90,000 उसका balance था, ठीक है, बट वो 50,000 रुपीस withdraw कर था, उसका balance कितना बच्चेएग अभी को अपना wallet का balance देगा था, वो 90,000 रुपीस था, उसमें से 50,000 रुट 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 तो यहां पर आपने पैसा किया, विड्रॉप किया, 50,000, माइनस जितना भी आपका ओपनिंग बैलन्स था, माइनस जितना भी आपने डिपोजिट करा था, इसको बोलते हैं, नेट विनने, तो दिस उस कॉल नेट विने, ठीक है यह क्या है 50,000 रुपीज विड्ट्रोग अगर आप लिखना चाहते हैं एक formula तो याप मत करना और लॉजिकल समझ सकते हैं आप लोग ठीक है लिख लीजे एक बार पकर आप लॉजिकल समझ सकते हैं कि जितना भी विड्ट्रॉज किया के इसमें से जितना भी आपने ड तो यहां पर 30,000 के उपर आपका TDS लग जाएगा कितना 30 पर सब्सक्राइब कब जैसी आप यहां पर पैसे विट्रॉड तरेंगे अभी भी आपके पास 40,000 के बैलन्स था फिर अभी आपने गेम खिलना शुरू का वहाँ पर कंटीनिव रखा और इस साल आपने अब कोई और विट्रॉल नहीं किया अब 31st मार्च इयर एंड को आपने देखा इयर एंड को आपने देखा कि आपका यह बैलन्स हो गया वन ला के लिए अपने प्र्मायरंट के लिए एक सेक्शन मता कर फिरफ आपस आजाएंगे तो यहां पर आप हम कैसे खरेंगे जो भी आपका एंड पर भी आपका वो कंपनी ड्यच रिट्रेक्ट करेगी, जितना भी आपका closing balance था, closing balance, फेलो आपकी net winning निकालेगी, कि आपकी net winning कितनी हो थे, closing balance, प्लस जितना भी आपने withdraw किया था, वो भी आपके net winning थी, minus, minus, जितना भी पार्षा आपका opening balance था, minus deposit, तो closing balance था, आपके पास amount 1 lakh, इसमें से आपने withdraw भी किया था, how much, सर्क 50,000 withdraw किया था, 50 से था, minus opening balance is the zero, deposit कितना किया था, 20 से, कितना बताईए, सर्फ 1 lakh, minus, सर्फ प्लस 50, minus 20, जितना अगया, 1 lakh 30,000 रुबीज आपकी net winning, already वो last time कितना TDS, कितना amount कि ओपर TDS रिड़क्ट कर चुके थे, सर्फ 30,000 के उपर already TDS रिड़क्ट हो चुका था, यानि कि अब आपकी जो total winning थी, यह पूरे साल के winning आगया आपकी 130, इसमें से already अगर आपका कुछ पैसा withdraw हुआ था, तो 30,000 के उपर already आपका TDS जा चुका था, इसका मतलब 1 lakh रुपीज के उपर आपका TDS और चाहेगा, यहाँ पर closing balance में, 1 lakh रुपीज के उपर TDS और चाहेगा 30%, यानि कि 30,000 रुपीज का आपका TDS यहाँ पर और चला हुआ था, पहले कितने के उपर गया था, 30,000 के उपर 30%, 9,000 के TDS यहाँ पर deduct हुआ होगा, यहाँ पर 1 lakh के उपर 30%, 30,000 का यहाँ पर deduct हुआ, पहले कितना हुआ होगा, 9,000 और अब होगा है 30,000, एक पर मैं इसको reconcile करा लेता हूँ, पहले मुझे बताइए, कि इस वेक्ती ने total कितने पै पैसे earn करे, उसने February तक सर, उसका balance 90,000 हो गया था, यानि कि यहाँ पर उसने पैसे earn किये, यहाँ पर उसने पैसे earn किये 70,000, ओके, agree है, ठीके, 20,000 से शुरुबात की थी, February ने उसका 90,000, यह मैं आपको reconcile कर रहा हूँ, इस exam में करना नहीं होगा, पर फिर भी आप इस formula को यानि कि 70,000 तो उसने यहाँ पर कमाया था, earn किया, 70,000 यहाँ पर earn किया, उसके बाद उसका balance यहाँ पर हो गया था, 40,000, ठीक है, 90,000, इसमें से उसने 50,000 रुबीज विड्रॉ कर लिए थे, balance 40,000 हो गया था, यहाँ पर मैं यहाँ लिखा, उसके बाद यहाँ पर उसका closing balance February से लेकर March तक उसका balance हो गया, वन लाक, यानि कि यह 40,000 increase होकर वन लाक हो गया, इसका मतलब इस period में उसने कितना कमाया, 60,000 सर यहाँ पर उसने आए, ठीक है, पूरे साल में अगर देखा जाए, तो सिर्फ उसने 20,000 रुपे लगाए थे, 20,000 रुपे deposit किये थे और उसने प लिए अनकरे है, मुझे बताओ क्या हमने वन लाक, 30,000 पर TDS डिटक कर लिया, रान सर इस यह सर, शुरू के 300,000 पर हमने यहाँ पर कर लिया था, और एक लाक पर हमने यहाँ पर कर लिया, वन लाक, 30,000 के उपर 30%, प्लीज बताएगा, वन लाक 30,000 के उपर 30%, कितना आता है, 39 39,000, क्या 39,000 का TDS जा चुक है, इस सा, आंसर इस सर, 9,000 का TDS यहाँ पर गया था, 30,000 का यहाँ पर गया, ठीक है, तो मैंने यह शॉट में आपको बताने की कोशिश करी, I believe यह बात समझ में आयोंगे, सिंपल बात है, अगर आप इसको नोट करना चाहें तो नोट कर सकते है यहाँ पर मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ, आप इसको नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं, इतना डेटेल में एक्जामनर आप से पूछेगा नहीं, बढ़ आपको पता होना चाहें कि यह सेक्शन क्या कहता है, कर लिए इसको, अब आप फ्रीज कर लिचे वीड आपको यहाँ पर आपके स्टेडी में या फिर मैंने भी आपको नोट में दिया हूए नेट विनिंग का फॉर्मुला, फॉर्मुला याद करने की जरूरा थीक है, सिंपल करिये न, जितना भी उसने यहाँ पर closing balance है, plus withdraw किया, minus opening, minus deposit, क्योंकि देखो, opening और deposit तो उसकी income नही किया, opening और deposit मैंने यहाँ से minus कर दिया, तो simple logical है, जितना पैसा उसने earn किया, ठीक है, और अगर इतना पैसा उसने पूरे साल में earn किया होगा, पर यह देख लीजी कि आपने कोई पहले amount के ओपर TDS already deduct किया हुआ है, तो उसको minus कर दीजीए, यह पूरे साल की earning है, तो जब deposit withdraw किया था, अगर आप पहले से deduct कर चुके हैं, तो उसको minus करने के बार, बाकी के remaining amount पर TDS deduct कर दीजीए, ठीक है, थोड़ा समय, I know कि मैं यहाँ पर थोड़ा सा जल्दी चला गया, तो I believe यह बात समझ में आ गई होगी है, आथको, ओके, 194 BA winning from online games, तो कौन deduct करता है, TDS deduct कौन ह responsible for paying income by way of such winning, जो भी यह, जिसे dream 11 जिसी है, वो TDS deduct करती है, resident person या non resident person, कोई भी हो सकता है, TDS करें 30% ही रहेगा, on net winning, ठीक है, net winning, lower rate applicable नहीं होता है, और जैसी वो आप पैसा withdraw करते है, तब भी TDS deduct होगा, और अगर आप पैसा withdraw नहीं करते है, तो year end पर तो हो गई होगा, ठीक money की फॉर्म में नहीं मिला, in kind की फॉर्म में मिल रहा है, कि कुछ apps ऐसी होती है, कि वहाँ पर आपके credits, token, कि किसी भी नाम से जान सकते हैं, उसको वहाँ पर points इखटे होते हैं, फिर आप उस points से कुछ चीजे ले सकते हैं, ठीक है, कोई for example, आपने किसी भी, उससे कोई in kind मे खटे होते हैं, तो अगर वहाँ से आपको उस particular gaming apps है, अगर आपको ऐसी चीजे मिल रहे है, तो फिर TDS कैसे deduct करेगा, deduct same concept रहेगा, वो make sure करेगा, जिसको यह पैसे मिल रहे है, वो उसका TDS, इसका deposit करा देख खुदी, कैसे deposit कराएगा, वो अपना advanced text की through deposit कराएगा, और वहा आपर अपना चलान शो करेगा, कि boss मैंने यह अपना text जमा करा दिये, तब ही हम उसको यह पैसा release करते हैं, ठीक है, this was 194 BA, तो यह amendment थी, इसलिए मैं थोड़ा सा आपको बता लिए उसके बारे में, although, कि इतना जासे detail में जितना वैने बनाया है, उतना नहीं आएगा, बढ़ फिर भी आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से इसके वो TDS जाता है, काफी important section है, अगला 194C, 194C पर आप देखे कि काफी questions आते हैं, मैं भी आपके साथ नो कुछ, मैं आपर कुछ 3-4 questions डिस्कस करने वाला हूँ 194C के साथ साथ, और यह बहुत easy section होता है, यह होता है 194C, ऐस सियाद किजिए C for contract, ठीक है, तो जब कभी भी assessi किसी को contract देता है, तो वो TDS deduct करेगा, ठीक है, तो पैसे किसको मिल रहे हैं, जो contractor है, उसको पैसे मिल रहे हैं, फिर एक इस तरह की हो सकते हैं, यह construction contract भी हो सकते हैं, यह other than construction contract जैसे अगर मैंने किसी से advertisement कराया है, ठीक है, किस किसी से मैंने supply of labor, अगर मैंने किसी से labor लिया, या फिर कोई भी मैंने किसी तरह का ताम उससे कोई job work कराया है, वो contract होता है, उसके उपर TDS का rate क्या होता है, 1% होगा या 2% होगा, यह depend करता है, जो contractor है, जो receiver है, वो कौन, अगर receiver एक individual है, हुए है, तो 1% का TDS जाता है, अगर other cases में 2% का TDS रहेगा, ठीक है, rate of TDS, अगर वो contract pay, पे कौन होता है, जो receiver है, अगर वो जो यानि कि contractor, वो एक individual है, हुए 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 पे तो 1% का TDS, other than individual हुए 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 तो 2% का TDS जाएगा, ठीक है, जब कभी भी आप किसी को payment करेंगे, अ प्रोफेशन कर रहे हैं तो 50 लाइक रुपीज से जादा है तभी आप TDS रिजाक्ट करेंगे ठीक है और यहां पर हम पर्सनल कॉंट्राक्ट के ऊपर नहीं करते यह आपके कॉंट्राक्ट रिलेटेड होने चाहिए आपके बिसमस यह प्रोफेशन से पर्सनल कॉंट्राक्ट अगर आप पैसा पही कर रहे हैं किसी भी कॉंट्राक्टर को या सब कॉंट्राक्टर दूसरे कॉंट्राक्टर को अगर पैसे लग जाता है यहां पर आपकी त्रेशोड लिमिट कर रहे हैं कि जो सिंगल कॉंट्राक्टर अगर आप दे रहे हैं तो 30,000 अगर वह बन लाग रूपी से उपर चला जाएगा तो यानि कि अगर आप किसी को कॉंट्राक्टर को पेमेंट करें 25,000 रुपीज की फिर आपने 20,000 की पेमेंट करें तो कोई भी पेमेंट 30,000 से उपर की नहीं जा रही है तो जैसे यह टोटल मिला कर बन लाग से उपर चला जाएगा फिर पूरे अमांट की उपर जो पुराना यह मेरे काफी सारे इंप्लॉईज है और निव यूश रोने वाले फर एक्जापल और मैंने उनको डाइरीज देनी है उसके उपर अपने कंपनी का लोगो प्रिंट कराना है तो अगर मैं किसी को कॉंट्राक्ट देता हूँ और मैं उनको बोलता हूँ कि मैं आपको डाइर अगर में उमको यह बोलता हूँ कि आप मेरे लिए ऐसी छर्ट केज欸 कपड़ा भी आपी का पड़ा भी आपर कॉंट्राक्टर को बोलता हूँ गपड़ा भी आपका डिजाइनिंग भी आपको करनी है לדगो भी आपको लगाना है तो फरचस्तों अपर तेडियो नहीं आता अगर मैं बोलता हूँ कि diary भी आपकी है इसके pages वगरा आप खुदी खरीदेंगे डाइरी वगरा मुझे बना कर देंगे मैं specification दे रहा हूँ तो मैं उससे डाइरी खरीद रहा हूँ उसके उपर फिर 194C नहीं आएगा वो तो purchase का contract रहाएगा अगर आप कोई work करा रहे है तो इसका एक basic concept क्या होता है अगर material मैं supply कर रहा हूँ मैं आपसे काम करा रहा हूँ तो वह एक work done होता है अगर material आपका खुद का है तो फिर हम TDS नहीं लाएगे तो अगर material मैं supply कर रहा हूँ या मेरा कोई associate supply कर रहा है तो भी इसको यह बोले जाते है कि इसके ओपर हम TDS लाएगे बड़ अगर material भी आप ही का है contractor का ही material है तो फिर हो purchase का contract हो जाता है यह बात और और आ की देख ले अबर अगरा पर एक school है, school को अपनी buss चलानी है तो इसको अपने students को pick or drop facility दे जी है तो school किसी vendors है bus vendor को hire करेगा वो बोलेगा कि हमें buss चाहिए तो हम उसका tedious result करेगे इसी तरह एक फार इसनापल अगर मैं फैक्टरी हूं मुझे अपना रॉमेटिल मंगवाना होता है तो मैं किसी गुड्स कैरेज वाले को थी कि महाँ पर मुझे बसे ने चाहिए तो मैं इस ट्रक वाले को हायर करूँगा और मैं बोलेंगा उसका आपको मैं आपको पैसे पही नहीं है बड़ गुड्स कैरेज के लिए अगर उनके पास उनके पास वो अगर अपना पैन नंबर फर्निश करते हैं कौन मुझे ट्रांसपोर्टर है गुड्स कैरेज का ट्रक वाला ठीक है बस वाले विक्ति नहीं ट्रक वाला पैसेंजर्स के लिए नहीं आएगा तो अगर मुझे अपना पैन सप्लाई करते और यह देकलेशन देता है कि उसके परबस पूरे साल में तन से जाधा वेहिकल्स नहीं थे दस से ज़्यादा ट्रक्स नहीं थे छोड़े वड़े ट्रक्स कैसे भी हो सकते हैं वो दस से ज़्यादा उसका ओनर नहीं था और वो अपना पैन नमबर फरनिश करता है फिर उस केस में हम TDS डिटक्त नहीं करते हैं ठीक है यहाँ फिर रिलेक्सेशन है इसके लिए गुड्स का ओंट्राक्ट दिया है ठीक है इसे मैं कुछ काम करा रहा है जैसे मैंने आपको बताया कि गुड्स कारेज के उपर पैसेंजर के ऊपर नहीं पैसेंजर अगर वो बस वाला रिक्ती बोले कि वो जो स्कूल बस चल रही है वो बस वोले विक्ति बुले सर मेरे पास तो सरफ 10 से जादा वेहिकल्स नहीं है तो क्या टीडियस नहीं आएगा नहीं उसके उपर तो आएगा यह रिलाक्स किसके लिए गुड्स कारेज वाटो के लिए तो अगर वो अपना पैंस अप्लाइशन करता है और साथ-साथ में अ मुझे आगे बताना है और जैसे मैंने यह बात करें कि आपको डिफ्रेंशेट करना पड़ेगा यह जो कॉंट्राक्ट है वो सेल और पर्चेस का या एक वर्ग डन का है तो यह कैसे पता चलता है अगर देखिए मैं ही कुछ रो मेटिल सप्लाइब कर रहा है तो यह वर्ग अगर कॉंट्राक्ट है तो 194C में नहीं आएगा हमारे पास एक सेक्शन 194M है अब हाँ पर में बाते कराना है तो मैंने दूसरे चारट अकॉंटेंट से बोला कि मेरा टेक्स ओडिट कर दीजे तो मैंने उसको कॉंट्राक्ट दिया है अगर वो प्रफेशनल नेचर है तो हम हम लोग अभी थोड़ी देर में बाते करेंगे 194J लगेगा उसके पर 194C नहीं लगेगा ठीक है और 194C में 197 का बेनेफिट अविलेबल होता है असेसिंग ऑफिसर से जो स्ट्रॉंग वाला सेक्शन है आपर अप्लिकेवल होता है वो कॉंट्राक्टर बोल सकता है कि सर मेरा TDS इस या दो डिड़क्ट नहीं होना यह कम हो डिड़क्ट होना है तो अगर वह असेसिंग ऑफिसर से जाग कर अप्रूवल ले आता है तो फिर हम उसका डिए डिट्स डिड़क्ट नहीं करेंगे एक कम रेट से करेंगे यह होता है 194C से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि बगेरे डिस्क्रस करने आप आजाएएगा मैंने नोट करा हुआ इसको फूर्द कुश्चन का सेकेंड पार्ट कुश्चन नम्बर पॉर्ड का सेकेंड पार्ट पराज के लिए कि अगर कि यह वननेटी पॉर एम का बजाएगा यार यह तो कि असी मैं खूंडिए रदेर्ट रविश tow wise टो उन ज्बर इन हूं पार ए erm तो कि अमनड फॉर्ड करने ऑल्ले सी पेन अच्यटी धूल का सब्सक्र्ट करें आप क्या है टूर्ड यह तो जर्डार्ट को तो यहां पर लग रहा है राहूल कर सकते हैं क्योंकि नास्ट करोड़ एक करोड़ से ज़्यादा है कः पर लग रहा है अगर है यह प्युकर अपर के फैन्ठ कर रहा है यहाँ तो पर से लग रहा है किसको पेवेंट कर रहा है अखिलेश को अखिलेश एक इंडिवीज्य है तो मुझे बताईए 1% का TDS का rate लगा जाएगा 194C है ठीक है 194C में लग जाएगा कितना हम पैसा पेई करने है 50 लाक रुपीज तो 50 लाक का 1% का TDS का rate लगा दीजेगा यहाँ पर 194C लग रहा है क्योंकि हम जो पेवेंट करना है हूँ परसनल भी नहीं है बिजनेस नेचर का है और हम एक इंडिविजुल है बड़ हम एलिजेबल हैंगे मारा लास्ट यर का टर्न ऊबर ठीक है अखिलेश को अखिलेश को जिसको पैसे मिल रहे हैं यह है कॉन्ट्राक्टर इस के उपरन पर चाहन नहीं करेगा जो पैसे पे अब आप आचाहिए, question number 8 पर, 8 का first part पर, question number 8 का first part, ठीक है, page number 11.5, आजाए ये जल्दी से, आगे हैं, ओके, state in brief, the applicability of provision of text deduction at source, the rate and the amount of text, ठीक है, December 2021 का question है ये, हमें बताना है कि TDS लगे का नहीं लगेगा, लगेगा तो किस rate से लगेगा, कितने amount से लगेगा, in the following cases, और इस तरह हम देख रहे हैं, first part, महेश पेड 6 lakh rupees on 15, 10, 23 to messers fresh cold storage private limited for preservation of fruits and vegetables, he is engaged in the wholesale business of fruits and vegetables in India, having a turnover 3 crore during the previous year 2020, अब देखो, पैसे कौन पे कर रहा है महेश, individual पे कर रहा है, क्या TDS लगा सकते हैं, हाजी लगा सकते हैं, इसका last year का turnover, 1 crore से या 50 lakh rupees से, as the case में भी ज्यादा था, business कर रहा है, यहां पर ये, 1 crore से ज्यादा था, हाजी, 3 crore था, उसका turnover लिखा भी 3 crore था, ज्यादा था, तो TDS लगा सकते हैं, किसको पैसे भी कर रहा है, sir इसने contract दिया storage का, ठीक है, 194C में TDS रेट कर सकते हैं, कितना करेगा, sir 6 lakh rupees के उपर, 1% या 2%, किसके उपर depend करेगा, sir individual है 1%, अरे नहीं, कौन होना चाह 2% का TDS करेग लग जाएगा, 6 lakh के उपर आप 2% लगा दी चाहेगा, 6 lakh के उपर आप 2% लगा दी चाहेगा, 194C में 12,000 rupees का, तो simple आप लिख सकते हैं, बिल्कुल अपनी लांवज में simple लिख सकते हैं, ठीक है, here the assessi's turnover of the last year was more than 1 crore, therefore assessi is liable to deduct TDS, at a rate of how much? 2% because the receiver, ठीक हैसे because the receiver is other than individual ratio, इसलिए 2% का TDS करेट लगा दी चाहेगा, और amount भी बताना है, देखो question ने साफसाफ लिखा था, TDS का rate बताओ, ठीक है, और amount में बताईगा, और 194C तो आप, C वाला तो आप याद रखेंगे, क्योंकि C for क्या होज़ता है, C for cat, यहाँ पर C for contractor याद रखेगा, ठ ठीक है, ओके, 9th question पर आईएगा, 9th का 1st part, ठीक है, मैं randomly बावर अलगल questions पर इसके ले जा रहा हूँ, क्योंकि यह उस section से related थे, question, तो यह आपके May 2022 में question exam में आया, इसके हम 9th के हम दोनों parts कर सकते हैं, हाँ, दोनों parts कर सकते हैं, discuss the tax liability of tax reduction at source under the income tax act in respect of the falling cases, ABC limited is a producer of natural gas, during the year it sold natural gas worth Rs. 26 lakh to a partnership firm, it also incurred 1,70,000 less freight for the transportation of gas, it raised invoice and clearly segregated the value of gas as well as the transportation charges, अब देखो, अच्छा कुछ है नहीं, tricky कुछ है थोड़ा सा, अब यह कहता है कि जो ABC limited है न, इसने कुछ natural gas बेची, किसको बेची, deep company को, ठीक है, deep company को इन्होंने कुछ natural gas बेची, तब यहाँ पर deep company क्या कर रही है, इस परचेस कर रही है, परचेस के उपर तो TDS नहीं लग कर रहे है, transportation, हम लोग जानते हैं कि transportation तो आता है, और invoice पर हमने इसको separate लिए दिखाया है, तो 170,000 को freight को अगर हमने separately दिखाया है, तो यह तो contract हो गया, तो 170,000 के उपर 194C आचाएगा, और क्योंकि जो पैसे हम पे कर रहे हैं, वो किसको पे कर रहे हैं, ABC limited को, जो receiver है, वो एक other than individual or HFA, तो 2% का TDS आएगा, 170 के उपर, 170,000 के उपर 2% का TDS आएगा, ठीक है, कौन पैसे पे कर रहे हैं, सर्फ deep company पे कर रहे हैं, यह लोग तो supply कर रहे हैं, हम इनको पैसा पे कर रहे हैं, तो पैसा कौन पे कर रहे हैं, जो पैसा पे करता है, वो deductor है, तो deep and company नहाँ पर पै थोड़ा tricky question था, पर प्रीज आपके लिए important exam में आज सकता है, कि यहाँ पर आपको देख रहे हैं आप लोग, कि यहाँ पर अलग-अलग, यह segregated था है invoice में, तो contract वाला जो amount है, वो अलग से लिखा हुए invoice में, तो आप यहाँ पर आराम से अपना 194C लला से है, ABC LLP paid job charges, देख receiver है, ठीक है, जो इसको पैसे मिल रहे है, तो किसको पैसे मिल रहे है, एक्स बैजेट, यह तो pay कर रहा है, पर receiver तो यह है न, और यह partnership firm है, 2% का rate आएगा, अगर आएका तो, हमारे सर, हम सर्फ इससे job work करा रहे है, TDS लगा लेंगे, ठीक है, क्या limit होती है सर, 30,000 होती है, single contract की, और अगर multiple है, तो 1 lakh total में, अब देखिए हमने इनको bill 1, पहले हमने इनको 30th April 2023 को 27,000 रुपीज पैग किये, TDS deduct नहीं होगा, क्यों 30,000 से ज्यादा का नहीं है, और 1 lakh से अगरे भी एग्रिए जादा नहीं है, second 25,000 रुपीज पै करें, 30,000 से जादा नहीं है, और अगर आप एग्रिएट करेंगे, अभी भी 1 lakh से उपर exceed नहीं करा है, थर्ड आपने पै करी, 28,000 रुपीज, यहाँ पर भी TDS मतलब आई है, क्यों क्योंकि यहाँ पर भी 30,000 से ज कर दी, एक तो यह 30,000 से उपर है यह, अब आप यह देखाएगा, क्या पूरा 1 lakh से उपर हो रहा है, पता चला, अगर आप add करेंगे इन सबको, तो 1 lakh से उपर हो रहा है, कितना और add करके, 27,25, 28, 1 lakh 12,000 हो रहा है, तो अब आप इस पूरे amount के उपर, यानि कि पुराने वाले amount के उपर, जिसके उपर TDS deduct नहीं किया था, उसके उपर भी आप करेंगे, आप 1 lakh 12,000 के उपर कितना, 2% से हम देख चुके है, तो 1 lakh 12,000 के उपर, जब आप इसकी payment करेंगे, और कब आप TDS deduct करेंगे, at the time of payment of credit, whichever is earlier, credit वाली बाते नहीं लिखी हुई, तो इसका मतब इस rate पर चाहिए, तो यह 9th question था है, एक और question कर लेते हैं, 11th का 3rd part, question number 11 का 3rd part पर आजाएगेगेगे, okay, 3rd part यह कहता है, this is page number 11.8, 11.8 पर आजाएगे, by virtue of an agreement with nationalized bank, ABC private limited है company engaged in catering business, अब देखो ABC private limited है catering company है, catering business करके, किसको यह services दे रही है, nationalized bank को, ठीके, nationalized bank को यह services दे रही है, nationalized bank जब इसको पैसे पे करेगा, catering के, TDS data करेगा, कितना क्योंकि जो receiver है वो एक company है, जो इसका मतब 2% से TDS जाएगा, catering business receive 60,000 पर month towards supply of food, water is next etc, during the office hours to the employees, discuss the TDS implication of this transaction, हाँ जी बिलकु लाएगा, ठीके, 60,000 की payment हो रही है, हर मंत की, 30,000 से जादा की TDS आएगा, हर महीने कितना TDS जाएगा, 60,000 का 2%, हर महीने इतना जाएगा, 60,000 का 2%, 1200 rupees, हर महीने जब इनको 60,000 rupees जाएगे, 1200 rupees का TDS लगा दीचेगा, पूरे साल में कितना हो जाएगा, अगर आप पूरे साल का देखना जाएगे, तो इन्टू 12 करिएगा, 14,400, पर मुझे बताओ कि पूरे साल के exact deduct होगा नहीं सर, जैसे जैसे पेमेंट कर रहे हैं, payment or credit, whichever is earlier, तो हर महीने payment कर रहे हैं, तो हर महीने TDS deduct होता रहेगा, ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे, तो हर महीने TDS deduct होता रहेगा, जब जब हम payment करेंगे 60,000 की, तो TDS deduct हो जाएगा 2% का, यानि की 1200 rupees का, जब पूरे साल का अगर आप देखना चाहेंगे, तो 60,000 into 12,00 पूरे साल का 7,20,000 rupees का, ठीक है, 7,20,000 का 2% divided by 12 कर लेना क्यों कि आप हर महीने payment कर रहे हैं, पूरा आप यहां पर show कर सकते हैं, ठीक है, तो हर महीने मैंने लिखा भी यह next page पर, कि 1200 पर मन्त आप TDS करते रहे हैं कि पूरे साल में आपके पूरे 14,400 हो जाएगे, समझ रहे हैं, okay, next section पर आजएगे हैं, यह था 194C काफी important है, अब commissions related तीन sections हैं हमारे पास, एक तो है 194D, एक है 194G और एक है 194H, तीनों section almost similar है, तीनों sections almost similar है, किनों section है, commission के लिए, commission के लिए, 194D की commission लगती है, तो अगर insurance, अगर हम एक insurance agent है, तो हमें insurance company commission पे करती होगी, क्यों, क्योंकि हम उनके लिए business लेकर आते हैं, तो यहाँ पर insurance agent, को जब पैसे मिलेंगे, तो TDS deduct होगा, कौन deduct करेगा, जो insurance company है, तो यहाँ पर हम commission की income देख रह ही आचाएगा, but other than lottery है, other than insurance है, तो general commission और brokerage के लिए, brokerage भी है आपर, commission और brokerage के लिए 194H आएगा, तीनों section समझ गए, commission से related में बाते कर रहा हूँ, तीन sections है हमारे पास, एक तो हो गया, commissions से related हैं, sections है, एक section होगिया, हमारे पास 194D, दूसर सेक्शन होगिया, हमारे पास 194G, और तीसर सेक्शन होगिया, हमारे पास 194D, 194D होगा, insurance commission का, अगर आपको insurance commission मिल रहे हैं, 194G हुआ, lottery commission का, अगर आपको lottery commission मिल रहे है, और 194H is other commission and brokerage, other commission and brokerage, जो आपको ये commission pay करता है, जिसे insurance commission कौन पे करता हूँ, insurance company, lottery commission pay कौन करता हूँ, जो भी lottery organizers होते हैं, वो लोग आपकी lottery commission pay करते हैं, lottery agents को, other commission कोई भी पे कर सकता है, कोई भी आपको अगर other commission, for example, मैं एक company हूँ, मैं अपने किसी commission agent को commission pay करता हूँ, तो मैं 194H में, क्या individual or HVF भी, for example, किसी individual का business है, for example, मैं एक sole proprietor हूँ, मेरा business है, तो मैं किसी commission agent को पैसे pay कर सकता हूँ, हाँ, कर सकता हूँ 194H में, बट फिर जहाँ पर भी individual or HVF की बाते आएंगे, कि तो वहाँ पर यह देखा जाएगे, कि हमारा last year का turnover कितना था, salary एक 192 एक ऐसा section है, जहाँ पर हम यह नहीं देखते कि individual अगर employer है, तो भी TDS data कर सकता है, उसका turnover कुछ भी रहे, बट बाकी जगा पर हम देखते हैं generally, कि आपका turnover कितना था, इसके भी कुछ exceptions हैं, यहाँ पर हम personal चीज़ों के उपर भी TDS लगाते हैं, हम आपके देखेंगे, जैसे 194 IA, IB है, 194 M है, काफी important sections है, वो भी, अभी हम discuss करेंगे, बट पहले भी हम commission वाला discuss कर लेते हैं, तीनों इस section में common बात क्या आई, commissions related sections हैं, दूसरी common बात क्या है, यहाँ पर जो threshold limit होती है, तीनों में 15,000 से जादा कि अगर आपको पूरे साल में commission मिल रही है, तब ही TDS आता है, 15,000 से जादा नहीं आ रही है, तो TDS नहीं आएगा, तीसरी, लास्ट बात होगी, TDS का rate रहे TDS आएगा, ठीक है, 194H में जो भी commission मिल रही है, 5% का TDS आजएगा, 15,000 से उपर रहेगा, 194D में अगर आप insurance agent है, तो आपको 5% का TDS आएगा, 15,000 से उपर रहेगा, but 194D में एक छोटा सा point और है, 194D में यह कहता है, जो agent है, अगर वो एक company है, तो 10% का rate रहेगा, ठीक है, जनर जिसके किसी भी company से कराती है, वो company उनको देती होगी commission, insurance commission, तो पर policy बजार के एक company है, तो उसका जो TDS डिड़क्ट होगा, वो 10% से होगा, पर generally 5% rate है, अगर यह जो agent है, insurance के case में वो एक company है, तो 10% का TDS आएगा, otherwise यह वाली बात है, जो तीनों में sections में applicable रहेती है, तो आप आप देखेंगे, the 194D होदा है, insurance commission का, ठीके, जो भी insurance company है, जब वो आपको पैसा पे कर रहे है, आप एक insurance agent है, resident, तो 5% के TDS करेट रहेगा, but अगर आप एक domestic company है, जिसे policy bazaar, आप policy bazaar आप note कर सकते है, I'm so sorry, तो अगर आप एक domestic company है, तो 10% TDS करेट रहेगा, at the time of payment, or at the time of credit whichever is the deal, threshold limit 15,000 की रहेगी, similarly बिलकुल 194G अगर आप देखेंगे next page पर, बिलकुल same बात है लिखें हुए है, 15,000 की threshold limit है, lottery की commission आपको मिल रहे है, 5% के TDS rate रहेगा, 194H है, other commission brokerage के लिए, तो अगर आपको कोई भी पैसा pay कर रहे है, कोई company पे कर रहे है, firm पे कर रहे है, किसी भी पे कर रहे हैं, तो उनका last year का turnover देखा चाता है, ठीकि last year का turnover देखा चाता है, 194H, important बात है याद रखेंगे, 194M में बहुत काम आएगी, 194M के तो बहुत questions आयों है, last years में, तो वो important रहे है section, तो बस याद रखेंगे हैं, यहाँ पर भी, 194H में 15,000 से उपर का payment अगर मिल रहे तो अब आपका TDS लग जाएगा, 5% TDS का rate रहेगा, simple है, sections, तीनो sections हो गए, 194D, 194G, और 194H, 15,000 तीनों में है, 5% तीनों में है, बढ़ा, insurance commission के लिए, अगर वो domestic company है, जो receiver है, वो जो agent है, वो policy बजार याद रखेगा ना, वहाँपर 10% rate आ रहेगा, ठीक है, 194, इससे रिलेट बहुत ज़्यादा, exam में बहुत ज़्यादा नहीं कुछ जाता है, बट फिर भी इतनी बात है, sufficient है, अगर में last year, में देखता हूँ, तो इसके उपर ज़्यादा questions नहीं मिलेंगे आप, ओके, एक section आता है, 194DA, 194DA, इसके उपर एक दो बार question आ चुके है, 194DA के उपर, कि अग अगर आपके पास, आपको life insurance policy का पैसा जब mature होता है, जब life insurance policy का पैसा mature होता है, in case अगर वो section 1010D में exempt है, फिर तो TDS नहीं आलेगा, क्योंकि अगर वो exempt है, तो TDS deduct करने की ज़रूद नहीं है, बट अगर वो exempt नहीं है, तब आपका TDS deduct हो जाता है, अब वो exempt क्यों नहीं हो उसका premium कितना था, अगर वो policy issue होई है, 1 April 20, 2012 से पहले, याद है मैंने आपको chapter 6 है कि जब मैं deductions करा रहा था, तब मैंने आपको यह याद कराया था बाते, तो अगर वो policy issue होई है, 1 April 2012 से पहले की, तो उसकम 20% की premium के limit लगाते थे, अगर वो अगले एक साल तक, 1 April 2012 से लेकर 31st March 2013 तक, एक साल तक, next एक साल तक, 10% की limit लगा जेते हैं, फिर एक साल के बाद income tax पर realize हुआ कि जो लोग disabled होते हैं, उनके policy का premium जाता जाता है, तो अगर 1 April 2013 से बाद की policies हैं, उसके उपर हम 10% का rate लगाते हैं, बट जो physically disabled लोग है, उनके लिए जर insured है वो, तो 15% का rate लगा तो यह policy exempt हो जाती है, बट अगर यह policy का जो पैसा था, जो premium थी, जो annual premium थी, किसी भी year की, अगर वो इस threshold limit से जादा की थी, तब आपकी वो premium जतना भी पैसा मिलेगा, आपको maturity पर वो taxable हो जाता है, तो यह बात मैंने यहां पर भी दुबारा से repeat करी है, but I understand कि क्योंकि मैंने आपको अच्छे से पढ़ाई थी, तो वो दुबारा से बाते repeat नहीं कर रहा है, ठीक है, आपको यह बात याद आ गई होगी, तो अगर यह policy first April 2012 से पहले की, मैंने आपर भी लिखा हुए, इसका premium 20% से जादा का था, तब ही taxable हो था, अगर 20% यह उससे कम का premium था, तो taxable नह लेते हैं, और 1 April 2013 के बाद, हम 10% लेते हैं, बड़ जो disable है, अगर वेकी जो insured है, तो 15% लेते हैं उसके लिए, और मैंने आपको तरीका भी बताया था, याद करने का, मैंने का था, इसमें सिर्फ एक ही date याद करना, 1st April 2012, पस यह date याद करना, इसी से ही आप पूरा build-up कर देंगे, इस से पहले वाली policies हैं, तो 20% लगाना है, इसके बाद वाली policies हैं, एक साल तक तो सभी policies के लिए 10% रहा, तो अब एक साल वाली बात इसी से build कर देंगे, एक साल तक तो सब के लिए 10% रहा, उसके बाद, ऐसे आद कीजिएगा, income tax को अपनी गलती realized हुई, एक साल क के बाद, उन्होंने क्या करा, जो disabled वाले लोगों के लिए 15% कर दिया, ठीक है, बाकी लोगों के लिए 10% ही रहा, तो अगर आपकी premium इस particular amount से जादा की नहीं जाती है, तो फिर तो जो पैसा मिलेगा, maturity पर exempt होगा, ठीक है, section 1010D में वो exempt है, section नाम अर्थ करने की जरूरत नह यह number उसका, बढ़ा, यह वाली बाते आपको पता होनी चाहें, ठीक है, बट अगर आपको यह जो पैसा मिल रहा है, यह ऐसी policy का मिल रहा है, जिसकी premium ज्यादा थी, फिर वो taxable हो जाएगा, तो जब भी वो आपको पैसे मिलेंगे, वो आपके taxable हो जाएगा, बट कितना taxable क करेंगे, जितना आपकी income होई है, income मतलब जितना भी आपको maturity पर पैसा मिला, minus, minus जितने भी आपने premium pay की होगी, वो तो आपकी expenses होए ना, एक तरीके से, जो आपकी net income होती है, उसी यो पर हम tax लगाता है 5% का, तो यह आपके 5% का tax लगता है, वो भी income component के उपर, income component कैसे निक करेंगे आएगा, ठीक है, तो एक और question है, जो मैं इसके साथ कराना चाहूँगा, question number 24, question number 24, question number 24 पर आचाहिएगा, question number 2, हम पूरा कर चुके थे, बस fourth part बचा था उसका, तो वो भी कर ले थे, this will be on page number 11.2 पर, Mr. प्रभाकर is due to receive 6 lakh on 31st March 2024 towards maturity proceeds of LIC, policy ली है, इन्होंने 1st April 2020 को policy लीती, 2020 को policy लीती, यानि यो 10% वाला rate लगाएगे, कोई disabled rate की बाते नहीं आई, 15% की बाते नहीं हुए, तो 10% का, ठीक है, इसका sum एशोर था कितना 5 lakh और इसकी premium जाती थी, वन लाक 40,000, मुझे प्रीज बताईएगा, तो गर समय शॉर्ट था है, इनका 5 lakh रुपीज का, ठीक है, 5 lakh रुपीज का समय शॉर्ट था, और इसकी premium जाती थी 140, ज़रा percentage में बताईएगा, सरी तो 1,040,000, divided by 5 lakh, 10% से जाता है, ठीक है, सिंपल लग रहा है, 28% है, वैसे भी सिंपल कर लिजिएगा, 5 lakh का 10% निकाल के देख लिजिएगा, क्या premium पचासदार से जाता है, तो आंसर इस यह से premium पचासदार से जाता है, तो इसका मतलब ये वाला पैसा taxable होने वाला है, ठीक है, तो इसक इतना भी आपने, यह आपको पैस, policy आपने कब शुरू की थी, 1st April 2020 को, तो 1st April 2020 को जब आपने policy शुरू की थी, तो इसका annual premium जा रहा था, 1 lakh 40,000 आपने ये premium दिया होगा, फिर एक साल के बाद, 1 4 2021 को फिर आपने 1 lakh 40,000 का premium दिया होगा, ठीक है, इसी तरीके से 1 4 2022 को आपने 140 का premium दिया होगा, 1 4 2023 को आपने 140 का premium दिया होगा, 1 4 2024 को तो नहीं दिया होगा, उसके से पहले तो policy mature होगा, यानि कि आपने इसके चार बार premium के पैसे भी दिये होगे, तो इसका मतलब, क्लियर है देखो, छोड़ा सा कुश्यन है, दू-ती लाइन का, बट रहो, जन्य और में इतनी premium पेकरी होगे, तो हमें 6 lakh rupees मिल रहे है, minus 5 lakh 60,000 rupees, ठीके 5 lakh 60,000 rupees का, यानि कि 40,000 के उपर हमारा यहाँ पर fixable होने वाले 5% से TDS का rate लगा दीचेगा, यहाँ पर देखे 40,000 के उपर 5% का TDS का rate लग गया, ठीके कि कितना amount आएगा, 40,000 का 5% 2,000 rupees का, यहाँ पर जो हमें पैसे मिल रहे हैं, वो policy 1010-D में exempt नहीं होगी, आपको जरूरत नहीं अगर आपको यह section का number याद नहीं होगी, simple यह वाद याद रख लिजिएगा, कि यह 10% से ज्यादा का हमारा premium था, इसलिए वो taxable होने वाली है policy, तो हमें मिल रहे है 6 lakh रुपे, अगर हमें 6 लाग रुपे मिल रहे हैं, तो 6 lakh के ओपर पूरा tax नहीं लगेगा, कितने के ओपर लगेगा हमारा income component के ओपर, तो जितना भी हमने premium pay करी होगी tenure में, हमें परता चलता कि हमने 4 बार premium pay की थी, 1 lakh 40,000 into 4, तो इतना premium हमने pay की थी, तो net income कितनी बच्ची हमारी 40,000 रुपेस की, इसके ओपर 5% का, यहाँ पर TDS लगा दिया जाएगा, एक बात और आपको याद रखनी है, जो threshold limit है, जो भी आपको पैसे मिल रहे हैं, अगर वो 1,00,000 से ज़्यादा है, तब ही आपके आएगा, तो इसके ओपर भी question आ सकता है, ठीक का, अभी तक कूछा नहीं है, अबर इ इससे कम मिलते, फिर यह section नहीं आता, फिर यह section नहीं आता, फिर वो premium का amount कुछ भी रहता, 10% से ज़्यादा, 15% से ज़्यादा, 20% से ज़्यादा, पर जो आपको पैसे मिल रहे है, maturity पर वो अगर 1,00,000 से ज़्यादा है, तब ही आप यह section को picture में लाइएगा, अदर्वाइस मतला है ठीक है, यह था 194DA, अब हमारा next section आता है 194I, TDS on rent का, simple सा section है, कि जब कभी भी आप rent पे करेंगे, अगर उसका amount 2,40,000 रुपीज है, threshold limit याद रखेगा 2,40,000 रुपीज का, 194I ठीक ठाक section है, importance के अगर बाते करेंगे तो ठीक ठीक, level पर important है, easy section होता है, any person जो भी आपक पे कर रहे है, ठीक है, अगर individual और HUF अगर आपको rent पे कर रहे हैं, तो उनके last year का turnover एक करोड या 50,000,000 रुपीज से जादा होना चाहिए, TDS का rate क्या रहता है, at a rate of 10% TDS का rate रहेगा, important बात है, अगर आप यह पैसे पे कर रहे है, rent of machine, machine के उपर 2%, plant machinery के उपर 2% का TDS 10% का TDS का rate रहेगा, clear हो गया, at the time of payment or credit whichever is earlier, और 2,40,000 रुपीज की इसके उपर limit है, 2,40,000 से जादा का rent पे करेंगे, तब ही TDS का, और TDS यहाँ पर लगेगा, otherwise नहीं लगेगा, अगर आप 2,50,000 कर रहे हैं, तो in excess of 240 या पूरा 250 पर, फिर तो पूरा का पूरा 2,50,000 पर TDS deduct कर ली, पर लीचेगा, 10% या 2% as the case may be, ठीक है, 197 और 197A का benefit दोनों का ही available रहेगा, 194I में, तो 194I था TDS on rent का, अब 194IA हुआ या IB हुआ, यह एक section आता है 194M, यह तीनों special section है, special section के बारे में मैं इसलिए बोल रहा हूँ, कि यहाँ पर अगर assessi एक normal individual भी है, तो भी वो TDS deduct कर सक करता है, अगर उसकी यह conditions fulfill होती है, तो mainly यहाँ पर जो high net worth transactions होती है, कुछ high value transactions होती है, हम उनको taxable करना चाहते हैं, हम उसको देखना चाहते हैं कि income tax department चाहेगा, कि हम लोग वहाँ पर identify कर सकें कोई भी high value transactions हो रही है, तो 194IA आता है TDS on purchase of immobile property, यानि कि अगर आप land या building जब purchase करते हैं, तो for example मैं एक buyer, मैं कहीं पर एक land या building purchase करना चाहता हूँ, land, building और बोथ, और उसकी value जो मैं पैसे pay कर रहा हूँ, 50,00,000 रुपीज से ज़्यादा की value है, 50,00,000 रुपीज है, अगर उसकी value जो मैं पैसे pay कर रहा हूँ, 50,00,000 रुपीज से ज़्यादा है, या फिर अगर वो purchase कर रहा है, immobile property, यहाँ पर उसको अपना 10 number लेने की भी जरूरत नहीं है, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि जो भी deductor होता है, उसको अपने 10 number लेने की जरूरत होती है, but there are three special sections, 194 IA, और अभी हम discuss करेंगे IAB और उसके बद 194M, यह तीन sections हैसे हैं, जहाँ पर अग करेंगा, other than agriculture land, अगर आप agriculture land खरीद रहे हैं, तो वह जरूरत नहीं है, but non agriculture land अगर आप खरीद रहे हैं, या फिर कोई building खरीद रहे हैं, कोई भी immobile property, for example, अगर मैं flat खरीद रहा हूं, तो मैं TDS direct करूँगा, कितना 1% TDS direct होगा, जो भी consideration है, या फिर stem value का whichever is higher, ठीके, consideration जित आप 55 लाग रुपीज की property खरीद रहे हैं, तो आप TDS direct करेंगे 55 लाग पर, अगर इसकी stem value 65 लाग रुपीज है, तो फिर आप 65 लाग के उपर, जो SDV होगा, उसके उपर 1% TDS direct करेंगे, this is an important section, अब कभी कभी क्या करते हैं, for example, अगर मैं किसी builder से, किसी society में, अगर मैं तो builder क्या करते हैं, वो अपनी value को 50 लाग रुपीज से कम दिखाने की कोशिश करते हैं, तो वो मुझे क्या बोलेंगे, sir हम आप से charge करेंगे, let's say 55 लाग रुपीज, बट ये पूरा immune property तरह नहीं करेंगे, हम इसमें से 40 लाग तो ऐसे charge करेंगे, ये flat की value है, इसमें से 5 ला for your purchase of your immune property, और अगर वो split करके दिखाते हैं, कि कुछ पैसे में club fees के, car parking के, electricity के, water facility के पे कर रहा हूं, तो हम सबको नहीं मानेंगे, ये सिर्फ एक tax avoid करने का तरीका है, हम सब कुछ include करके देखें, कि आप total include करके कि कितना पैसे आप पे करते हैं, जैसे मैंने कहा है, यहाँ 10 नंबर की जरूरत नहीं है, और 194 IA, अपलाए नहीं होगा, compulsory acquire अगर हो रही है, तो अगर आप परचेस कर रहे हैं, यहाँ पर 194 IA लगेगा, अगर आप कोई भी government compulsory acquire कर सकते, central government, state government अगर अगर compulsory acquire कर रही है, तो हमारे की उसके पास एक special section है, 194 LA, तो वो बाते 194 LA में अगर compulsory acquisition हो रहा है, LA के उपर भी कुछ questions आ चुके हैं, पास्ट में, तो मैं उसके बारे में भी discuss करूँ है, जिसे यहाँ पर 10 number की जरूरत नहीं है, और यहाँ पर simplified form होते है, जैसे आप TDS deduct करेंगे और deposit कराएंगे, तो जैसे TDS deduct करते हैं, आप और फिर deposit कराते हैं, वो च चलान ही जैसे आप deposit कराते हैं, वो चलान की आपका return मान ली जाती है, कि आपने TDS की return ही आपने उसी के through deposit कराती है, तो इसकी बाते में अभी TDS returns वगएरे की बाते में cumulative सबके लिए करूँगा, एक बर मैं अपने sections discuss कर लेता हूँ, और इसके बाद हम अपनी TDS returns वगएरे की बाते भी करेंगे, ठीक है, TDS certificate form 16B में होता है, हम देख लेंगे अभी इसको आगे, तो TDS certificate और चलान की बाते हम एक साथ करेंगे, तो मैं अभी उसके बादे discuss नहीं कर रहा हूँ, ठीक है 194 आये समझ कहे हैं, कब हो आएगा, अगर आप कोई immovil property purchase कर रहे है, ठीक है, तो य यहाँ पर यह section applicable हो चाहेगा, या फिर अगर उसकी stamp duty value 50 lakh rupees से जाता है, तो भी यह value, यहाँ पर आप 1% उस value पर TDS deduct करेंगेगा, नेक्स section होता है 194 IB, काफी important है examination point of view से, इसको important mark कर लीजेगा, this is important, अगर आप rent pay करते हैं, सर अभी तो हमने rent के एक section कर रहा था 194 आए, यह IB क्य इंडिविजुल और H.U.F. वहाँ पर covered थे, अगर वो rent pay कर रहा है, अगर उनका last year का turnover 1 क्रोड या 50 lakh से जाधा कर था, किके वो लोग तो वहाँ पर आजएगे, बट अगर कोई ऐसा individual है, जो rent pay कर रहा है, बट उसका last year का turnover 1 क्रोड रुपीज या 50 lakh रुपीज या 50 lakh रुप तो जैसे मैं बात ही करना था, यह जो personal वाले कुछ sections बने हुए, 194 I, IBA 194M, यह mainly track करने के लिए बने हुए कि हम जो high value transactions है, उनके उपर नजर रख सके, तो यहाँ पर 194 IBA में बोला है कि अगर कोई भी individual यह actually of rent pay कर रहा है, other than that individual जिनके last year का turnover 1 क्रोड या 50 lakh से जाधा कर नहीं तो फिर तो आप उसी section में आ जाएंगे, other than those covered under 194 I, यानि कि that is आपका last year का turnover, अगर 1 क्रोड या 50 लाक को exceed नहीं करता है, तो आप यहाँ पर आ सकते हैं, तो आप यहाँ पर आ सकते हैं, या फिर आपका कोई business भी नहीं कर रहे हैं, आप कोई profession भी नहीं कर रहे हैं, तो भी आ पर लिए है, अगर वो 50,000 रुपीज पर मन्त या पार्ट ऑफ दा मन्त है, उससे जादा कि अगर आप रेंट पे कर रहे हैं, या आप अच्छा खासा रेंट पे कर रहे हैं, यहाँ पर यह 194 I, B का section लग जाएगा, TDS deduct होगा 5% के रेंट से, अगर पर मन्त का रेंट यह पा कर रहा होगा, उसका 50,000 पर मन्त से जादा, पूरे साल में, for example, आपने 60,000 रुपीज पर मन्त पैसे पे की हैं, 60,000 पर मन्त पैसे पे की हैं, इन्टू 12, पूरे मही ने, पूरे साल करेंट से, तो आपने 7,20,000 रुपीज का पेमेंट करा होगा, इयर एंड पर इसका 5% deduct कर कीचेगा, बट कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, कि हम लोग जो year end पर हम TDS deduct कर रहे थे, वो पूरे साल का 5% कर रहे थे, बट वो किस में से deduct करेंगे, last month के rent में से, बट अगर last month का rent ही इतना नहीं है, तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हम TDS उतना ही deduct कर सकते हैं, जितना last month का rent होत करेंगे, end of the year में TDS deduct करेंगे, कितना, जितना भी हमने आपको rent पे किया है पूरे साल में, उसका 5%, और जितना उस महीने का rent है, last month का जितना rent है, आप उस जदर तो आप deduct करी नहीं सकते हैं, यानि कि हम आपर हम restrict हो जाएंगे, ठीक है, दूसरी बात है, for example, अगर हमने कोई प्रॉपटी, दो या तीन महीने के लिए rent पर ली है, और year rent से पहले ही खाली कर दी थी, तो जो भी आपका last month था, tenancy का, यानि कि जो आपका last month था, for example, अगर मैंने कोई भी property किराय पर ली है, September, October, November में, और November में मैं इसको vacate कर रहा हूँ, और इसका हर मत का rent था 1 lakh rupees, 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh, तो अब जब आप last month का rent पे गर रहे होंगे, उस समय TDS to rent कर लिएगा, यानि कि अगर आप पूरे साल इसको occupy करके बैड़े दे तो year rent पर, या फिर अगर आप during the year ही आपने इसको vacate कर दिया, तो जो भी आपका last month था, वहाँ पर TDS to rent कर लीचेगा, ठीके, this is 194 IAB, और य आपको simply अपना text जब deposit कराएंगे, उसी को हम, उस चलान को ही हम अपनी आपकी TDS की return भी मानेंगे, और आपको एक TDS certificate simple सा issue करना पड़ेगा, certificate की बाते, return की बाते मैं एक साथ discuss कर लूँगा, ठीके, सब लोग समझ गे, 194 IAB, तो यहाँ पर simplified TDS की return होती है, वो चलान कम statement होती चलान का मतलब होता है, जब आप पैसे deposit कराते हैं TDS के, तो वही जो आप form fill करते हैं, वही आपकी statement मान ली जाती है, form 26QC है, और TDS का certificate form 16C है, इसकी बाते हम आगे discuss करेंगे, ठीके, इसके उपर मैं एक question कराना चाहूँगा आपको, आप आजएगा, अपने question bank पर, question number 3 का third part है, ठीके question number 3 का third part है, और फिर question number 8 का second part है, पहले third का third part पर आ जाएगे, ठीके हम साथ-सार डिसकस करते हैं, चल रहे हैं जिससे कि आपका TDS ना पूरे अच्छे से, थोड़ा से class ही ज़्यादा हो, देर की बन जाएगी, बढ़ आपके TDS के concepts अच्छे से clear हो जाएगे, ठीक आपको यहाँ बताना की क्या TDS अगे रहे हैं, इंप्लिकेशन आएगे, तो this question says, Mr. Agam working in a private company, is on deputation for 5 months from October 23 to February 24 at Mumbai, क्या है, Mr. Agam किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और इनको इनकी कंपनी ने कहीं पर भार भेजा हुए, पार-चार, मार्च महीने के लिए, October से लेकर February तक, और य 32,000 रुपीज पर मन्त का यह रेंट पे कर रहे हैं, और टोटल इन्होंने जो रेंट पे कर रहा है, वो 1,60,000 रुपीज का था, रेंट इस पाइड भाई है, बस इतनी सी बाते हैं, हमें बताए गई है, तो प्लीज मुझे बताएगे, क्या TDS आएगा यहाँ पर, सबसे प 20 से ज़्यादा का रेंट पे कर रहे हैं, प्लस, अगर आप एक कंपनी है, तो आपके उपर आ सकता है, फर्म है तो आपके उपर आ सकता है, या फिर आप एक इंडिवीजुल यह है, हुए फन जिसका लास्ट यह का टर्न ओवर, यानि कि आप बिजनस कर रहे थे तो वन करो आए बी नहीं आ सकते हैं, उनके लिए हमारा 194 IA बना हुआ है, बट 194 IA में लिखा हुए है कि आपका जो पर मन्त का रेंट है, यह पार आफ दा मन्त का रेंट है, वो 50,000 से एकसीड करना चाहिए, बट यहाँ पर जो हमारा रेंट है, वो स्रफ 32,000 रुपीज है, यानि कि ह हमारे उपर 194 IA के भी कोई प्रोविजन्स नहीं आ पाएंगे, अच्छा हुझे बता है, यह 194 IA क्या था, याद कीजे, 194 IA था, इम्गूवल प्रोपर्टी, 50,000 रुपीज है, यहां पर है 194 IA उसके भी प्रोविजन्स नहीं लग पाएंगे, क्यों, सर्फ 50,000 से जाद है, पर मन्त का जो रेंट है, होना चाहिए, वो 50,000 से जादा होना चाहिए, पर यहां पर आपका 32,000 रुपीज है, तो यहां पर आपका कोई भी TDS की प्रोविजन्स नहीं लगेंगे, तो अगम जो पैसा पे कर रहे हैं अपने लैंड़ाट को अराम से पे करें, without deducting TDS, कोई TDS के प्रोविजन्स नहीं लगेंगे, ठीक है, तो यहां पर साफ साफ लिखा हुए, अगम is a salary individual, 194 आए तो लगेगा नहीं इनके उपर, आए भी इसलिए नहीं लगेगा, क्योंकि इनका जो रेंट है, तो 32,000 रुपीज है, और वो 50,000 पर मन्त से जादा का नहीं है, तो इनक ही आजएएगा, अगर इसमें है, 8th का 2nd part, this is page number 11.6 पर, आजए जल्दी से 11.6 पर, मैं वेट कर रहा हूं, आजएगे, आज मुझसे आपने काफी लंबी class करा लिए, ठीक है, जल्दी से इस class को, प्लीज, लेक्चर को शेर जरू कर दिए, जो भी आपके group connected है, प्लीज इस मुझे बताईए, इसको बताईए कि आपको how you are finding these classes, ठीक है, और TDS आपको बहुत अच्छे से हो जाना चाहिए, right, so it is more than a revision class, आजएगा, 8th का 2nd point पर, Mr. Ramu is a salaried individual, यह भी salaried है, ठीक है, यहाँ पर यह rent पेगा रहा है, 60,000 पर मत का, यहाँ पर तो आजएगा boss, अब दे लगेगा नहीं क्योंकि यह तो salaried individual है, तो आई भी लग साएगा, और क्योंकि इनका जो per month का rent है, वो भी 50,000 रुपीज से जाता है, कितना है, 60,000 रुपीज का rent पे कर रहे हैं यह, from 1st July 2023 to 31st March 2024, यानि कि एकर मैं July से count करता हूं, तो July से लेकर मार्च तक 9 months का इनोंने rent पे है, शुरू के 3 महीने, April में, June का नहीं था, 9 months का है, 60,000 into 9 हमारे पास आ जाता है, 5,040,000, 5,040,000 का आपने rent पे किया, इसका 5%, इसका 5% आजेगा, 27,000 रुपीज, तो 27,000 रुपीज आपको TDS deduct करना पड़ेगा, कब? year end, but 31st March 2024 का जब आप rent पे कर रहे होंगे, तो 27,000 रुपीज का TDS deduct कर लीजेगा, last month का rent केतना है, last month का rent से 60,000 होगा, हाँ सर, अराम से हम कर सकते है, 27,000 रीदों कर सकते है, हाँ अगर last month का rent 60,000 होता, बट हमें जो TDS का amount आता, let's say, वो 60,000 से भी जादा आ जाता, फिर हम उत 27,000 deduct करना था, आराम से कर पाएंगे, कोई tension नहीं है, तो यहाँ पर आप लोग, मैंने ना एक चीज नहीं पड़ी, अब देखो, मैंने खुद यहाँ पर गलती करती है, मैंने यहाँ पर गलती करी है, मैंने यहाँ आपर कोशिन बुरा नहीं पड़ा था, यहीं गलती, students भी कर देते हैं, जो मैंने अभी करी है, last point था, shift कुमार has not furnished his permanent account, अब हमें पता है यह बाद लिए section में आगे discuss करना है मुझे last में, बट वहाँ पर आपको पता होगा कि सामने वाला अपना pen number नहीं पर देता, तो जो भी TDS का rate होता है, यह 20%, whichever is higher के हिसाब से TDS भी जाता होता है, यह छोटी से line थी, मैंने पूरे number यहाँ पर चले जाते हैं, मैंने भी गलती करने वाला, अब shift कुमार नहीं क्या कर रहा है, अपना pen number नहीं दिया, pen number नहीं दिया, 20% लगेगा, अब दुबार से calculate करना पड़ेगा, 60,000 into 9, कितना हुआ, 5,40,000, अब जो TDS का rate रहेगा, normally तो 5% रहता है, इस case में क्योंकि सामने वाले नहीं पना pen number नहीं दिया, तो 20% ह हो जाएगा, यानि कि 1,08,000 का TDS deduct होना है, ये rent पर आप में 1,08,000 का TDS deduct करूँगा, बट करनी पाँगो इतना, क्यों, क्योंकि last month का जो rent है, वो ही 60,000 रुपीज है, तो कोई बात नहीं, फिर जितना last month का rent है, उतना ही TDS deduct करिएगा, उतना ही TDS deduct करिएगा, ठीक है, तो इस ठीक है, ठीक है, तो ये था हमारे पास 194 IB, अच्छा, मुझे जल्दी से बताओ, 194 I, 194 IA, और 194 IB, जल्दी से याद करिए कि कि किस किस का होता है, 194 I होता है TDS on rent का, और 194 IB भी TDS on rent का होता है, डिफरेंस क्या है, सर, यहाँ पर यह सरफ IB बना हुए, इंडिजल और हीफ के लिए, ऐसे इंडिजल और हीफ जो लोग यहाँ पर covered नहीं हो पाते हैं, यानि कि आपका लास्ट येर का turnover, एक करोड़ या 50 लाग रूपीस से ज़्यादा का नहीं था, या फिर हो सकता है, आप बिजनस या प्रो परसन करिएगा, ठीक है, और फिर 194 IB में, अगर आपका पर मंत का रेंट है, 50,000 रुपीस से ज़्यादा का, तब TDS के इंप्लिकेशन आते हैं, हर महीने TDS डिएट करना है क्या नहीं, 194 IB में, मैं बाबर रिपीट कर रहा हूं, 194 IB में आपको TDS डिएट करना होता है, या रें पर नहीं देता है, तो हमें पता है, सभी सेक्शन में 20% आ जाता है, एक सेक्शन आएगा, आगे, आपर 5% रहता है, ठीक है, अधर्वाइस, पैयन ना फर्निश करें, 20% जनरल प्रोविजन से, आगे मैं डिसकस करूँगा, उसके बाद, 194 IB क्या था, अगर आ इमूवल प्र अगर यह लगता है, पांच चीज़े आती है, अगर आप किसी को प्रोफेशनल सर्विसस के पैसे पही कर रहे हो, या फिर टेकनिकल सर्विसस के अगर आप पैसे पही कर रहे हो, नॉन कॉम्पिटिंग के पैसे आप पैसे पही कर रहे हो, या फिर आप किसी अपने डिरेक् पार्ट टेम डिरेक्टर है या फिर आप मिटिंग फीस के पैसे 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 ठीके दूसरी इंपॉरेंट बात है कि हाँ पर जो लिमिट है वो है 30,000 रुपीज की ठीके और 30,000 रुपीज के जो लिमिट लगाना वो हर एक के लिए अलग अलग लगेगी पर थर्टी थाउजन देखेगा टेक्निकल सर्विचस के लिए रॉयल्टी के लिए नॉन कॉंपिटिंग के लिए अलग 30,000 रुपीज यानि कि फॉर इच टाइप आफ थीज थाउजन के लिमिट अलग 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 लगेगी ठीके तो आपको फे पुश्चन कन्फ्यू यहां पर आपको हर एक को अलग-अलग अलग देखना इन फांचों को आपको अलग-अलग-अलग जान के रहता है दो इसी कब अमिंट्मेंट प्यालग के लिए लिए ही यह में इसे में एक एग्जांपल से प्रक्राइब तो यहां पर ना बहुत शाद ु अने मेखास्थ है रहा रहा है को हमेद तो यहां पर ना बहुत शादा प्राव्लम हो रहे थी और सक्ष्ट अप्रत्म के सामने ये बहुत साथ प्रॉब्लम थी काफी सारे लोगों ने इस चीज़ के उपर केसे बनाने शुरू कर दिये litigation issues होगे काफी ज़्यादा कि वो टेक्निकल सर्विसेस को बोल देते हैं सरी यह तो हमारी लगेगा टेक्निकल सर्विसेस के लिए 2 लगेगा यह वार समझ मागी दूसरी बार रॉयल्टी के उपर 10 लगेगा अगर वो रॉयल्टी है Cinematic Graphic Films का मतलब यह हो गया कि for example करन जो हो रहे है या फिर जो लोग movies बनाते है जैसे रेड डेड चिली इंटरेनमेंट है शारुक खान की है देवगन है अजय देवगन की है वो लोग क्या करते है वो movie को produce करते है फिर वो अपने copyrights वो copyrights cinema hall को दे देदें लेट से पी वी आर को या आइनॉक्स को हमने वो राइट्स देती है cinematic graphic films के आयनॉक्स हमें payment करेगा तो उस royalty के उपर 2% लगेगा उस royalty के उपर 2% लगेगा other than that royalty 10% करेट रहेगा सब लोग समझेगे 2% का आपका आना है technical services के उपर 2% आना है royalty for cinematic graphic films के उपर 2% आना है और तीसरा होता है अगर किसी का call center का business है अगर वो सरिफ call center में deal करता है हमने उसको contract दे दिया कि वो हमारी calls वगेरा लेगा ठीक हमने अपना outsource कर दिया एक चीज हमारे customers की calls आती है उनको entertain करने के लिए हमारे पास staff नहीं है तो ह उसके उपर भी 2% आएगा उसके उपर भी 2% आएगा तीन चीज के उपर 2% आएगा किस के उपर अगर हमने technical services के पैसे दिये royalty only on cinematic graphic other royalty पर 10% है cinematic graphic पर 2% रहेगा और अगर हमने किसी को call center के लिए दिया है चीज़े तो भी 2% रहेगा otherwise 10% रहेगा और limit के रहेगी 30,000 अलग-अ सब के लिए अलग-अलग देखनी है डिरेक्टर रेमेंटरेशन के लिए कोई limit नहीं होती है अगर अच्छा मुझे बताओ salary है तो फिर तो simple है 192 में TDS चाहेगा other than salary के लिए 194J में चाहेगा बट डिरेक्टर रेमेंटरेशन के लिए सर अगर मैंने 25,000 की रेमेंटरेशन प सब्सक्राइब लगाएंगे तीन जगा पर टेक्निकल सर्विसेज रॉयल्टी को सिनेमेटरेशन और अगर कोपरेट कर रहा हूं कॉल सेंटर्स अधरवाइस अधर केसेज में 10% की लिमिट लग चाहेगी ठीक है टाइम डिडाक्शन पेइमेंट और क्रेडिट विचेवर अर्लियर घडी थाॉदन की लिमिट हो जाती है एक फ़स्टा ने इसके ऊपर फ़स्टन नमबर फाइव पर आ चलिएगा कोश्टन बांक में कॉश्टन नमबर फइप पर आये इसका 1st or 2nd part 3rd नहीं, 1st or 2nd part 3rd वो ल.A के साथ में discuss करूंगा Question No. 5 ये कहा था Compute the amount of TDS on the following payments Payment of royalty 20,000 रुपीज हम पे कर रहे है and fees for technical services 24,000 पे कर रहे है तू Mr. A अब देखो royalty के पैसे 20,000 technical services के पैसे 24,000 यानि कि 44,000 हम पे कर रहे है Mr. A 30,000 से ज़्यादा है नहीं, क्या करना है हमें अलग-अलग देखना है royalty के पैसे अलग, technical services के पैसे अलग 30,000 से ज़्यादा नहीं है आगे देखते हैं, अब मैं पूरा question पढ़ूँगा Who is having payments were made during the previous year by Mr. Zen Limited Zen Limited payment कर रहे हैं Mr. Ako TDS आएगा क्या नहीं जी क्यों नहीं आएगा, 30,000 से हम individual लगाएंगे, वो ज़्यादा जानी रहा है तो यहाँ पर कोई TDS नहीं आएगा क्योंकि individual जब हम payment कर रहे है 20,000, 34,000 वो 30,000 से ज़्यादा नहीं जा रही है separately हमें देखना होगा, ठीक है दूसरा Kara Limited paid 18,000 to one of its director as setting fees सर्फ 30,000 से कम पैसा pay कर रहा है, कोई problem नहीं है directors को जब remuneration pay करोगे तो चाहे वो 30,000 से कम भी हो तो भी DDS रहेगा, कितना rate रहेगा 10% का, 2% वाला नहीं सर 10% रहने वाला है, तो यहाँ पर हमारा 30,000 वाली limit applicable नहीं होती हम सीधर सीधा 18,000 के उपर 10% लगा देंगे, 80,000 ठीक है, आगे आजे, चलो मैं यह वाला भी साथ साथ कुश्ष करा देता हूँ 194 LA, 194 LA होता है simple सा section है, ज्यादा इसमें इतना बहुत बड़ा rocket science नहीं है LA simple है, अगर compulsory acquisition के case में, अगर land या building या both अगर compulsory acquired हो जाती है और आपको जो compensation मिल रही है, वो 250,000 रुपीज से जादा की मिलती है 2,500,000 से जादा की मिलती है तो TDS का rate रहेगा 10% जब हमें central government, state government जब हमें पैसे पे करेगी, तो 10% का TDS deduct करेगी 2,500,000 सा अगर जादा का amount पे कर रहा हूँ, हमने एक section पढ़ा था 194IA और 194LA अब यह दोखो similar होगे, दोनों ही immual property के बारे में यहाँ पर क्या था 50,000,000 से जादा का amount यहाँ पर क्या है, 2,500,000 जादा का amount, यहाँ पर TDS का rate था 1% यहाँ पर TDS का rate है 10% बट यह LA स्प्रसिफिकली किसके लिए बना कंबल सी acquisition के लिए जैसे कि यहाँ पर लिखा हुए 2,35,000 paid to Mr. Sumit a resident individual by state of Tamil Nadu on कंबल सी acquisition of its urban land, तो यहाँ पर TDS नहीं आएगा क्योंकि जो amount पे हो रहा है वो सरफ 2,35 हो रहा है 2,50,000 जादा का नहीं हो रहा ठीक है, तो LA एक बार देख ले यह रहा LA तो LA जो एक्वाइर है अगर वो आपको पैसे पे कर रहा है 2,50,000 रुपीज से जादा का threshold limit है तो 10% का TDS रिटाट हो जाए ठीक है, कुछ और question करते है 10th का first part पर आएगा question number 10th का first part पर आएगा अब देखो इहाँ पर भी हम director को पैसे पे कर रहे है, सेटिंग फीज के 25,000 30,000 रुपाइल लिमिट तो होती नहीं है तो जितना भी amount पे करो डिरेक्टर को TDS लगेगा, 10% का TDS लगा दीजेगा हाँ पर 2500 का ठीक है, 194J में 2500 का TDS आजाएगा एक question आजाएगा और 12th का second part 12th का second part this is on page number 11.9 पर यहाँपर भी हमारा part-time director है और हम उनको commission pay कर रहे है 2,49,000 की which is not in the nature of salary, यानि कि 194J आएगा, कि दसीदा 249 के उपर 10% लगाती जाएगा, 24,900 का TDS रिड़क्ट हो जाएगा 24,900 का TDS रिड़क्ट हो गया ठीक है, और आएगा 10th question का second part 10th का second part हमने कर लिया किया 2,20,000 paid to Mr. Mohana resident individual by state of Haryana on कंबल से acquisition of Urban Denny हाँ पर भी नहीं आएगा, क्यों? 2,50,000 की limit है ठीक है, similar थे, मैंने फिर भी इस ले करा दिएगा याद हो जाए आपको, LA 2,50,000 से ज्यादा का amount जाएगा, तब ही आप TDS रिड़क्ट करिएगा चीक है, अब तो खतम होने वले हैं आपके चलिए, अब आच है यह का 194M पर अच्छा, उससे पहले के बज़िए, के दो को छोटा सा section था मैंने बताया था ना, कि बिल्कुल यह 194 जायसा है यहाँ आप अगर mutual funds से अगर आपको पैसा मिलता है important ज्यादा नहीं है, बट फिर भी याद करने में कुछ नहीं जाता है एक मिनिट का है, जैसे dividend, मुझे याद करिए, dividend पर TDS करेट का था 10% threshold limit का होती है 5000, same यहाँ पर concept रहेगा, अगर आपको mutual funds से इंकम मिल रही है, ठीक है, इंकम मिल रहे हैं, इंकम मतलब जो हमें units के उपर हमें जो income मिलती है, हमने units बेची नहीं है, capital gain नहीं हुआ है ठीक है, capital gain के उपर TDS नहीं आएगा है, आपको सिर्फ units आपने hold करे रहे हुए और आपको इसको इंकम मिल रही है जब आपको इंकम मिल रही है तो आपको इंकम मिल रही है तो आपका TDS जाएगा वो कंपनी आपका 10% TDS कर लेगी अगर उफ 5,000 से जाद है कि आपको इंकम पे कर लेगी तो यहां पर लिख दीजिएगा सेम आज 194 यह बिलकुल 194 की तरह है not that important not that important इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि एक्जान में जनरल इसके उपर question आया नहीं है अभी तक पर हां फिर भी अगर आ जाए तो आप कर लिजिएगा सुर्फ 10% का TDS कर रेट है 5000 ही लिमिट रहेगी ठीक है जी okay a very very important section easy है पर इसके पर questions बहुत आये हुआ है 194 M के उपर मैंने का था ना तीन special sections है हमारे जहापर हमें 10 number की विज़र्वत नहीं पड़ते और यहां की यो TDS की returns वोगे रहा होती है वो भी बहुत simplified और यह high value transactions के उपको record करने के लिए बना हुआ है तो हमारे पास 194 IA था special section जहां पर हम 50 लाग से उपर का इम्वल प्रॉपर्टी खरीद रहे थे 194 IA था जहां पर हम पर हम रेंट पे कर रहे थे 50,000 रुपीज से ज्यादा का और एक यह section है 194 M यह तीनों इसलिए है को यहां पर आपको 10 number की भी जरुवत नहीं है घर आपके पास 10 number नहीं है तो भी च जलेगा बढ़ हाँ जो ट्रांजिक्शन हो रही हो हाई वेल्यू ट्रांजिक्शन हो रही हो तो 194 M यह कहता है कि अगर आप 50,000,000 से ज्यादा का अमाउंट पे कर रहे हैं ठीक है क्यों पे कर रहे हैं अब यह ना section थोड़ा-थोड़ा mix है 194 C का 194 J का 194 C, 194 J और 194 H का यह थोड अगर पर एक असे एक असे एक इंडिवीज्वल या हुए जो लोग कवर नहीं हो पाए 194 C में जिनके लास्ट यह कटान हो जादा नहीं था यहाँ पर कर पाएंगे यहाँ पर आप अपनी परसनल चीज़ों के उपर भी टीटेट कर पाएंगे अगर आप पैसा पेई कर रहे हुँ पचास लाग से जादा ठीके कितना TDS डिटाक्ट होगा फाइफ परसन बहुत ज़्यादा इंपॉर्ट छोटा से सेक्षन है बड़ यह एक्जाम एग्जामनेटर का पता नहीं को फेवरेट है वो इसके उपर हमेशा ज़्यातर पुश परसनल घर भी बनवा रहे हैं और किसी को आप पेइमेंट कर रहे हैं पचास लाग से उपर की तो आप TDS डिटाक्ट करेंगे ठीक है यह प्रोफेशनल सर्विसस के पैसे आप पेई कर रहे हैं कमिशनी या ब्रोकरेज पेई कर रहे हैं कितनी हाई वेल्यू ट्रांसिक्शन हैं पचास लाग से जाधा की अगर आप यह कर रहे हैं तो TDS डिटाक्ट होगा फिर पूरे अमोर्ट पर डिटाक्ट होगा और 10 नंबर की भी कोई रिक्वार्मेंट नहीं होती है सिंप्लिफाइड TDS के रिटन हैं सिंप्लिफाइड TDS सेटिफिकेट है वह हम डिसकस कर लेगी रिटन में सेटिफिकेट यहां पे टैन नंबर की भी जरू हतनी होती है ठीकिए वेरी इंपॉर्टन सेक्शन बच छोटा सा सेक्शन था बड़ इंपॉर्टन काफी जाधा है मैं चाहूंगा कि आप कुछ कुष्टन्स पर आजाएं मेरे साथ कुष्टन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट कुष्टन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट इस सारी चीज़े पूचिवें यह सारी चीज़े पूचिवें एंटीज लगेगा नहीं लगेगा संजे अ रेसेडेंट इंडिवीच्वल नॉट डराइविंग एनी इंकम फ्रोम बिजनेस प्रोफेशन नहीं है ठीक है यह पेमेंट कर रहा है त्वेल्व लाग की इसने चीज़ेंट कर रहे हैं अगर आप यहां पर देखेंगे तो हमने जिसको पेमेंट कर रहे हैं जिसको पेमेंट कर रहे हैं वो कौन है है वो मोहन है और इसको हम पैसे पे कर रहे हैं पचास लाग से ज्यादा कि कितने पे कर रहे हैं 52 लाग रुबी सरम पे कर रहे हैं 52 लाग का 5% लगा दीजिएगा 260 समझ रहे हैं वो ठीक है समझ में आगया तो टू लाक किसी दाउन के लिए साथ है काफ वी जाद इंपर्टन को छोड़ा देक्शन था बड़ इंपर्टन बहुत है अब मैं कुछ और कोशन भी कराऊंगा आपको आप आप आएगा फूर्द कुशन पर ओट कुशन का फुर्स्ट पार्ट और थर्ड पार्ट ऑगे अवाइए पैसे पेंशन मिलते हैं रेटायर वीकती होंगे इन्होंने यहां पर TTS आ जाएगा 5% इस अमाउंट के ऊपर इसका थर्ड पार्ट देखेगा थर्ड पार्ट के रहे हैं मिस्टर गोलू अच्छा अन इंडिविजिल केरिंग गार्मेंट ट्रेडिंग बिस्नेस और इनका जो लास्ट ये का टर्न ओवर था वो 95 लाग रुपीस था याने कि ऐसे इंडिविजिल है जिनका लास्ट ये का जो बिस्नेस का टर्न ओवर था एक करोड से उपर का नहीं है ठीक हैī कमिशन की पेइमेंट खर रहे है 194 एच में तो आ नहीं पाएंगे अगर आप कमिशन की पेइमेंटर च्छा 194 की लिमिट बताना 15 थालल सर कमिशन की तो सब की लिमिट 15 रहतार होती है न ठीक है इंशॉरेंस कमिशन याद कीजे ना इंशॉरेंस कमिशन लॉट्री कमिशन ठीक है अधर कमिशन पंदर हजार के लिमिट होती है बड़ यह 194H में क्यों नहीं आप आएंगे सर यह इंडिविज्वल है इनका लास्य का टर्न ओवर भी एक रोट से उपर का नहीं था बिजनस कर रहे हैं सर गार्मेंट है प्रोफेशन तो है नहीं बिजनस है एक रोट से उपर का टर्न ओवर नहीं था ठीक है जी कमिशन की पेयमेंट कर रहे हैं कितनी पेयमेंट कर रहे है 1,20,000 की लगेगा नहीं सर पो तो नहीं लगेगा टरनों बचारद नहीं है कि फिर कमिशन के लिए हमारे बाद दूसर से क्षिन के आया 194 M लगेगा क्या जो लोग 194 H में नहीं आ सकते वो यहां पर आ सकते हैं आ तो सकते हैं पर जब आप पेमेंट करें 50 लाक से जाद है कि तभी तो आएंगे ना यहां पर तो आप सिर्फ 120 की पेमेंट कर रहे हैं तो य थर्ड वाले में हमारा 194 M लगाई नहीं there is no requirement ठीक है पहले हम प्रोविजन लिख देंगे कि 194 M क्या कहता है ठीक है कि उसके उपर लगता है ऐसे इंडिजल एचेफ के उपर जो लोग लोग टरन ओवर वन करोड से या प्रोफेशन का फ्रीलाक से उपर नहीं होता पहले प्र कुश्चन नमबर सेवन का सकेंड पार्ट अविनाश एक पेंशनेर हैं ठीक है बिजनस तो कर नहीं रहें और 55 लाग की पेमेंट कर रहें रेसिदेंचल आउस के लिए टीडियस आ जाएगा 194 M में 55 लाग पर फाइफ परसंट इडियस डेट कर लिचेगा ठीक है तो कि अब आपको नहां पर कॉंफिडेंस आ गया होगा यह चीज़े अब आप साथ साथ आप प्रोविजन भी बढ़ रहे हैं और कुश्चन भी कर रहे हैं और यह मिल्कुल इग्जामेनेशन कुश्चन से आइसी आए के इसी तरह के कुश्चन आपको अपने एक्जाम्स में मिलेंगे और इसमें आपके पूरे नमबर आने चाहिए अब एक क्वेशन और कर ले दें यह पूर्ण से लिए को सेवन्थ का सेकेंड पार्ट एलेवन को स्केंड पार्ट हो रहा है यह मैंने आपको सारे नोट करें हुए कि आपको कहां-कां मिलेंगे चीज़ आए ओके अब इस पेज नमबर 11.8 पर आचाहिए आची 11.8 पर ओके अगया अरुना इस दो चीफ एक्सिकेटिव ओफिसर फो मल्टीनाशनल कंपणी खेची चीफ एक्सिकेटिव ओफिसर है मल्टीनाशनल कंपणी यानि कोई बिसनस वह रहा तो है निए सब्सक्राइब के लिए इनको अपने हाउजिंग स्टाफ के लिए लेबर चाहिए हुगी तो इन्होंने किसी कॉंट्राक्ट करा 194C में आनी सकते हुगी 194C में पर्सनल कंट्राक्ट तो आते नहीं है तो अपने अपने हाउजिंग स्टाफ के लिए इन्होंने हायर किया है गार्डनर शेफ ड्राइबर सेक्टर और मेंग दर फॉलिंग पेमेंट 25 लाग की पेमेंट ऑगस्ट 23 में की 30 लाग की यहां पर की बस दो बार पेमेंट करी है तो 25 लाग की पेमेंट पहले की 30 लाग की पेमेंट बाग मेंगी पहले वाले पेमेंट पे तो आएगा नहीं पचास लाग से उपर नहीं हुआ है तो सेक्ट वाले पेमेंट पेमेंट पे 30 लाग की पहले कर चुके हैं 30 लाग की अब कर रहे हैं 55 55 लाक के ओपर 5 परसंट का टीड एसा लाइफ थो यहां पर सेकेंद में दिए हुए साफ सा या 55 लाक के ओपर 25 लाक पहले था 35 लाक यह था 55 लाग के ओपर 5 परसंट का TDS आपका आगिया है 275 आपर में सेकेंड पेमेंट करते हैं तीडस कर ली चाहे हैं आगे कुछ और भी इंग लिखा हुए और आंसर भी डिफरेंट एक मिसेज अरुना इस बिजनस वुमें और बुक्स आर नॉट अरुटेट इन प्रिशिदिंग फैनेशिल इन पेइमेंट उसलेशिस पर बिजनस वर्पस आप उन्होंने पूचा है अगर मान लेते हैं कि इनका लास्ट येर इनका अउडिट होना जरूरी नहीं था इनका उन्हुट से उपर नहीं था और यह बिजनस परपस के लिए कर रहे हैं तो क्या यह वन नैंटी फॉर सी में आप आएंगे नहीं कॉंट्राक्ट है यह फिर्म करते हैं वो टीटियस डिटक कर सकते हैं बट इंडिव जो रेचिफ तभी कर सकते हैं जब आपका लास्ट येर का टर्न ओवर एक करोड से उपर कर जाता है तो इन्होंने ऐसा डिरेक्ली नहीं दिया कि यह अडिट नहीं होता है इनका इसका करेंगे अडिट नहीं हो तो इसका मतलब टर्न ओवर भी ज्यादा नहीं था इसलिए 194C में TDS नहीं आएगा फिर क्या आएगा 194M में जो लोग 194C में नहीं आते जो लोग 194H में नहीं आते वो 194M में आ सकते हैं तो हमारा आंसर सेम रहेगा यहां पर भी 194M में TDS चाहेगा ठ 194C में नहीं आफाते हैं उनके लिए बना हुए 194 M तो बिजनेस और और परसनल वarily तिक आपने हुख रहिए हैं षर्थ है ने उन अपे हैं कि यहां पर उन स्वक्राइव नहीं है यहां पर भी हमारा जांब अंशी है ऑक की से उप्र क्रणा कहिं तो इन्होंने बोले होता है सेक्शन है यह 194 अब यह और स्पेशल तरहेका सेक्शन है, इसको इसलिए बोलता हूँ, क्योंकि जनरली जो TDS के सेक्शन होते हैं, वहाँ पर हमारी इंकम हो रही है, वहाँ पर हमारी इंकम होती है, इसलिए हमें TDS लगता है, बट यह 194 एक ऐसा सेक्शन है, जहाँ पर हमारी कोई income भी नहीं हो रही है, बट फिर भी हमारा TDS deduct किया जा रहा है, यहाँ पर हमारी income भी नहीं हो रही है 194N में, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, हम cash withdraw कर रहे हैं अपने account से, तो हमारा bank में account है, ठीक है post office में, cooperative bank में, हम वहां से पैसा withdraw कर रहे हैं, अगर हम वहां स 4TC amendment भी आई है, जो मुझे लगता है कि आपके exam के लिए important हो सकती है, ठीक है, amendment क्या है, अभी बताऊंगा, पहले मैं 194N समझा जाता हूँ, फिर मैं amendment भी हाँ पर cover कर रहे हैं, तो अगर आप अपने bank से, या cooperative bank से, या post office से, पैसे withdraw करते हैं, अगर वो 1 करोड से जादा पैसे withdraw करते हैं, 1 करोड से जादा पैसे withdraw करते हैं, तो जितना भी फिर excess, इन excess of 1 करोड जब आप करेंगे, तो आपका bank जब आपको withdraw करके देगा, तो वो TDS deduct करेगा 2%, वो TDS 2% deduct करेगा, ठीक है, क्यों क्यों कि यहाँ पर क्यों हो रहा है, हमारी को income हो रही है कि अपनी bank से हम पैस withdraw कर रहे हैं, हमारी को income नहीं हो रही है, बट government यह चाहती है, और track करना चाहती है कि बहुत साप cash से क्या कर रहे हैं, इतना पैसा withdraw कर रहे हैं, तो अगर आप 1 करोड से जदा पैसा withdraw करते हैं, तो आपका 2% लग जाएगा, यानि कि अगर, for example, आपका SBI में अकाउंट है, SBI म account है, और यहां से आपने 1.2 करोड रुपीज विड्रॉ करा, तो 1 करोड तक तो कुछ नहीं होगा, 0 से लेकर 1 करोड, 100 लाग तक तो कुछ नहीं होगा, 100 लाग से उपर, 100 लाग से उपर, 100 लाग बोले तो 1 करोड से उपर, यहां पार आपका 2% TDS रेटक्ट हो जाएगा, त आपके पास ICICI का एक account है, सर, SBI से विड्रॉ करे हमने 40 लाग, PNB से हमने विड्रॉ करे 50 लाग, ठीके, ICICI से हमने विड्रॉ करे 40 लाग रुपीज, क्या TDS आएगा नहीं जी, नहीं आ सकता, क्यों, क्यों कि SBI को नहीं पता चलेगा, न कि वो PNB से आपने ICICI से कितना व banking system है अब, ठीक है, same concept रहे का जो हमने पहले किया, तो यानि कि per bank अलग-अलग देखना है, SBI को अलग देखे एक करोड उसके, PNB को अलग एक करोड देखे, ICICI के अलग देखे, ब्रांच इसको इंट्रॉट कर सकते हैं, SBI की इतनी ब्रांच इसको इंट्रॉट कर सकते हैं ठीक है, समझके एक करोड से उपर करेंगे, तो TDS आजएगा, amendment क्या अभी बताता हूं, पहले भी normal बाते समझ करेंगे हैं, बट अगर आप एक ऐसे विक्ति हैं, जो अपनी return time से file नहीं करते हैं, इसको हम बोलते हैं, non filers of ROI, जो अपनी return time से file नहीं करते हैं, तो हम आपका 20 लाग से उपर ही, जब जैसी आप 20 लाग से ज़्यादा withdraw करेंगे, तो हम आपके उपर TDS लगाने लगेंगे, 194N का, कितना 2%, और जब एक करोड से उपर जाएगा ऐसे लोगों का, तो 5% होगा, तो मैं simple ऐसे क्या सकता हूँ, जो शरीफ लोग हैं, जो अपना time से अपनी return व आएगा, और जब वो 100 लाग से उपर जाएगे, 100 लाग से उपर जाएगे infinity तक, तो 2% आएगा, जो लोग शरीफ लोग हैं, जो अपनी return time से फाइल करते हैं, और जो लोग non-failers हैं, जो अपनी return time से फाइल नहीं करते हैं, non-failers of R होगा है, उनके लिए क्या होगा, 0 से ल लेकर 1 करोड तक, 100 लाग तक आजाएगा, 2% और इन लोगों के लिए जब 1 करोड से उपर पैसा विट्रॉ करेंगे, 100 लाग से लेकर infinity जितना भी करें, तो उसके उपर 5% आएगा, सब लोग समझ गए हैं, तो जो time से return फाइल करते हैं, उनके लिए तो 2% ही रहेगा, वो भ आपकी last 3 returns है, जो आपकी last 3 returns है, for example, अगर आप, let's say, previous year, 23-24 में पैसा withdraw कर रहे हैं, अब इसको ध्यान से समझेगा, बहुत simple सी बात हैं, एक बार भी समझ गए हैं, अगर आप previous year, 23-24 में पैसा withdraw कर रहे हैं, तो आपकी last 3 returns कौन सी हो गई हैं, previous year, 22-23, previous year, 21-22, previous year, 20-21, यह होगी न, 20-22, हाँ, यह 3 year की return होगे, अगर आप इस सल पैसा withdraw कर रहे हैं, तो हम आपकी यह 3 returns देखेंगे, कि क्या आपकी 3 returns पूरी due date तक file होई थी, 3 returns में आगे tick लगना चाहिए, 3 returns पे, अभी मुझे बात और बता नहीं है, फ्लीज, रुकिया एगा ठीक है, यह 3 साल को मैं अभी change भी करूँगा, तो अभी यह आपके 3 साल देखेंगे, कि 3 साल में 3 जगह पर tick लगना चाहिए, अभी 3 साल की return time से file थी, कहीं पर भी एक cross लग गया न, तो आपको non-filer की category में रख दिया जाएगा, यानि कि 2 returns तो सही file थी, बट एक return time से file नहीं थी, त अब non-filer की category में आ चाहिए, ठीक है, अब यह देखना है कि 3 साल कौन से लेना है, सर सिंपल है, जिस भी year में हम पैसा withdraw करना है, उससे पहले की 3 साल है, ठीक है, इतनी है तो बाद ठीक है, बट कभी-कभी यह वाला year हमें नहीं लेना होगा, इससे पहले वाले year बजाएगे, क्यों, for example, अब देखो, बहुत practically समझे, माले ते एक वेक्ति है, वो अपने April में पैसे withdraw कर रहा है, वो बीस लाग से ज्यादा पैसे, for example, April में पहला महीना है भी हमारा, April 2023 में वो पैसे withdraw कर रहा है, for example, 25 लाग रुपीज वे withdraw कर रहा है, वो बैंक वाला देखाईगा कि और अगर मैं जैनुमन वाली की डिगरी में रखाऊँगा, तो टीडियस नहीं लगाना चाहिए, तो उसके तीन साल देखेगा, इसने अपनी due date रिटन फाइल करे होगे या नहीं करी होगे, अब मुझे एक बात बताओ, April 2023 में वो बैंकर देख रहा है, वो बैंकर बैंक, इसने इस साल की रिटन टाइम से फाइल करे है और नहीं फाइल करे है, अब मुझे बहुत सिंपल से बात बताओ, इस साल की due date क्या होगे, ठीक हमें पता है due date होती है हमारी 31st July या 31st October, कुछ cases में 30th November, 30th November हमारी intermediate course में नहीं है, तो उसको side में रखते हैं, 31st July से काम चाहते ह इसकी due date होगी, अरे यार, हम कैसे बोल सकते हैं कि उससे हम रिटन टाइम से फाइल करें या नहीं करें, क्यों, क्योंकि सर अभी तो इसकी due date आना बागी है, इसकी due date तो भी expire ही नहीं होई है, यानि कि banker, अब प्लीज दुबारा से repeat कर रहा हूं, banker के point of view समझे, banker यह देखे इसकी return time से file है या नहीं है, तो इसकी due date तो अभी 31st July 2023, तो future की due date है, एप्रिल के हिसाफ से अगर देगें, तो अभी यह due date expire ही नहीं हुई है, तो इस case में फिर वो इस year को ignore करते हैं, यानि कि हमें सिर्फ वही 3 साल देखने चाहिए, जब हम पैसा withdraw कर रहे हो, simple चब्दों म withdraw कर रहे हैं, जब कभी भी हम पैसा withdraw कर रहे हैं, हमें ये देखना पड़ेगा, वो years लेने पड़ेंगे, जिसकी due date already जा चुकी हो, वो past हो चुका हो, तो ये वाला date तो भी जानी चुकी थी, यानि कि ये वाला year तो हम ले नी सकते हैं, इस case में हम year लेंगे 21-22, तो कि इसकी due date रहे होगी 31-22, हाँ, ये तो past की due date है, ये तो जा चुकी है, ये year ले सकते हैं, ये year ले सकते हैं, और फिर previous year 19-20 देखना पड़ेगा, तो इस case में, April वाले के लिए, जो क्योंकि जिस समय हम पैसा withdraw कर रहे थे, अभी इसकी due date तो अभी expire नहीं हुई है, तो फिर इस year को छ कर रहे हैं, 15th December, 15th December 23 को हम पैसे withdraw कर रहे हैं, 20 लाग से 1, whatever the case में भी, उससे ज्यादा पैसा withdraw कर रहे हैं हम लोग, तो प्लीज मुझे बताइए, क्या इसकी due date, इस से पहले के तीन साल ये तीनों दीन साल है, क्या तीनों की due date expire हो चुकी है, answer is yes, लास्ट वाली देख लेते हो, कब देखना होगा, जब वो banker देखेगा, कि boss जिस समय वो पैसा withdraw कर रहा है, हम देखेंगे, लास्ट के तीन साल वो जिसकी due date expire हो चुकी, ठीक है, और अगर सब में आ चाहिए, हाँ जी, हाँ जी, हाँ बेल्कुल सही है, तो फिर ये वाला amount आ चाहिएगा, और अगर non-f अगर पैसे withdraw कर रहा है, एक cooperative society, cooperative society अगर मैंने cooperative bank नहीं बोला, ये इस साल की amendment है, अगर पैसा withdraw कर रहा है, ये cooperative society, तो बस एक simple सी amendment है, जहाँ जहाँ पर आपको एक करोड दिखाई दे रहा है, जहाँ जहाँ पर आपको 100 लाक दिखाई दे रहा है, उसको 300 लाक कर लीजे उसक तो अगर जो पैसे विट्रॉव कर रहा है वो एक कॉपरेटिस सोसाइटी है कहां कहां पर हमें 100 लाग दिखाई दे रहा है पहले इसको देखते हैं जो लोग जैन्मिन लोग हैं अगर ये कॉपरेटिस सोसाइटी की तीनों साल की रिटन टाइम से जाए गई हैं तो आप क्या करिएगा जहां जहां पर हमें 100 दिखाई दे रहा उसको बस 300 कर लीजिएगा फॉर्द फॉर्पस ऑफ कोपरेटिव सोसाइटी गरपर सब्सक्राओ कर रही हो यानि कि कुल मिलाकर मैं ऐसा क्या सकतो आमिट्मेंट अब मुझे बताएं लौ क्या आया होगा सर लौ आया होग कोपरेटर सोसाइटी के लिए तीन करोड के बाद ये प्रोविजन्स लगेंगे बिल्कुल सही बात है तो सिंपल क्या करिएगा ये वाला लिमिट को कट करके कर दीजेगा 300 लाक इसको लिमिट करके 300 लाक यानि कि ऐसी कोपरेटर सोसाइटी जो अपने टाइम से रिटन फा कोई वी एक रिटन से फाइल नहीं थे किसी भी अरती क्रॉस लग गए महाँ पर तो क्या करिएगा जहां जहां पर हांपो 100 लाक जो मैंने बूल भाही पर रहीएगा जहां जहां पर आपको 100 लाक देख रहा है उसको 3 करोड कर देखी है बस हमें यहां पर दिखा 100 लाक उसक 20 लाग से 3 करोड तक 2 परसेंट और फिर 3 करोड के ऊपर 5 परसेंट बस यह अमेंटमेंट आई है सिंपल सी दी बात ठीक है देख लीजिए गाँ दिस इस 194 तो डिड़क्टर कौन है आप पैसा बैंक से विड्रौ कर सकते हैं कॉपरटेव बैंक से विड्रौ कर सकते हैं, कोई भी वेक्टि जू पैसा विड्रौ करता है जैसे वो पैसा विड्रौ करता है एक करो से जादा तो TDS लग जाएगा बट जो नॉन फाइलर है उनके लिए 20 लागे लिमिट है कि मैंने आपर बता दी है आपको कॉपटे सुसाइटी के लिए तीन करोण ले दीजएगा और कोई लोवर रेट की फैसिलेटी यहां पर अवेलेबल नहीं है किस किस केस में टीडियस नहीं डेटक्ट होता देखो मुझे बताओ गर्में पैसे विड्रॉ कर सकती है तो गर्मेंट जितने भी पैसे रहते होंगे तो अगर गर्मेंट पैसे कर रहां कहें ऊप्रनी से उप्र नहीं लगे है या कोई business correspondent है banking company का, obviously it is as good as the bank, उसके उपर इडियस नहीं लगाएगा, या जो white label ATM operators होते हैं, white label ATM operators में होते हैं, जिन लोगों का काम होता है, आप देखते हैं, ATM machine में जो पैसे deposit करते हैं, हम bank क्या करते हैं, outsource कर देता है इन लोग को, कि आप लोग ATM machines fill करेंगे, तो इनको क्या क आते हैं, ATM white label ATM operators, तो ये लोग अपना पैसा withdraw कर सकते हैं, क्योंकि इनका तो काम ही इस चीज़ का है, इनके उपर कोई है, वाला provisions नहीं लगते हैं, ठीक है, 194N important था, तो आप एक आजेएगा, question number 4th का, 4th part, question number 4th का, XYZ एक urban cooperative bank है, ठीक है, payment by cash of cash withdrawal by ABC cooperative society, ABC cooperative society है ये पैसा withdraw कर रही है, जहां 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 पर एक करोड की limit है न, तीन करोड करती है, ठीक है, amounting rupees 1.2 crores during the financial year 23-24, 1.2 crores से ज्यादा withdraw करती है, ठीक है, ABC cooperative society has filed its tax return for the last 3 years within time, इसने पिछले 3 साल की return times filed परी थी, तो इसका कोई TDS deduct नहीं हुगा, क्यों, क्यों, क्यों जो पैसा withdraw करनी वो एक cooperative society है, और इनके लिए था हम 3 crore की limit लाएंगे, 20 crore non-filer में ये आएंगे नहीं, 20 lakh की वाली limit में, 1 crore वाली limit में लगती है, हम इनके लिए 3 crore ओके, यहां पर हमें TDS के बारे में बताने है, मृनाल इंस एक पार्टनर्शिफ को हमें, उसने पैसा withdraw किया bank account से, 40 lakh by cash is date per 35 lakh is date per 55 lakh is date per for the purpose of withdrawal from bank for buying agriculture produce for home farmers, agriculture risk, raw material वगरा, इनको agriculture produce वगरा खरीदना था, हमें मतलब नहीं है, आप इसका पैसा किसी भी चीज़ के लिए खरीदे है, बस हमें तो यह मतलब है कि आप cash withdraw कर रहे है या नहीं कर रहे है, अच्छा मुझे बताइए, कौन पैसा withdraw कर रहा है, एक partnership firm है, LLP है, तीन करोड की लिमिट नहीं, तीन करोड की लिमिट तो सिर्फ cooperative societies के लगती है, इनके उपर तो एक करोड की लिमिट लगाईएगा, आप TDS आएगा, पूरे amount के उपर आएगा कि नहीं, इन excess of 1 करोड आएगा, तो 40, 35, 55, कितना हो गया, 40, 35, 55, यह हो जागी हो 130, लाक रुपीज कर रहे है, इन excess of 1 करोड, 30 लाक के उपर आप TDS लगा दे जाएगा, कितना 5% नहीं सरी है, तो फाइलर्स है, 2%, तो 30 लाक के MTP का कुशन है, ओके, अब छोड़े-छोड़े sections और बचे है, 194P, 194P होता है, एक simple section आया था, कि अगर कोई भी अगर एक resident senior citizen है, resident senior citizen और इनकी pension की income आती है, और इनकी pension की income आती है, और इनको सर्फ दूसरी income आती है, वो interest की income आती है, और वो pension की income और interest की income एक ही bank में आती है, तो इनकी उसी bank में pension की income, उसी bank से जो भी interest आता है, saving bank account का FD का, एक ही bank से आता है, तो इनका bank क्या करेगा, इनका bank ही इनका TDS deduct करेगा, पूरे amount के ओपर, इनका bank ही TDS deduct करेगा, विच से रिड़ट करेगा, और इनको return file दरने की requirement नहीं रहे, एक छोटा सा section है 194P, 194P कहता है कि अगर specified senior citizen, specified senior citizen उनको बोला गया कि जिनकी ये 75 years और more वालो के लिए है, इसको बोलेंगे specified citizen, इनको बोलेंगे, ठीक है, और having only pension income और interest income, इनकी सिर्फ एक ही bank में आती है, अगर इनकी अलगले banks में आती है, फिर इनके उपर ये section नहीं लगेगा, और ये बिलकुल हमारा 192 की की तरह होता है, salary की तरह होता है, और इनका average rate of tax से हम TDS करेंगे, ठीक है, और इनको फिर अपनी return file करने की बिज़रू होती है, जल्दी थे question कर लेते हैं हमारे पास, एक question है, इसको 12th का 3rd part, 12th का 3rd part, Mr. Kumar, a resident senior citizen, age 86 years, 75 और मोर, हांची है, state government employees retired होगा, इनकी pension income आती, 72,000 पर मन, he has a saving bank account with bank of Padoodha, a notified bank, under section 194B, और इनको interest on saving account, received the 15,000, his pension is also credited in this account, is in the same bank, he deposit 10,00,000 in term deposit, simple interest 1723, he has no other income, यानि कि इनकी एक ही bank में पैसे आते हैं, और he has not opted under section 115BAC, ठीक है, यानि कि यह optional tax regime में आ रहे हैं, काफी अच्छा कोशन है, काफी अच्छा कोशन है, ठीक है, अब क्या होगा, सबसे पहले इनकी income निकालिए, अब इनकी income निकालिएगा, कि इनकी income कितने बनेगी, तो इनको 72,000 पर मन्त की तो pension मत्ते है, 72,000 इन्टू 12 हो जाएगा, 72,000 इन्टू 12 हो गया, 8,64,000 यह इनकी gross salary हो गई, इस मैं से standard deduction तो मिलेगी, मिलेगी न, 50,000 की, तो इसकी 50,000 की यह deduction दे दीचेगा, माइनस 50,000 करके, तो यह हो जाएगा, 8,14,000 तो salary income, 8,14,000 तो salary income होगी, और साथ-साथ में इनको interest income की भी कितनी मिली है, saving bank account से 15,000 मिला, ठीक है, आयाफो इसकी income होगी, saving bank account से 15,000 मिला है, साथ-साथ में इन्होंने FD कराई होई है, जिसमें 10,00,000 की FD है, 7% का interest आता है और इनको 1723 से, यानि कि April में June में तो नहीं थी, बागी के 9 months का interest निकाल लेगा, तो 10,00,000 का, निकाल लेंगे 10,00,000 को में 7% से multiply कर रहा हूँ, 7% 70,000 और यह हमें निकालने है, रिफ 9 months का divided by 12 into 9, यह आ जाता है, 52,500, तो 52,500 का यह interest आया, clear है निकालने के, तो यह इनकी होगी income from IFOs की, ठीक है, saving bank account का interest plus FD का interest आया, तो 52,000 plus 15,000 इसको भी add करिएगा, उसके बाद यह इनका gross total income आजएगी, और क्योंकि यह chapter 6 की deduction हम इनको दे सकते हैं, क्योंकि यह option tax team ले रहे हैं, तो उसके बाद इनको 80 TTA और TTA तो होता है, ऐसे लोगों के लिए जो senior citizen नहीं है, कौन सा, 0 से 5 लाग वाला, senior citizen है न, ठीक है, super senior citizen है, in fact, 86 years के लिए, 0 से 5 लाग वाला, 5 लाग से 10 लाग वाला slab rate निकालेंगे, total tax निकालेंगे, टोटल टेक्स निकालेंगे, उतना वो tax deduct करेगा income bank, ठीक है, काफी अच्छा कुछ न था, तो देख लीजिए, मैंने कैसे कर र निकाला था, saving bank account का 15,000, 67,500, दोनों को मिला कर आगया, 881,500, अब हम 80TTB भी दे सकते हैं, 80TTB देंगे इनको, ठीक, अगर ये default tax regime लेते हैं, फिर तो नहीं मिलता है, औप्शन tax regime ले रहे हैं, अब मिल जाएगा, इनको, यहाँ 50,000 माइनस करिएगा, 8,31,000 इनकी income आगी, इस के उपर tax निकालेगा, with sales निकालेगा, क्योंकि इनको return file करने की ज़र नहीं, यहाँ पर हम sales के साथ करेंगे, एक salary ने sales के साथ होगा, दूसरा यहाँ पर आगया, बिल्कुल salary के तरह section है, 68,092 खा इनका tax आया है, यह 194P में deduct होगा, और इनको अपनी return file करने के भी requirement नहीं है, ठीक है, this was 194P, 194Q, अब 194Q थोड़ा TCS से related section है, अब मैं इसको या तो मैं TCS के साथ ही करा दूँगा, चलिए 194Q उपर उपर से पढ़ लेते हैं, बाकी मैं अब बातें इसकी mainly बातें TCS के साथ करने करूँगा, क्योंकि यह TCS से कावे मिलता चुलता है, 194Q होता है, कि अगर आ ISAC हैं, और आपके लास्ट रेर का टर्न ओवर 10 कोर से जादा का था, तो जब भी आप उपैसे को पैक कीजेगा, तो आप उसको 0.1% TDS डेर करने हैं, 초 Claus थोड़ा सा ट्डीया है, इतना शोड़ा क्यों है, चु़ूँंकि हम सिर्फ यह हाई नेट यह जो हाई वेल्यू ट्रांजक्शन है इसको हम ट्राक करना चाहते हैं इसके बहुत छोटा सा रेट दिया जिसके लास्ट यह टर्ण वर दस ट्रोड से उपर है और अगर आप पचास लाग से ज्यादा की चीज़े खरीद रहे हैं तो पॉइंट वन परसें का आपके उपर टीडियस आपको लगाना पड़ेगा उसके उपर किसके उपर पचास लाग से एक्सेस के उपर पचास लाग की चीज़े खरीजने तो वन लाग के ऊपर पॉइंट वन परसें ठीक है विच कोशन करके मैं निखाता हूं आप पर इस तो कुशन नमबर टेंथ का थर्ड पर अपर पर आए को पेज नमबर एलेवन पॉइंट सेवन पर आ चाहिए अब एको मिस्टर पुर्षय उत्तम आ अगरवाल चीज़ से डिरिंग इस यर टोटल कितने 80 लाग रुपीज के 50 लाग से ज्यादा के गुड्स पर्चेस करें अब क्या करेंगे 0.1% का TDS करेंगे 50 लाग से उपर तो यहां पर पर पर्चेस करा 25 लाग यहां पर तो नहीं आएगा यहां पर पर्चेस करा है 27 तो यहां पर तोटल कितना हो गया तोटल हो गया सिर्फ फिफ्टी लाग तो यहां पर 50 लाग को छोड़ दीजे 2 लाग के उपर 0.1% आजएगा एक तो यहां पर आजएगा और इधर तो 28 लाग पर पूरा आजएगा 50 लाग से उपर तो पहली हो चुका है तो जब आप यह वा सब्सक्राइब करूंगा पर सिंपल यहां रखेगा फर्स टाइम जब आपने पेइमेंट करी थी तो टीडियस नहीं आएगा क्यों कि पचास लाग के उपर एकसीड नहीं कर रहा है सेकंड टाइम पर टीडियस आएगा क्योंकि टोटल आपका 50 लाग से उपर जा चुका है कि अब आजाते हैं अपने अल्मोस्ट लास से पैसा में पैसा करते हैं पांच साल से पहले-पहले तो आपको पते स्यालरी इस में हमने देखा था रिकनाइस परूडिटेंट फंट से पांच साल के बाद करते दो एक्स एक्षाण्ट रहते हैं इसकी कुछ कुछ exceptions होती है अगर आपकी ill health हो गई या फिर company बंद हो गई तब भी हम TDS नहीं तब भी हम टेक्स नहीं लगाते बट हाँ अगर कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी और आप 5 साल से पहले पैसे विड्रॉ कर लेते हैं तो फिर TDS लग जाता है अगर वह जो आपका amount मिल रह कर लेगा 50,000 से जाधा का तो TDS लगा देगा 10% पर एग्जांबल वो 60,000 रुपीज बे कर रहे है तो 10% वो 6000 रुपे का TDS आपका डिटेक्ट कर लेगा पांस साल के बाद पैसे विड्रॉ करते हैं ठीक है फांस साल की लाइफ हो चुके उसके बाद पैसे विड्रॉ कर रहे फिर तो कोई TDS नहीं आता है पांस साल से पहले पहले कर रहे हैं फिर TDS आ जाता है अब हमरा लास्ट एक्षन है 194R जो लास्ट ये इंट्रूइस हुए इस साल की अमेंड्मेंट है लास्ट ये अमेंड्मेंट है 194R ये 194 आया था आ रहाया था कि जिन लोगों को गिफ्ट्स या percusates मिलते हैं क्योंकि वो कोई बिजनस कर रहे हैं प्रोफेशन कर रहे हैं अगर उनको कोई गिफ्ट्स होता है हमें पता है कि ये section 28 में taxable होता है ठीक है section 28 PGPB का charging section है हम लोगों पता है कि जो भी हमें गिफ्ट्स मिलते हैं business में या profession करते हैं समें तो हमेरे 28 में taxable होते हैं बट लोग क्या करते हैं लोग इसको शो नहीं करते हैं गिफ्ट को तो इसलिए 194R section आया वो कहते है कि जो भी आपको गिफ्ट्स मिलें during the course of your business or profession हम उसके उपर TDS लगा देंगे 10% का तो जो भी आपको ये गिफ्ट पगेरा दे रहा है TDS लग जाएगा 10% का अगर वो आ यहां पर यह शौर किया जाएगा कि आपने पहले इसके पैसे टेक्स के जमा करा दीजिए हम आपसे प्रूफ बांगेंगे कि आपने इसके पैसे जमा करा दिए फिर हम आपको यह गिफ्ट रिलीस करेंगे तो इसके उपर कुछ examples मैंने यहां पर दिये हैं जिससे कोई manufacturer है वो अपने डीलर्स वगयरा को गिफ्ट देता रहता है वो खेटा कि आप अगरे इतनी सेल कराएंगे हम आपको तो आपको ट्रिप दे देंगे आपको और आपके फैमिली मेंबर को घूमने के लिए तीन दिन के लिए एक हफते के लिए भार बेश देंगे तो आज उसके उ करती है कंपनी अप मुबाइल फोन दे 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 और वह करते है रेव्यू करिया और आपने पास रिल्ट लेख लिए तो इनके ओपर भी टीडियस लग जाए गर वह 20 ज़्यादा गया तो टीडियस लग जाएगा उसके ओपर राइट हाँ बट अगर यह वापस कर देते ह बाद में वो मुबाइल फोन वापस के लिए तब तो कोई पर्यूजट नहीं बनेगा, अगर यह रेटेन कर लेते हैं, तब यह पर्यूजट बन जाता है, ठीक है, जैसे कोई लॉयर है, उसको हमने, उसने कोई केस दी था, हमने उसको फीस दी, वो तो नॉर्मल बाते पर हमने उसको कोई एक्स्ट्रा चीज़े दी, कार दे दी, तो उसकेस में भी वो TDS deduct होगा, 10% का, ठीक है, so this was the last section in TDS, यहाँ पर हमारा TDS कतम होगा, तो I believe आपको maximum, यह सीज़े clear हो कि duty of TDS deduct, मैंने बताया था, वो TDS deduct करता है, फिर deposit कराएगा, ठीक है, उसको कब तक deposit करा देना चाहिए, अगले महिने की साथ तरिक तक, अगले महिने की साथ तरिक तक उसको deposit करा देना चाहिए, but for the month of March, March के लिए अगले महिने की साथ तरिक क्या आगी 7th April, but उहाँ पर थो अगर आपने जमा कराते रहते हैं, ठीक है, अगर नहीं कराया, तो फिर आपका हम interest लगा देते हैं, ठीक है, दूसरी बात, March का text आपको जमा कराना है, अगले महिने की 30 तरिक तक, यानि की 30th April, और फिर आपको TDS returns भी आपको submit करानी पड़ते हैं, quarterly returns, तो quarterly returns कैसे submit कराते हैं April, May, June की return, जैसी अगले महिने की end तक आपको ये return समिट गरानी पड़ते हैं, जैसे first quarter है April, May, June, इसकी return, tedious की return जानी चाहिए, अगले महिने की 31st तक, इसी तरीके से आता है, July, August, September, यहां की return जानी चाहिए, अगले महिने की 31st तक, तो April, May, June की 31st, July, July, September से September वाले quarter की 31st, October, October से December की quarter की, December खतम हुआ, अगले महिने की गतास तक 31st January, यहां पर आपको एक महिना extra मिलता है, January से March की return, अगले महिने की last day, 31st April बनेगा, यहां पर हमने एक महिना और दिया आपको 31st मेर तक आपकी return जानी चाहिए, और अगर आपनी return टाइम्स जमानी कराते हैं, तो आपकी 200 रुपीज पर डे की penalty आजाएगी, और maximum penalty जितना TDS का amount होगा, उससे जाद है कि हम penalty नहीं चार्ज करें, तो TDS returns, salary की return होगी यह 194P, 194 भी ज्याद है, वो जो bank, वो जो pensioner, पहले लोगों का TDS deduct कर रहा था, मैंने काता, salary section है, इसकी return जाती है, form 24Q में, other sections की return 26Q में, बट वो वो जो हमारे तीन special sections है, 194IA, IB और 194M, उसकी return जाती है, QB, QC और QD, 194IA की QB में, IB की QC में, M की QD में, यह numbers कभी आए नहीं एक्जाम में, तो मुझे नहीं लगता है, यह पूछे जाएगा, कि मैंने इसको misliness में रखका है, सर्फ information रही हाँ, बट क्योंकि हमारे course में है, इस salary वाला तो 24 है, यह 26 है, ठीक है, other sections के लिए 26 Q रहेगा, IA, IB, IC के लिए, sorry, IA, IB और M के लिए, IA के लिए 26 QB, फिर QC और QD, और इसी तरीगे से, B, C और D, इसी तरीगे से इनके TDS certificates हैं, TDS certificate QB वाले का 16B, QC वाले का 16C, QD वाले का 16D, last वाले देखो, जो character आ रहा है, वो salary का TDS certificate है, हर कोई जानता है, form 16 होता है, form 16 salary का certificate होता है, other than salary 16A हुआ करता था, तो पहले तो मैं simple those sections पढ़ाया करता था, forms, ठीक है, form 16, form 16A, फिर बाद में यह सारे sections इंट्रूड्यूद होते रहे, तो हमारे forms भी बढ़ता चले गए, तो जब IA आया, तो form 16B भी आगया, उ simple interest लग जाता है, TDS deposit नहीं कराते हैं, तो 1.5% per month का simple interest लग जाता है, part of the month को भी हम पूरा month मांगते हैं, ठीक है, नॉर्मल बात हैं यह, और हाँ, जैसे में कहा रहा था, 206X section है, number या आते नहीं की ज़रूद नहीं है, बट इतना important है यह, कि अगर कोई सामने वाल अपक्ती अपना PAN number नहीं लगाता, अगर वो PAN number नहीं देता, तो जितना भी rate चल रहा होता है, या 20% whichever is higher हमना TDS कर लेता है, बट 194Q में, जो 194Q है, वहाँ पे तो TDS का rate ही 0.1% है, तो अगर सामने वाला PAN number नहीं देगा, तो उसको 20%, तो 0.1% और 20% में बहुँच जाला difference हो जाता है नहीं, 194Q के लिए अगर सामने वाला PAN number नहीं देगा, तो 5% लगाएंगे, ठीक है 194Q के लिए maximum 5% है, बागी sections के लिए जो भी TDS का rate होता है, जो भी TDS का rate चल रहा है, या 20% whichever is higher, तो यहाँ पर लिखा हुए rate prescribed in respective section और 20% whichever is higher, 194Q के लिए 5%, 5% समझके क्यों दिया, क्योंकि हम 0.1% की मुकाबले तो 5% बहुत जाता है, ठीक है, 20% तो बहुत ज़्याद हो जाता है, इसलिए तीरिया, सर यह के लिखा rate in force, यह कभी-कभी होता है कि कभी-कभी ना TDS के जो rate है वो कम कर दे जाता है, जो 10% का rate था, 7.5% कर दिया गया था, तो अब तो फिलाल के लिए तो इसलिए इसलिए और जो नॉन फाइलर्स है, अगर आपने अपनी return टाइम से फाइल नहीं करी तो आपका TDS के rates क्या लग जाते हैं, तो फिर rates डबल हो जाते हैं, यह 5% बिचेवरे से आए, तो यह इतनी बाते एक्जाम में जनरली अभी आई नहीं है, बट फिर भी आप ए ज्यादे important थे जो हमने किये, especially 194, अगर मैं बात ही करता हूँ, हमारे जो important sections थे, जो आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, तो एक तो हमारा 194A था, दूसरा हमारा section 194C था जो काफी important है, section फिर 194I, IA, 194IA, IB, 194J, 194M, यह sections काफी जादे important, सभी sections करने हैं, बट इस sections को थोड़ा सा ज्यादा आप priority देंगे, ठीक है, तो अब हम अपनी class को यहाँ पर end करते हैं, थोड़े लंबी class होगी, बट हमने साथ-साथ काफी सारे questions करें हैं, तो I believe आपको का भी मजा भी आया होगा, और TDS पर आपका अच्छा confidence भी बना होगा, चलिए अब हम अपनी next lecture में मिलते हैं, यहाँ पर हम TCS की और Advanced X की बाते करेंगे, ठीक है, प्लीज जरूर अब यहाँ तक आए हैं, तो वीडियो को लाइक जरूर कीचेएगा, कमेंट करके जाएएगा आपको कैसा लगा है, और अगर हो सके, तो